कथा के माध्यम से। मेरा सौभाग्य है कि भगवान श्री हरि का गुणगान करने का ये स्वर्ण अवसर प्राप्त है। कली काल में भगवान के विषय में सुनना, भगवान के विषय में बोलना, भगवान के विषय में पठन रटन करना, चिंतन मनन करना, ये अति आवश्यक है, क्योंकि कली में मल अर्थात अनर्थ, अपराध प्रवृत्ति जो है, ये बहुत प्रबल है। सतयुग, त्रेता युग, द्वापर युग, सभी युगों में अनर्थ या पाप करने की, भोग प्रवृत्ति की जो इच्छा होती है, ये प्रचंड रहती ही है। परंतु विशेष करके कली काल में, क्योंकि वास्तविक सतधर्म का पथ जो है मिश्रित है और लोग विभ्रमित हैं, लोग जानते नहीं कि सतमार्ग में कैसे चले, इसलिए अनर्थ, अपराध प्रवृत्ति, भोग वृत्ति और कपटी प्रवृत्ति और ये सब जो अंधकार, तमस के जो साधन हैं, ये बहुत प्रबल है, बहुत प्रभावशाली है। इसलिए अति अनिवार्य है कि हम सब भक्त एकत्रित होकर कथा कीर्तन में अधिक सम्मिलित हो, ताकि इस दुष्ट प्रवृत्ति का नाश हो सके और भगवत भक्ति का सूर्योदय हमारे अंतःकरण के चित्त में हो सके। तो इसी लक्ष्य, इसी उद्देश्य से हम यहाँ एकत्रित हुए हैं। तो एक 40-45 मिनट के लिए हम कथा करेंगे और फिर उसके बाद एक 10-15 मिनट के लिए हम प्रश्नोत्तर का एक, मैं प्रभु जी से यही विनती करूंगा अगर हो सके, क्योंकि कई भक्त मुझे फिर मैसेज करते हैं, संदेश भेजते हैं कि प्रभु ये प्रश्न था पर हम पूछ नहीं पाए क्योंकि समय की पाबंदी थी। तो मेरा यही विनती रहेगा भक्तों से और जो कार्यकर्ता हैं उनसे यही अनुरोध रहेगा कि कृपया करके थोड़ा 10-15 मिनट हम भक्तों को भी समय दें, ताकि प्रश्न हो सके या कोई सुधार हो सके कथा में। अगर आपको लगे कि मैं कोई त्रुटि हुई हो, भूल हुई हो, तो आप कृपया करके वो बताएं। तो उस हिसाब से अगले बार जब उस विषय में प्रकाश डाला जाएगा या प्रयास किया जाएगा तो उस सुधार, उस त्रुटि को, उस भूल को सुधारने का एक अवसर मुझे मिल जाएगा। तो इस प्रकार से हम आज की कथा को हम प्रारंभ करते हैं। ओम अज्ञानतिमिरान्धस्य ज्ञानाञ्जनशलाकया चक्षुरुन्मीलितं येन तस्मै श्रीगुरवे नमः। श्रीचैतन्यमनोभीष्टं स्थापितं येन भूतले स्वयं रूपः कदा मह्यं ददाति स्वपदान्तिकं। नमो विष्णुपादाय कृष्णप्रेष्ठाय भूतले श्रीमते भक्तिवेदान्तस्वामिनिति नामिने। नमस्ते सरस्वते देवे गौरवाणी प्रचारिणे निर्विशेष शून्यवादी पाश्चात्य देशतारिणे। जय श्री कृष्ण चैतन्य प्रभु नित्यानंद श्री अद्वैत गदाधर श्रीवासादि गौर भक्त वृंद। हरे कृष्ण हरे कृष्ण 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 हरे हरे, हरे राम हरे राम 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 हरे हरे, हरे कृष्ण हरे कृष्ण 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 हरे हरे, हरे राम हरे राम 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 हरे हरे, हरे कृष्ण हरे कृष्ण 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 हरे हरे, हरे राम हरे राम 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 हरे हरे। तो जो भी भक्त जूम के माध्यम से एकत्रित हैं और जो भक्त फेसबुक के माध्यम से कथा का श्रवण कर रहे हैं, आप सबको मेरा सादर दंडवत प्रणाम।
आज का विषय है Harinaam Ka Ashraya. हम सब जानते हैं कि वैदिक शास्त्र अनुसार भगवान श्री कृष्ण के असीम अनुकंपा से, श्रील प्रभुपाद जी के अनुकंपा से, वैदिक शास्त्रों के आधार पर हम सब जानते हैं कि भगवान से भी अधिक यदि कोई कृपालु, दयालु, दीन बंधु हैं तो वो है भगवान का नाम। कई शास्त्र में ऐसे श्लोक हैं जो ये कहते हैं कि भगवान और भगवान के नाम, अर्थात नाम और नामी अभिन्न है, और ये वास्तविक सत्य है, क्योंकि प्रभुपाद जी भी इसका उदाहरण देते थे कि इस जगत में यदि कोई व्यक्ति भूखा प्यासा हो और वो अन्न रोटी की भूख के कारण वो चिल्लाए, चीखे और जोर जोर से पानी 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 पुकारे, तो उसकी प्यास नहीं मिटती। या वो जोर जोर से रसगुल्ला गुलाब जामुन, रसगुल्ला गुलाब जामुन बोले तो भूख नहीं मिटेगी, पर आपके चंद्रमुख पर हँसी मुस्कान तो आती है। सबको अच्छा लगता है, रसगुल्ला खाए ना हो, कम से कम सुनने का, ये रसगुल्ला का नाम सुनकर ही सबको हर्षान्वित हो जाते हैं, हर्षोल्लास से प्रफुल्लित होते हैं सब, परंतु भूख और प्यास नहीं मिटती। श्रील प्रभुपाद जी ये कहते हैं कि इस जगत में वस्तु जो है और उसका नाम जो है ये भिन्न है। जैसे रसगुल्ला ये नाम है, पदार्थ रसगुल्ला है, नाम में रसगुल्ला का स्वाद नहीं है, परंतु आध्यात्मिक दृष्टिकोण से भगवान जो नामी है और उनके नाम ये अभिन्न है। अर्थात जहाँ भी भगवान के नाम गोविंद, केशव, जनार्दन, वासुदेव, विश्वेश, विश्व, मधुसूदन, विश्वरूप, श्री पद्मनाभ, पुरुषोत्तम, पुष्कराक्ष, नारायण, अच्युत, नृसिंहो नमो नमस्ते, जहाँ भगवान के पवित्र नामों का उच्चारण हो वहीं भगवान उपस्थित हैं। ऐसा नहीं है कि उनमें, भगवान में, उनके व्यक्तित्व में, उनके अस्तित्व में, वस्तु विशेष भगवान में और उनके नाम में कोई भेद है, ये ठीक नहीं। इस जगत के चीज में नाम और नामी अलग हैं, परंतु भगवान के विषय में कहा गया तत्रार्पित नियमित स्मरणेन कालः। पहली बात तो काल, देश, समय, परिस्थिति का कोई पाबंदी नहीं नाम उच्चारण में, परंतु मुख्यतम श्री चैतन्य महाप्रभु कहते हैं नाम नामकारी बहुधा निज सर्वशक्ति। भगवान ने अपने सभी शक्तियों को अपने नाम में समाविष्ट करके रख दिया है। तो नाम उच्चारण मात्र से भगवान की सभी शक्तियाँ और भगवान भी वहाँ उपस्थित हैं नाम उच्चारण में। यदि कोई नाम का आश्रय न ले और नामी के पीछे भागे तो क्या भगवान पा, पा सक, वो भक्त के भगवान को प्राप्त कर सकता है? कदापि नहीं। इसका उदाहरण आप रामायण के पन्नों में देख सकते हैं।
एक उदाहरण है मातंग ऋषि की शिष्या अर्थात शबरी देवी, और दूसरे पक्ष में उदाहरण है हम्म, हमारे शूर्पणखा देवी। <laughs> अब कोई कहेगा आप देवी क्यों कह रहे हैं, वो तो राक्षसी है। होगी राक्षसी, पर रामायण के पन्नों में उसने स्थान प्राप्त कर लिया, प्रभु राम का साक्षात दर्शन कर लिया, हमारे लिए यही देवी है। <laughs> तो एक पक्ष में शूर्पणखा है, दूसरे पक्ष में मातंग ऋषि की शिष्या हम्म, शबरी देवी है। तो इन दोनों में भेद क्या है, क्या फर्क है? वाल्मीकि मुनि और अन्य रामायण के जो टीकाकार हैं, ये क्या बात स्पष्ट करते हैं? शूर्पणखा ने प्रभु राम का वास्तविक दर्शन किया, प्रभु राम के पास भागकर चली गई, फिर भी क्या हुआ? कान और नाक कट गए। एकदम विपरीत वहां शबरी देवी प्रभु राम के पास नहीं गई, परंतु प्रभु राम खोजते खोजते आए उसके छोटी कुटिया में। क्यों? क्या फर्क है? फर्क यही है कि शूर्पणखा ने प्रभु राम को प्राप्त करने का प्रयास किया, चेष्टा की, परंतु ना, राम के नाम के आश्रित नहीं थी। यदि राम के नाम के आश्रित ना होकर राम के रूप के ओर प्रत्यक्ष दर्शन भी क्यों ना करे, कान और नाक कटकर व्यक्ति आ जाता है पुनः। ऐसा नहीं कि प्रभु राम ने विवाह नहीं किया तो किसी और से विवाह हो। विवाह ऐसे ऐसे परिस्थिति हो गई कि प्रभु राम ने भी विवाह नहीं किया और अब ये शूर्पणखा देवी किसी और से विवाह करने लायक भी नहीं बची, क्योंकि कान और नाक कट गए। अर्थात कोई व्यक्ति यदि राम के प्रति जाए परंतु राम के नाम के आश्रित ना हो तो कान और नाक कटवाने बराबर है। और उसके एकदम विपरीत, यहां शबरी देवी ने प्रभु राम का दर्शन करने के लिए चेष्टा नहीं की, यहां वहां नहीं भागी, लंका से पंचवटी नहीं आई, परंतु प्रभु राम खोजते खोजते गए। क्यों? क्योंकि शबरी देवी ने राम का नहीं, प्रभु राम के नाम का आश्रय लिया। तो यदि किसी ने नाम का आश्रय लिया तो नाम ही खींचे खींचे आ जाते हैं भक्त के प्रति। जिस प्रकार ये एक व्यक्ति यदि पतंग उड़ाए तो जितना डोरी हम खींचे उतना ही वो पतंग वशीभूत होता है व्यक्ति के, है ना। दूर से देखो तो ऐसा लगता है कि पतंग देखो स्वेच्छा से इस आकाश मंडल पर उड़ रहा है, परंतु पास आकर देखो तो देखा, हम देख पाते हैं कि एक व्यक्ति है जो डोरी के आधार पर उस पतंग को अपने शक्ति वशीभूत कर रहा है, अपने बल अनुसार, अपनी युक्ति अनुसार। कभी पतंग यहां उड़े तो कभी पतंग वहां उड़े। दूर से देखकर तो लगता है कि स्वतंत्र है, पास जाकर देखो तो पता चलता है कि वो परतंत्र है। किसके आश्रित है ये पतंग? ये पतंग उस व्यक्ति के आश्रित है जो डोरी से पतंग को खींच रहा है। तो इस उदाहरण में पतंग कौन है? भगवान है। दूर से भगवान को देखो तो ऐसा लगता है कि अरे देखो स्वेच्छा से स्वतंत्र रूप से उड़ रहे हैं, एक अवतार से दूसरे अवतार। पर पास जाकर देखो तो स्वतंत्र नहीं है, अहम भक्त पराधीनो, यह स्वतंत्र इवो द्विजः, साधु भी ग्रस्त हृदय भक्त भक्त जनप्रिय, साधवो हृदय मह्यम साधुनाम हृदय त्वहम मद अन्यत्तेन जानन्ति नाहम तेभ्यो मनागपि। नौवे स्कंद के चौथे अध्याय का तिरसठवां श्लोक भागवत। क्या कहा भागवत ने? भागवत ने कहा तो दूर से देखो तो भगवान भी स्वतंत्र लगते हैं, पर पास जाकर देखो तो एक भक्त खड़ा है जिसने दोरी धागा रूपी नाम से उस नामी नामक पतंग को वशीभूत किया है। यही अगर डोरी कट जाए तो व्यक्ति और पतंग के बीच का संबंध भी कट जाता है। अर्थात हम उस पतंग को तब तक चला सकते हैं जब तक छोटे डोरी का आश्रय लिए हैं, डोरी के माध्यम से खींच रहे हैं। वो डोरी कट गई तो पतंग भी कट गया, पतंग भी दूर हो गया, संबंध ही छूट गया। उसी प्रकार यदि उस डोरी रूपी नाम का हम आश्रय लेकर सतत नाम चिंतन करें, खाते उठीते बोशीते खाईते शुईते जथा तथा नाम लो। चैतन्य भागवत में वृंदावन दास ठाकुर ने दहाड़ कर कहा कि खाते समय, सोते समय, उठते समय, बैठते समय, चलते समय, कार्य हाथों से पैरों से चाहे जो चलते रहे, जिह्वा सतत नाम उच्चारण करते रहे। दुनिया के काम करते रहियो, हरे कृष्ण नाम जपते रहियो। किसने कहा कि सब कुछ छोड़कर नाम लेना है? किसने कहा छोड़ो घर बार चलो हरिद्वार? किसने कहा गृहस्थ जीवन में भगवत प्राप्ति नहीं हो सकती? किसने कहा विरक्ति ही एक मार्ग है? विरक्ति एक मार्ग अवश्य है, परंतु गृहस्थी भी एक मार्ग है। गृहस्थी मूल है और विरक्ति फूल है। <laughs> गृहस्थी के मूल से विरक्ति का फूल खिलता है। गृहस्थी में होकर, मां होकर, बहन होकर, भाई होकर, बेटा होकर, पिता माता भ्राता सब संबंध निभाकर कार्य करते रहें, टाइप करते रहें, हम लैपटॉप के साथ दफ्तर के काम करते रहें, किताब के लिए कुछ लिखते रहें, हम्म, अन्न ग्रहण करते रहें, पानी पीते रहें, गाड़ी चलाते रहें, पर जिह्वा चलाते रहें, होठों से जिह्वा से सतत नाम उच्चारण करते रहें। बहुत सरल है। आपको ऐसा नहीं कि सतत एक ही आसन में बैठना है, एक ही दिशा की ओर देखना है, एक ही मुद्रा करनी हो, अंगन्यास करना हो, हम्म, समय की पाबंदी हो, स्थान की पाबंदी हो। नाम इतना अद्भुत साधन है, न समय, न स्थान, न दिशा, न अंगन्यास, न मुद्रा, न यंत्र, न मंत्र, न तंत्र, न ग्रंथ, कुछ भी नहीं। एकदम स्वतंत्र साधन है ये नाम। कई बार तो लोग कहते हैं प्रभु मन नहीं लगता।
मन लगे ना लगे, जिह्वा से नाम उच्चारण करते रह सकते हैं, कोई समस्या नहीं, बिल्कुल समस्या नहीं। तो नाम उच्चारण करने मात्र से नामी वशीभूत होते हैं, प्रेम पाश में बंधित हो जाते हैं। तो हम कह रहे थे शूर्पणखा जी ने प्रभु राम को खोजने का प्रयास किया, प्रभु राम के नाम में कोई श्रद्धा प्रगाढ़ आस्था नहीं थी, इस कारणवश कान और नाक कट गए। परंतु यदि कोई शबरी देवी के पद चिन्हों का अनुयायी बने, राम के वशीभूत, राम को वशीभूत करे ना करे, उनके आश्रित हो ना हो, राम के नाम यदि अनन्य आश्रय हो जाए, आश्रित हो जाए व्यक्ति, शरणागत हो जाए, तो राम खोजते खोजते आते हैं। देखो यह है भक्त की महिमा। रामायण के पन्नों में बहुत विस्तार में यह बात कही गई। जटायु के जीवन का चरित्र देख लीजिए। जटायु देख रहे हैं कि मैया सीता का अपहरण हो रहा है, दशमुख दशानन दुष्ट रावण के हाथों। जटायु जानते थे मेरे में कोई सामर्थ्य नहीं, रावण है नवयुवक और मैं साठ हजार साल की का वृद्ध व्यक्ति हूँ, पक्षी राज हूँ, पर अकेले बैठा हूँ, ना मानसिक स्तर पर ना शारीरिक स्तर पर कोई बल बचा है, मेरे पास ना कोई रथ है, ना सारथी है, ना कोई अस्त्र शस्त्र है, कुछ भी नहीं, ना रावण की तरह बीस हाथ है और दस मुख है। फिर भी उसने चोच मारने का प्रयास किया, फिर भी अपने पंखों से फड़फड़ते हुए युद्ध का प्रयास किया। अंततोगत्वा रावण ने काट दी और जटायु की हत्या हो गई। जब जटायु की हत्या हो रही थी और वो अंतिम श्वास ले रहे थे, प्रभु राम खोजते खोजते आए। देखिए दूसरा उदाहरण, भक्त को खोजते खोजते ठाकुर आ गए। ठाकुर ने कहा, हे जटायु, एक बार तुम उड़कर यदि हमारे पास आ जाते और कह लेते कि देखो मैया सीता का अपहरण हो चुका है, तो हम जाकर युद्ध करते रावण से। तुमने चुनौती लेने का दुस्साहस क्यों किया? वो आप तो जानते हैं ये रावण बहुत दुष्ट व्यक्ति है, तुम्हें अपना जीवन रक्षा करना चाहिए था, प्राण को बचाना चाहिए था, क्यों युद्ध लड़े तुम? तुम तो जानते हो कि तुम वृद्ध अवस्था में स्थित हो, तुम्हारा कोई अस्त्र शस्त्र नहीं, तुम्हारा कोई सारथी नहीं, कोई रथ नहीं, और दो पंख हैं वो कट गए तो तुम जमीन पर आ जाओगे। रावण का वैसा नहीं, एक हाथ काट दो तो दूसरा है, एक सिर काट दो तो दूसरा है, दुष्ट प्रवृत्ति से भरा है। तो तुमने युद्ध क्यों किया? तुमने क्यों चुनौती ली? उड़कर एक बार हमारे पास आ जाते, मैं आ जाता, रावण को ढूंढते ढूंढते उसका वध करके मैया सीता को रक्षा करने के लिए मैं आ जाता, तुमने चुनौती क्यों ली? धीमे आवाज में जटायु ने कहा, हे प्रभु, यदि आपको ढूँढने में आता तो भक्ति की नाक कट जाती। कभी ऐसा समय आया नहीं कि जब भक्त ने जाकर भगवान को ढूंढा हो। आपको ढूँढने आने पर मेरा तो प्राण बच जाएगा, पर लोग क्या कहेंगे? भक्त ने भगवान को ढूँढने का प्रयास किया, परंतु प्रभु यदि मैं अपनी सेवा में युक्त रहूँ और आपके नाम को सतत उच्चारण करते रहूँ मेरे मधुर चोट से, प्रभु मैं असफल क्यों ना हो, पर इसमें सफलता है कि मैं आपको ढूँढने के बजाय आप आकर मुझे ढूंढ रहे हैं। जो सौभाग्य दशरथ महाराज को नहीं मिला, वो सौभाग्य जटायु को मिल गया, प्रभु राम के हाथों द्वारा अंतिम क्रिया, अंतिम संस्कार करने का। प्रभु राम ने जटायु को अग्नि दी, जो दशरथ महाराज को भी नहीं मिला। अब यहाँ जटायु का विषय हम इसलिए कह रहे हैं क्योंकि जटायु भी नाम निष्ठ थे, नाम का आश्रय ले रहे थे और सेवा कर रहे थे। भक्ति सिद्धांत सरस्वती ठाकुर प्रभुपाद कहते थे कि भक्त को कभी भगवान को देखने का प्रयास नहीं करना चाहिए। बिना सेवा, बिना नाम उच्चारण, बिना भक्ति में निष्ठता, बिना कोई निष्ठा भगवान को खोजने का प्रयास नहीं करना चाहिए। परंतु सेवा में इतना कार्यरत रहे, क्रियाशील होकर इतना प्रचार करे, प्रेम भाव से इतने ऊँचे कंठ में प्रभु का नाम आर्त भाव से, दैन्य भाव से पुकारे कि विवश होकर, भाव विवश होकर प्रभु ढूँढने आ जाए भक्त को, प्रभु ढूँढने आ जाए भक्त। इस संदर्भ में श्रीपाद रामानुजाचार्य भी बहुत सुंदर उदाहरण देते हैं। कहते हैं कि अन्य पथ और भक्ति में बहुत बड़ी भिन्नता है, बहुत बड़ा अंतर है। क्या अंतर है? बोले अन्य पथ ये एक बंदर का पथ है, हम्म, उसको आ, मरकट मार्ग कहते हैं। क्यों मरकट वाला, वानर वाला, बंदर वाला मार्ग क्यों है? क्योंकि अन्य साधनों में, अन्य मार्गों में, ज्ञान मार्ग, कर्म मार्ग, ध्यान मार्ग, योग मार्ग इत्यादि, हठ योग इत्यादि, उसमें हमें बच्चा बनना पड़ता है। किसका बच्चा? बंदर का बच्चा। जब मां बंदर एक वृक्ष से दूसरे वृक्ष, एक डाली से दूसरे डाली पर छलांग लगाती है, तो छोटा बच्चा क्या करता है? अपने ऊपर उत्तरदायित्व ले लेता है कि मैं अपने मां को धरूं ताकि पतन ना हो, मैं गिर ना जाऊँ। मां कभी अपने बच्चे को धर कर बंदर छलांग नहीं लगाती, वो छलांग लगाती है स्वेच्छा से, और बच्चा नीचे से धर लेता है मां को। तो बच्चे पर उत्तरदायित्व होता है कि मां को पकड़े। ये अन्य मार्ग हुआ जहाँ हम अपने साधन के बल पर प्रभु को पकड़ने का, प्रभु को ढूँढने का, प्रभु को वशीभूत करने का प्रयास करें। परंतु श्रीपाद रामानुजाचार्य कहते हैं भक्त वैसे नहीं होते। भक्ति का मार्ग कौन सा है? ये मरकट का मार्ग नहीं, ये मार्जार का मार्ग है, अर्थात बिल्ली का मार्ग है। बिल्ली का मार्ग क्यों? इसमें भी हम छोटे बिल्ली हैं, हम भी पिल्ले हैं, परंतु यहाँ हम मां को खोजने का, हम मां को पकड़ने का, हम मां को ढूँढने का प्रयास नहीं करते। हम बस एक जगह बैठकर पुकारते हैं और माँ ढूंढते ढूंढते आती है बच्चे को ले जाने के लिए। बाकी अन्य मार्गों में बच्चा पकड़ता है माँ को, अर्थात जो साधक है, उपासक है, वो भगवान को पकड़ने का प्रयास करता है। परंतु भक्ति के इस सुरम्य, सुगम्य मार्ग में व्यक्ति या भक्त भगवान को पकड़ने का प्रयास नहीं करता, परंतु केवल नाम उच्चारण करता है और प्रेम भाव से, आर्त भाव से, दैन्य भाव से, स्नेह भाव से प्रभु की सेवा करने का प्रयास करता है, इतना कि प्रभु ढूंढते आते हैं भक्त। यही है शीर्षक हमारी कथा का। यही बात बारंबार अन्य अन्य प्रमाणों से, अन्य अन्य कथाओं से, टीकाओं से यही प्रस्तुति हो रही है कि नाम इतना प्रभावशाली है। इससे, इसमें कोई दो राय नहीं है कि नाम और नामी अभिन्न है, ये सत्य है। परंतु इन दोनों में देखा जाए, नाम नामी से भी अधिक कृपालु है, दयालु है। पुनः हम देखते हैं रामायण के पन्नों में, हमारे प्रभु राम ने कितने पत्थरों पर चरण रखकर अहल्या बनाया, कितने पत्थरों पर। हम्म? परसी जासु पद पंकज धूरी, तरी अहल्या कृताग भूरी। कितने पत्थरों पर चरण रख के अहल्या बनाए प्रभु? केवल एक पत्थर। मर्यादा पुरुषोत्तम दशरथ नंदन सीतापति, अयोध्यापति श्री रामचंद्र भगवान ने कितने पत्थरों पर पैर रख दिया चलते चलते वन प्रवेश, वन गमन में, परंतु केवल एक पत्थर को अपना स्वरूप मिला अहल्या देवी को। ये तो हो गया नामी का बात, परंतु नाम की महिमा देखिए। नाम जिस पत्थर पर विराजमान हो जाता है उस पत्थर से व्यक्ति भक्त उस स्वरूप को पा लेता है। पुनर् पुनर् बारंबार यही बात स्पष्ट है, नाम और नामी में विशेषता, दोनों अभिन्न, परंतु नामी से बढ़कर नाम, यही बात। तो प्रभु राम ने एक पत्थर से अहल्या निकाला, परंतु अनंत युगों से, अनंत काल से, अनादि काल से अनंत जीव भवसागर तरे हैं, अनंत जीव के पत्थर हृदय पिघले हैं नाम के विराजमान होने पर। <laughs> नाम को जब हृदय रूपी पत्थर में जब विराजमान करे तो व्यक्ति अपना निजी स्वरूप पा लेता है। ये हो गया एक उदाहरण। प्रभु राम ने शिव जी के धनुष को तोड़ा और मैया सीता से विवाह किया। कितने धनुष तोड़े? एक। वो धनुष तोड़ने के पीछे भी एक रहस्यमय लीला है। वो शिव धनुष जो है ये अहंकार का प्रतीक है। तो कई राजकुमार आए थे वहाँ और शिव धनुष को तोड़ने का प्रयास कर रहे थे, पर तोड़ नहीं पाए। क्यों? क्योंकि अहंकार को तोड़ना ये सबकी बस की बात नहीं। सब आते हैं, प्रयास करते हैं, अहंकार को तोड़ने का प्रयास करते हैं, पर तोड़ने का छोड़ दीजिए, उठा भी नहीं पाते, अपने खुद के मिथ्या अहंकार को खोज भी नहीं पाते।
पूरा जीवन चलते हैं, कहते हैं कि मैं वरिष्ठ वैष्णव हूँ, परंतु अंदर मिथ्या अहंकार के प्रतीक हैं। भंडार भरा है अंदर, हम खोज भी नहीं पाते, उसको उठाकर भंजन करना ये तो दूर की बात। मैया सीता कौन है? भक्ति की प्रतीक है। राजकुमार तो मिथ्या अहंकार को खोज नहीं पाए, परंतु प्रभु राम ने आकर क्या किया? उस अहंकार रूपी धनुष को जब तोड़ दिया तो भक्ति से विवाह हुआ। तो जो व्यक्ति अहंकार रूपी धनुष को तोड़ सकता है, वही व्यक्ति भक्ति को पा सकता है जीवन में। ये उस कथा का एक अर्थ हो सकता है। परंतु हम जिस विषय में बात कर रहे हैं उसी में रहें। प्रभु राम ने अहंकार रूपी एक धनुष का भंजन किया, परंतु नाम इतनी महिमादायी है कि जो भी व्यक्ति नाम का आश्रय ले लेता है, नाम उच्चारण करने लगता है, नाम अंदर जाकर उस अहंकार धनुष को तोड़ देते हैं। <laughs> नाम तोड़ देता है। कितने भक्त हुए हैं उनके पहले के जीवन देखो तो पाप प्रवृत्ति में भरे हैं। कई मांसाहारी थे, कई तो अन्य अनर्थों में, अपराध प्रवृत्ति में, पापों में लगे थे, परंतु केवल नाम उच्चारण मात्र से क्या हुआ? उस मिथ्या अहंकार नामक धनुष का भंजन हुआ और दैन्य भाव उदय होने लगा। अभी वही भक्त चूड़ामणि शिरोमणि बनकर चल रहे हैं। पहले के जमाने में भी हम देखते हैं रत्नाकर डाकू वाल्मीकि बन गए। कैसे? नाम जपने से, वो भी उल्टा नाम जपने से, सीधा नाम जपने से तो बात ही अलग। फिर <laughs> नाम अपार साधन है, अद्भुत साधन है। प्रभु राम के रामायण की कथा में हम देखते हैं कि महासागर के आर पार प्रभु ने क्या किया? सेतु बंधन किया। उस सेतु को बांधा पत्थर से और फिर इस पार से उस पार चले गए। तो प्रभु ने भवसागर पार करने का तरीका बताया। अगर तुम बंदर भी क्यों ना हो, प्रभु राम के आश्रित हो जाओ तो प्रभु सेतु बंधन बनाकर भवसागर पार खुद हाथ पकड़कर करा देते हैं। ये बात सिद्ध है। परंतु राम और राम के नाम में क्या फर्क है? राम ने समंदर को, महासागर को यथारूप रखा, केवल पुल बांधा। परंतु राम का नाम क्या करता है? पुल नहीं बांधता, उस दुख रूपी संसार नामक महासागर को सुखा देता है। <laughs> तो व्यक्ति चल कर जाए, पुल बांधने की कोई आवश्यकता नहीं। <laughs> समाश्रिता ये पद पल्लव प्लवम महत्पदम पुण्य यशो मुरारे भवाम बुधिर वत्स पदम परम पदम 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 यद विपदाम न तेषाम। ब्रह्मस्तुति भागवत दशम स्कंद के चौदहवें अध्याय।
ब्रह्मा जी ने कहा कि जो भगवान के नाम के आश्रित हो जाते हैं, क्या होता है? ये दुखद महासागर जो है, संसार रूपी महासागर, हमें कोई पुल बांधने की आवश्यकता नहीं, कोई सेतु बंधन करने की आवश्यकता नहीं। संसार वैसे ही रहेगा, तुम्हें उससे उठना होगा नहीं। संसार में रहकर भी दुख का शमन हो जाएगा। विश्वम पूर्ण सुखायते। भगवान कहते हैं कि जगत कैसा है? दुखालयम, दुख से भरा है। परंतु भक्त नहीं मानते। क्यों? क्योंकि ना, भगवान के आश्रित हो जाओ, भगवान कृष्णचंद्र के आश्रित हो जाओ तो मानना पड़ेगा कि ये दुखद परिस्थिति है, ये जगत पूरा दुखमय है। परंतु कृष्ण के नाम के आश्रित हो जाओ तो विश्वम पूर्ण सुखायते। आहा, इतना अमृत की धारा बह रही है कि पता नहीं चौदह दिशा में हर जगह केवल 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 मंगलमय, <laughs> भद्रमय, कल्याणकारी परिस्थिति हो गई है। भक्ति विनोद ठाकुर तो कहते हैं हम्म, कि चौदह दिशाओं में मैं देख रहा हूँ, दिशाएँ कितने हैं? दस। <laughs> पर वो कहते हैं चौदह दिशाओं में मैं देख रहा हूँ, हर जगह से केवल आनंद का विस्फोट हो रहा है। <laughs> कैसे हो रहा है ये आनंद का विस्फोट? भगवान तो कहते हैं ये दुखालय है, हम्म, क्षणिक क्षण भंगो संसार है, पर आप तो यहाँ कहते हैं केवल आनंद भरा है। कैसे आनंद है? अच्छा, अगर आप वास्तविक सत्य देखो तो इस जगत में केवल दुख है, परंतु यदि आप नाम के आश्रय हो, आश्रित हो जाओ इस जगत में भी, तो दुख कहाँ है? आपको पुल बांधने की आवश्यकता नहीं, ये दुखद महासागर ही सूख जाता है। <laughs> अर्थात पानी किधर है नहीं। उस नाम रूपी सूर्य के तेज में दुख रूपी पानी नष्ट हो जाता है। तो इसी प्रकार रामायण में कई सारे उदाहरण हैं जहाँ नाम नामी से बढ़कर नाम का ये बात सिद्ध हुआ। जैसे प्रभु राम हमारे मन को आकृष्ट करने के लिए, हमें भक्ति प्रदान करने के लिए, हमें प्रेम देने के लिए पूरी लीला रचाए। बेचारे प्रभु राम, हम्म, आदौ राम तपोवनादि गमनम ऋत्वा मृगम कांचनम वैदेही हरणम जटायु मरणम सुग्रीव संभाषणम वाली निग्रहणम समुद्र तरणम लंकापुरी दाहनम पश्चात रावण कुंभकर्ण हननम एतधि रामायणम। एक श्लोकी रामायण। क्या होता है रामायण में? आदौ राम तपोवनादि गमनम, प्रभु राम ने तपोवन में प्रवेश किया। ऋत्वा मृगम कांचनम, हम्म, माया मृग के पीछे भागे। फिर क्या हुआ? वैदेही हरणम, वैदेही मैया सीता, हम्म, जानकी देवी का अपहरण हुआ। वैदेही हरणम जटायु मरणम, जटायु ने प्राण त्यागा। फिर सुग्रीव संभाषणम, सुग्रीव के साथ प्रभु ने संभाषण किया। फिर वाली निग्रहणम, वाली का वध कर दिया। समुद्र तरणम, समुद्र में सेतु बंधन करके लांग कर चले गए। फिर लंकापुरी दाहनम, लंका को नष्ट कर दिया। फिर पश्चात रावण कुंभकर्ण हननम, रावण और कुंभकर्ण का वध कर दिया। एतद्धि रामायणम, ये रामायण का सार है एक श्लोक में।
परंतु प्रभु राम ने इतना कुछ किया हमारे मन को मोहित करने के लिए। ये राम कथा वास्तविक करुणा प्रदायक है। करुणा, इतना करुणा रस बहता है। ऐसा हो ही नहीं सकता कि कोई रामायण पढ़े और हर पन्ने में आँसू ना बहाए तो। क्योंकि प्रभु हर हर अवतार में रक्षा करने आते हैं। परंतु ये अवतार में बद्ध जीव जो दुखद परिस्थिति में त्रिताप में त्रस्त हैं इस जगत में, उस जीव के साथ कदम मिला मिलाकर, हाथ पकड़ पकड़ कर ऐसा प्रतीत होता है कि वो भी दुखद परिस्थिति में है। जब दो व्यक्ति एक ही परिस्थिति में दुख का अनुभव करे तो परस्पर मित्रता बन जाती है उनमें। एक व्यक्ति धन खो बैठे, पचास लाख का घाटा हुआ, दूसरे व्यक्ति ने कहा मेरा भी कोई चालीस पचास लाख का घाटा हुआ, तो दोनों दोनों दुखी हैं पर मित्र हो जाते हैं। छोड़ दो, तुम्हारे लिए मैं हूँ, मेरे लिए तुम हो, ठीक है, हम भूल जाते हैं, आगे कुछ करते हैं, साथ में मिलकर कुछ बिजनेस करते हैं, पता नहीं इतनी मित्रता हो जाए। तो प्रभु जानते हैं कि अगर मैं स्वामी बनकर इनको बद्ध जीव को संसार के रूपी, संसार में त्रस्त, फिर भी मनोरंजन में मस्त जीवों को मैं जब तक उपदेश देता रहूँ, तब तक शायद संबंध इतना गहरा नहीं है। पर मैं जब स्वयं अपनी लीलाओं में ऐसा प्रतीत करूँ, ऐसा दिखता है कि इतना दुख का अनुभव हो रहा है, तो कोई भी पत्थर दिल पिघलने लगता है कि मेरे प्रभु देखो कैसे मैया सीता को खोजते खोजते वृक्षों को पूछ रहे हैं, पंछियों को पूछ रहे हैं, छोटे छोटे भ्रमरों को पूछ रहे हैं कि कहीं मैया सीता को देखा तुमने, कहीं सीता देवी को देखा। तो हमारे हृदय को मनमोहित करने के लिए, हमारे हृदय के स्नेह भाव को प्रकाशित करने के लिए, प्रकट करने के लिए प्रभु ने पूरे लीला में कितनी करुणा बहाया, कितने दुख की, वैसे प्रभु तो चिन्मय है, सच्चिदानंद विग्रह है, उनको दुख स्पर्श नहीं करता, फिर भी ऐसा दिखता है कि बहुत दुख में प्रभु प्रवेश करते हैं लीला में, अलग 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 हिस्साओं में। परंतु इतना लीला करके उद्देश्य क्या था, लक्ष्य क्या था कि हमारे हृदय को पिघलाकर प्रेम या भक्ति उसमें जागृत किया जाए। तो नाम ही देखिए, इतनी पूरी लीला रचाकर जो भक्ति प्रदान करना चाहते हैं, वही भक्ति नाम एक जगह पर बैठकर <laughs> प्रकाशित कर देता है। नाम को कोई यहाँ दुखद परिस्थिति से जाने की आवश्यकता नहीं, बस बैठो और राम राम इन दो अक्षरों को रटने पर बस भक्ति जागृत होती है, हृदय में प्रकाशित होने लगती है, प्रकट होने लगती है। तो यदि दो व्यक्ति आकर खड़े हो जाए, एक है राम और दूसरे राम का नाम, या एक जगह नामी भगवान कृष्ण और दूसरे कृष्ण के नाम, हम हाथ जोड़कर कहेंगे कि शूर्पणखा की तरह नामी नाम को छोड़कर नामी के पीछे नहीं भागना, हमें शबरी की तरह ना, नामी चाहे छूट जाए पर नाम को धरकर ऐसे पकड़ना है ताकि नामी रूपी पतंग नाम रूपी डोरी के वशीभूत हो जाए।
यही बात है, यही बात है, ये भक्ति का सार है। जो नाम का नहीं, वो हमारे किसी काम का नहीं। <laughs> यही बात सिद्ध है कि कलयुग में कुछ और साधन नहीं काम करता, बिल्कुल नहीं। बिल्व मंगल ठाकुर ने तो यहाँ एक बहुत सुंदर श्लोक कहा है, इसको मुझे स्मरण नहीं है तो आप सबके समक्ष यहाँ प्रस्तुत करना चाहता हूँ। दो पंक्तियाँ हैं, बहुत सुंदर हैं। बिल्व मंगल ठाकुर लिखते हैं, संध्या वंदन भद्रमस्तु भवत। हे संध्या वंदन अच्छा ये श्लोक के पहले मैं यही कहना चाहूँगा, इसमें आप कोई अलग अलग अर्थ ना निकालें, कोई अनर्थ ना करें। इसका अर्थ ये नहीं कि संध्या वंदन या यज्ञ या तर्पण या श्राद्ध या कोई अनशन या तपस्या या कोई व्रत दान इत्यादि, इनका कोई फल नहीं है या ये पुण्य प्रदायक नहीं है, ये अर्थ नहीं है इसका। ये बहुत महत्वपूर्ण है। शास्त्र, वैदिक शास्त्रों में इनका बहुत धार्मिक अर्थ दिया गया। परंतु जब नाम की विशेषता, नाम का गुरुत्व, महत्व, नाम की प्रशंसा जब गाई जाती है तो ऐसा लग सकता है किसी को कि संध्या वंदन का क्या कोई अर्थ नहीं, क्या उसका कोई महत्व नहीं? नहीं, महत्व अवश्य है। पर जब प्रभु के नाम के साथ तुलना की जाए तो नाम अधिक कृपालु है, दयालु है। तो यहाँ बिल्वमंगल ठाकुर जी लिखते हैं, संध्या वंदना भद्रमस्तु भवत। हे संध्या वंदन, आपकी जय हो। त्रिकाल संध्या जो होता है, ब्राह्मणत्व का गुण है कि इस दिशा में, अमुक दिशा में बैठे, अमुक आसन में बैठे और फिर गायत्री मंत्र का उच्चारण करें। हम्म <laughs> तो गुरु प्रदत्त जो विधि है ब्राह्मण कुल में, इसको संध्या वंदन कहते हैं, उसको त्रिकाल किया जाता है, तीन संध्या में किया जाता है। तो बिल्वमंगल ठाकुर कहते हैं, हे संध्या वंदन, भद्रमस्तु भवत, आपकी जय हो, आपको मेरा दंडवत है, आपको मैं प्रणाम करता हूँ। आगे, भो स्नान तुभ्यम नमः, हे वैदिक पद्धति अनुसार जो स्नान है, आपको भी नमः। आजकल हम जो स्नान लेते हैं वो झटपट अंदर जाते हैं, बस बाहर आ जाते हैं। इसको वैदिक संस्कृति अनुसार स्नान नहीं कहते हैं। वैदिक कार्य अनुसार जो स्नान होता है, इसकी विधि होती है। हम्म, कई द्रव्यों से स्नान होता है, कई क्रमों अनुसार स्नान होता है, अन्य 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 पदार्थ प्रयोग होते हैं स्नान में, कई मंत्रों का उच्चारण होता है। फिर व्यक्ति इतने समय के बाद जब इन जलों से पूर्ण रूप से मंत्रों का उच्चारण करते करते, भगवान का स्मरण करते करते जब बाहर आए तो उसको वैदिक संस्कृति में स्नान कहते हैं। हम जो आजकल के बाथरूम में जाकर करते हैं, इसको स्नान नहीं, <laughs> ये कोई अंधश्रद्धा है। <laughs> बस धो लिए और बाहर आ गए। इसमें चाहे स्वच्छता आ जाए शरीर का, पवित्रता नहीं आ सकती। पवित्रता तो मंत्र के उच्चारण में होता है। तो वैदिक काल में स्नान ऐसे होता था कि तन की शुचि हो और मन की पवित्रता हो, दोनों। मंत्र से पवित्रता और पानी से, द्रव्यों से, पदार्थों से, वस्तु विशेष से स्वच्छता हम्म, शुचि। आजकल हम करते हैं, उसको भी हम स्नान कह रहे हैं, परंतु यहाँ बिल्वमंगल ठाकुर उस स्नान की बात कर रहे हैं, वैदिक स्नान की। वो क्या कहते हैं? भो स्नान तुभ्यम नमः। हे स्नान आपकी जय हो। क्यों जय हो? हे संध्या वंदन आपकी जय हो। हे स्नान आपकी जय हो। फिर कहते हैं, भो देवाह अन्य देवी देवता जो है तैतीस करोड़ देवी देवता हैं, आपकी जय हो। फिर कहते हैं, पितरश्च तर्पण विधौ, पितृ के श्राद्ध तर्पण की जो विधि है, आपकी जय हो। तो अलग अलग वैदिक पथ की बात कर रहे हैं और फिर कह रहे हैं आपकी जय हो। और फिर कहते हैं, न अहम क्षमा क्षम्यताम, मुझे आप क्षमा करें, मेरे में कोई क्षमता नहीं कि मैं आपको विधि अनुसार ठीक से कर सकूँ। हे संध्या वंदन मुझमें कोई क्षमता नहीं कि मैं ठीक से उच्चारण कर सकूँ, अमुक आसन में बैठ सकूँ, अंगन्यास कर सकूँ, अमुक दिशा में बैठूं, सही समय अनुसार करूँ, मंत्रों का उच्चारण भी सही स्वर से करूँ, ठीक मुद्रा प्रयोग करूँ, ऋषि का स्मरण करूँ, इष्ट देव का स्मरण करूँ, फिर भी अगर व्यग्र चित्त हो जाए, विनश्यति। मन यहाँ वहाँ चल जाए, फिर पूरा फल निकल जाता है। उसका यह अर्थ नहीं कि हमें नहीं करना चाहिए संध्या वंदन। हम किसी को नीचे नहीं दिखा रहे। बिल्वा मंगल ठाकुर कहते हैं, ये बहुत इतना ऊँचा पद है। संध्या वंदन करना, ये जो अपेक्षा है, ये इतने उच्च कोटि महापुरुष, ब्राह्मण पुरुषों के लिए है कि अपने आप को दैन्य भाव से कहते हैं, नाहम क्षमा क्षम्यताम। मुझे आप क्षमा करें, हे संध्या वंदन, आप मुझे क्षमा करें। मुझमें कोई क्षमता नहीं कि मैं आपका चरण धर सकूँ। सही आसन पर बैठ सकूँ, सही दिशा करके बैठ सकूँ, सही गायत्री मंत्र का उच्चारण कर सकूँ, स्वर ठीक हो उच्चारण ठीक हो, छंद ठीक हो, अक्षर ठीक हो, संधि विच्छेद ठीक हो। हम्म, मेरे में इतनी क्षमता नहीं कह रहे हैं। फिर कहते हैं, स्नान आपकी भी जय हो, क्योंकि मुझे वो द्रव्य पदार्थ मिलते नहीं और मुझे विधि मालूम नहीं विशेष स्नान का, वो मंत्र उच्चारण में कर नहीं सकता। और देवता, हे तैतीस करोड़ देवता, आप भी मुझे क्षमा करें, आपकी उपासना, आराधना कैसे पूजा की जाए, ये विधि भी मैं नहीं जानता। और पितरश्च तर्पण विधौ, हे पितृगण, आपकी जो श्राद्ध की विधि है, ये बहुत ऊँची है, पर मुझमें कोई मुझमें कोई क्षमता नहीं, मैं नहीं जानता कैसे विधि निषेध अनुसार इसको किया जाए तो आप सब कृपया करके मुझे क्षमा करें। अरे बिल्व मंगल ठाकुर, ये सब वैदिक संस्कृति अनुसार दी गई है ताकि अपवित्रता का शमन हो सके और पवित्रता जागृत हो, चित्त अंतकरण का शुद्धिकरण हो सके, इसलिए ये सब अलग अलग साधन दिए गए हैं। अगर आप इसको ठुकरा देंगे, दूर से ही दंडवत देकर आप छोड़ देंगे तो कैसे आपके अंतकरण का शुद्धिकरण होगा? बिल्वा मंगल ठाकुर कहते हैं, मैं क्या करूँ? जब जिह्वा से कृष्ण नाम का उच्चारण छूटे तब तो मैं इस पे ध्यान दूँ। <laughs> जब भगवान का नाम निरंतर ओटो से, जिह्वा से, जिह्वा के अग्रभाग से चल रहा है और भगवान का सतत लीला स्मरण हो रहा है तो कैसे मैं संध्या वंदन में ध्यान दूँ? कैसे प्रभु के नाम नाम के इस रस को छोड़कर कैसे मैं अपने अंगूठे में इस उपनयन हमारे जनेऊ को बांधू? कैसे मंत्र का उच्चारण करूँ? कैसे मैं जानूं कि उत्तर दिशा कौन सा है, दक्षिण दिशा कौन सी है, पूर्व पश्चिम कहाँ है? कैसे मैं जानूं मेरा आसन कहाँ है? कैसे मैं जानूं समय कौन से है? क्योंकि नाम उच्चारण में मैं इतना फंसा हूँ। प्रेम भाव से, आर्थ भाव से, दैन्य भाव से, भाव विवश होकर इतना रस आस्वादन करते करते भगवान कृष्ण के पवित्र नामों में डूब रहा हूँ कि संध्या वंदन, हे स्नान, हे देवता, हे पितृ तर्पण विधि, आप सब मुझे क्षमा करें, मुझमें कोई क्षमता नहीं। मेरे जैसे कलीबद्ध जीव के लिए केवल एक आधार है तो प्रभु के पवित्र नाम का। <laughs> क्यों? ये पवित्र नाम को ना आप कोई आसन में बैठकर करना, ऐसा कुछ नहीं है, विधि निषेध नहीं है। आप गाड़ी चलाते चलाते जिह्वा चलाएँ, आप रसोई घर में रोटी पकाते पकाते कुछ सब्ज़ी बनाते बनाते जिह्वा चलती रहे, आप सुबह मॉर्निंग वॉक के लिए गए, चलते फिरते आप नाम उच्चारण करते सक, कर सकते हैं। कई बार तो मैं भक्तों को देखा हूँ, उच्च कोटि के महापुरुष, वो प्रसाद ग्रहण करते करते बीच बीच में नाम उच्चारण करते हैं। चैतन्य महाप्रभु चैतन्य भागवत में कहते हैं भक्तों को, यदि आप प्रसाद ग्रहण करने की विधि जानना चाहो तो हर प्रसाद के अन्न को ग्रहण करते करते बीच बीच में हरि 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 ये अक्षर उच्चारण करते रहे। कई बार आप देखेंगे परम पूज्यपाद लोकनाथ गोस्वामी महाराज कीर्तन प्रारंभ करने से पहले पांच दस मिनट तो हरि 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 करते हैं, ताकि ऐसे लोगों को लगता है कि माइक टेस्टिंग कर रहे हैं। पर जब इतना हरि नाम उच्चारण हो जाता है, वो तो केवल वार्म अप हुआ, फिर जब महाराज कीर्तन प्रारंभ करते हैं तो बस फिर तो धारा बहती है। तो बात यही है, चैतन्य महाप्रभु देव कहते हैं कि केवल नाम उच्चारण मात्र से हम्म, प्रसाद ग्रहण करने की भी जो विधि है, सब त्रुटि अगर कुछ हो जाए वहाँ भी, वो भी निकल जाती है। मंत्र तंत्र छिद्रम देश कालहार वस्तुतः सर्वम करोति निश्चिद्रम अनुसंकीर्तनम तब। अष्टम स्कंद भागवत के तेईसवें अध्याय में बलि महाराज और वामन देव के संदर्भ में कहा गया कि मंत्रों में कभी कभी त्रुटि हो सकती है, मंत्र उच्चारण में त्रुटि हो सकती है। जैसे छठवें स्कंद भागवत में हमने देखा, इंद्र शत्रो ये मंत्र का उच्चारण आया है। <clears throat> हमारे त्वष्टा जी तो जानते थे, उन्होंने अपने पुत्र विश्वरूप को दे दिया कि इंद्र के लिए यज्ञ करे। जब अंत में विश्वरूप का जब वध किया इंद्र ने, तो त्वष्टा को बहुत गुस्सा आया कि जिस पुत्र को मैंने अर्पण किया ताकि तुम इंद्र तुम्हारी सेवा कर सके, तुमने उसी विश्वरूप मेरे पुत्र का वध कर दिया। अब मैं ऐसे पुत्र को जन्म दूँगा जो तुम्हें शत्रु मानकर तुम्हारा वध करेगा। और शब्द का प्रयोग हुआ इंद्र शत्रु। कहने का आशय यह था कि ऐसा पुत्र मिले यज्ञ से जो इंद्र को शत्रु रूप में देखे, परंतु मंत्र उच्चारण में थोड़ा स्वर में फर्क हो गया। तो क्या हुआ, हमारे वृत्रासुर जन्म लिए और सदगुणों से संपन्न थे, उच्च कोटि के महापुरुष थे। उन्होंने इंद्र को शत्रु जैसा नहीं देखा, इंद्र ने वृत्रासुर को अपना शत्रु माना। क्यों? ये इंद्र शत्रु शब्द का अर्थ था जो व्यक्ति इंद्र को अपना शत्रु माने, परंतु मंत्र उच्चारण में जब स्वर और अनुस्वर में जब त्रुटि हो गई, तब उसका क्या फल फलीभूत हुआ? वो व्यक्ति आए जिसको इंद्र अपना शत्रु माने। देखिए अर्थ ही एकदम विपरीत हो गया मंत्र उच्चारण के भेद से। तो मंत्रतस तंत्रतस छिद्रम, मंत्र और तंत्र में कभी कभी छेद हो सकते हैं, छिद्र हो सकता है, कोई त्रुटि भूल हो सकती है। हम्म, देश कालहार वस्तुतः, कभी कभी देश में, समय में, हाँ, कोई स्थान में, कोई समय में, कोई पुरोहित में जो पंडित आते हैं उनमें दोष हो सकता है, या जो पदार्थ वस्तु विशेष हम प्रयोग करते हैं तेल में, घी में, जो भी क्यों ना हो, उसमें कोई त्रुटि हो सकती है। यदि सभी छेदों को, सभी छिद्रों को सर्वम करो तो निश्छिद्रम, उसको निश्छिद्रित करना चाहो तो एकमात्र साधन है कौन सा? अनुसंकीर्तनम तव। प्रभु आपके पवित्र नामों का यदि सतत उच्चारण हो सके तो सभी छिद्र निश्छिद्र बन जाते हैं। तो यही बिल्वमंगल ठाकुर यहाँ कहते हैं, संध्या वंदन की जय हो, वैदिक संस्कृति के स्नान की जय हो, सभी देवी देवताओं की जय हो, पितृ तर्पण इत्यादि विधि की जय हो। आप सब बहुत ऊँचे हो, आपकी विधि निषेध बहुत ऊँची है, मुझे क्षम्यता, मुझे क्षमा करे, मुझमें क्षमता नहीं, मैं नाम उच्चारण में यहाँ इतना मग्न हूँ, इस नाम के लिए ना कोई आसन विशेष है, ना कोई स्थान विशेष है। आप बाथरूम में नहाते नहाते, स्नान गृह में नहाते नहाते आप शौच में बैठे हुए प्रभु का नाम ले सकते हैं। देखिए कितनी अपार महिमा है। क्या कोई भागवत ले जा सकता है अंदर? शौच करते करते क्या कोई भागवत पढ़ सकता है? स्नान गृह में स्नान करते करते क्या कोई शालिग्राम को नहला सकता है?
बिल्कुल नहीं, कदापि नहीं। भक्ति का कोई एक साधन ऐसा नहीं जो स्थान विशेष ना हो, जो समय विशेष ना हो, ना? या समय की पाबंदी सब में लगी है और स्थान की पाबंदी सब में लगी है, परंतु नाम एकमात्र ऐसा साधन है, सबसे ऊँचा साधन, सबसे सरल साधन, हाँ, सबसे सबसे शक्तिशाली साधन कली में। ये ऐसा है जिसको स्थान आप अमेरिका में हो, इंडिया में हो या इंडिया से अमेरिका जाने वाले फ़्लाइट में, दिन हो या रात हो, रात के दो बजे कोई यज्ञ अनुष्ठान नहीं करता, कहते हैं सूर्योदय की बात करेंगे, है ना, पर दो बजे उठकर भी नाम जप करने के लिए आसन में बैठो तो अहो भाग्य है। <laughs> कोई भी दिशा में बैठो, आप ब्रजमंडल के कोई भी कोने में बैठ जाओ, <laughs> दिशा देखने की क्या आवश्यकता। या आप अपने घर में बैठकर किसी भी दिशा में देखकर, उल्टे दिशा में बैठकर आप नाम जप करो, वही उल्टा दिशा सीधा दिशा हो जाता है। सब छिद्र अनुच्छ निश्चिद्रित हो जाते हैं नाम से। तो आपको कोई अंगन्यास करने की आवश्यकता नहीं, कोई पुरस्चर्या करने की आवश्यकता नहीं, दीक्षा लेने की आवश्यकता है, परंतु नाम उच्चारण आप दीक्षा से पहले भी ले सकते हैं। नाम उच्चारण करने के लिए आपको कोई दीक्षा की आवश्यकता नहीं, परंतु नाम के रहस्यमय गोपनीय तत्वों को प्रकाशित करने के लिए हृदय में उसको साक्षात साक्षात्कार करने के लिए आपको सदगुरु के अनुगत्य में शरणागत होकर दीक्षित होना ये अनिवार्य है। परंतु नाम केवल अक्षरों को उच्चार करने के लिए कौन रोक सकता है? कौन रोक सकता है? आप मृदंग लेकर एक ऐसे मच्छी मार्केट में जाकर भी आप कीर्तन कर सकते हैं, क्यों नहीं कर सकते? जहाँ देसी दारू का वितरण होता है वहाँ भी जाकर आप कीर्तन कर सकते हैं। हमारे हरिदास ठाकुर और नित्यानंद प्रभु तो जगाए मधाए जो एक हाथ से दारू का सेवन कर रहे थे, मद्यपान कर रहे थे, उनको जाकर उन्होंने नाम प्रकाश किया, नाम का प्रचार किया। तो नाम हर स्थान में जा सकता है, जिस स्थान में विग्रह नहीं जा सकता उस स्थान में नाम पहुँचता है। क्या आप सोच सकते हैं कोई व्यक्ति अगर मांसाहार कर रहा हो, मद्यपान कर रहा हो, क्या भगवान का साक्षात का दर्शन कभी होगा उस व्यक्ति को? नहीं। परंतु वो व्यक्ति मांस का टुकड़ा अंदर रखकर यहाँ से मद्यपान करके बीच के जिह्वाग्र में अगर हरी हरी बोल दे, बेड़ा पार। तो नाम देखिए स्थान प्राप्त करके उस जिह्वा में स्थित हो जाता है। आकृष्टीकृत चेतसाम सुमनसाम उच्चाटनम चामहसाम आचंडालम मूक लोक सुलभो वश्य च मुक्ति श्रिय नो दीक्षा न च सत्क्रिया न च पुरश्चर्या मनागीक्षते मंत्रोयम रसना स्पृगेव फलति श्री कृष्ण नामात्मकम। हमारे रूप गोस्वामी पाद ने भी यही कहा कि ये नाम इतना शक्तिशाली है कि जो सद महापुरुष हैं जिनकी इंद्रियाँ इतनी संयम में लगी है कि इस जगत की एक भी चीज़ उनकी इंद्रियों से पार नहीं होती। जैसे इस जगत की कोई बात हो, वार्ता हो, उनके कान से प्रवेश होकर अंदर नहीं जाती। वो नहीं सुनते, ग्राम्य कथा ना सुनीबे। इस जगत की वार्ता नहीं सुनते, इस जगत के दृश्य नहीं देखते, इस जगत के कोई मनोरंजक इंद्र तृप्ति के साधन वस्तु वो नहीं भोगते। परंतु ऐसे महापुरुष जिनकी इंद्रियों पर ताला लगा हुआ है, इस जगत का कुछ भी चीज़ उनको आकृष्ट नहीं कर सकता, उनके कानों में जब नाम प्रवेश करता है, उनको ऐसे लगता है कि मेरे हज़ारों हज़ारों कान हो, अरबों खरबों जिब्बा हो, और मेरे अंतरंग प्रांगण में जब ये नाम नृत्य करे तो ऐसे लगता है कि पूर्ण रूप से मैं अपने आप को प्रभु के चरण कमल में समर्पित करूँ। तो जिन व्यक्तियों को इस जगत में एक वस्तु आकृष्ट नहीं कर सकता, उनको नाम पूर्ण रूप से वशीभूत कर लेता है। और उच्चाटनम चाम हसाम, रूप गोस्वामी बहुत सुंदर बात कहते हैं, गाँव में कभी कभी ये तांत्रिक लोग होते हैं, तंत्र का, तंत्र शास्त्र का दुरुपयोग करते हैं, उसका सदुपयोग भी होता है, पर विशेषतः जब हम तांत्रिक कहते हैं उसका दुरुपयोग का आशय है। तो गाँव में कभी कभी देखते हैं कि उच्चाटनत्व मंत्र का प्रयोग होता है। उच्चाटनत्व मंत्र का अर्थ क्या है? कोई व्यक्ति अगर बहुत अच्छा कुछ कार्य कर रहा हो और दूसरा व्यक्ति जल रहा हो इससे, तो ये तांत्रिक व्यक्ति के पास जाता है और बोलता है तंत्र विधि से उच्चाटनत्व मंत्र का प्रयोग करो ताकि ये व्यक्ति अपने कार्यों को, कर्तव्यों को भूल जाए। तो उच्चाटनत्व मंत्र जपने पर जो व्यक्ति यशस्वी हो और कर्तव्यनिष्ठ हो, वो क्या करता है? अब घर में बैठने लगता है, अपने कार्य कर्तव्यों से वो रहित होने लगता है, भूल जाता है, कर्तव्यों से दूर भागता है। ये व्यक्ति उस मंत्र के वशीभूत होता है और अपने कार्यों को भूल जाता है। ये है उच्चाटनत्व मंत्र। तो रूप गोस्वामी कहते हैं आकृष्टीकृत चेतसाम सुमनसाम उच्चाटनम ताम हसाम। उच्चाटनम क्यों कहते हैं? अमहसाम का अर्थ है पाप, और पाप का कर्तव्य क्या है? जीव को बांधना। ये नाम क्या है? ये नाम उच्चाटनत्व मंत्र है उस पाप प्रवृत्ति को। अर्थात जो पाप पाप प्रवृत्ति के कारण जो बंधन में जीव आने लगता है, जीव यदि कृष्ण नाम का उच्चारण करे, वो पाप जो आ रहा है हमें बांधने के लिए, उच्चारण मंत्र के प्रभाव से वो अपना कर्तव्य भूल जाता है। अर्थात वो पाप वो जीव को बाँध नहीं पाता। इस बात को कहने के लिए कैसे काव्यों में शब्दों के प्रयोग से बाँध कर रूप गोस्वामी इस बात को स्पष्ट करते हैं कि हरि नाम ये उच्चाटनत्व मंत्र है पाप के लिए। जो पाप का एकमात्र उद्देश्य है, एकमात्र कर्तव्य है कि बद्ध जीव को पकड़कर, धर कर उसको कष्ट प्रदान करे।
पूर्व जन्म में हमने जो पाप किया है, भूत में जो प्राप, पाप किया है, उस उस, ये जब फलीभूत होता है, तब उसके जो रिएक्शंस आते हैं, वो हमें बांधते हैं और कष्ट प्रदान करते हैं। परंतु जब हम नाम उच्चारण करेंगे तो वो उच्चाटनत्व मंत्र की तरह प्रयोग होगा उस पाप पर, अर्थात वो पाप भूल जाएगा अपने कर्तव्य को और बद्ध जीव को बांधने में असमर्थ होगा। <laughs> आचंडालम मूक लोक सुलभ हो जो कुकुर भोजी, अर्थात कुत्ते का मांस भक्षण करने वाला चांडाल स्वाद व्यक्ति, क्या वो शालिग्राम की सेवा कर सकता है? क्या वो कोई यज्ञ अनुष्ठान कर सकता है? क्या भागवत को स्पर्श कर सकता है? क्या मंदिर में जाकर विग्रह को स्पर्श कर सकता है? क्या वो ये वो इत्यादि अनुष्ठान कर सकता? नहीं कर सकता। पहले तो गुरु कहेंगे कि तुम मांसाहार को त्यागो, पर वही व्यक्ति आचंडाल मूक लोक सुलभ हो, मांस खाते खाते भी अगर कोई कीर्तन चले और कहे कि हाँ ये हरे कृष्णा वाले हैं, बस हाथ में मदिरा पान हो रहा है और मुख में कुकुर का भोजन हो रहा है, अर्थात कुत्ते का मांस चबा रहा है ये व्यक्ति, नीच यवन व्यक्ति, हिराट हुंदरा पुलिंद पुलकश आभीर शुंभ यवना कषादया ये च पापार परश्रय श्रय शुद्धंति तस्मै प्रभ विष्णवे नमः। भागवत ने दहाड़ा कि व्यक्ति इतना नीच भी क्यों ना हो, यदि उसने अगर नाम का आश्रय लिया तो क्या होगा? तर जाएगा, तर जाएगा। वो व्यक्ति कुत्ते का मांस चबाते चबाते अगर भक्तों के समुदाय को देखे और समूह को देखे और कहे कि अरे ये तो वो हरे कृष्णा वाले हैं, बस ये हरे कृष्णा नामाभास जो हुआ ये आपको तरेगा। <laughs> देखो नाम की महिमा, अपार महिमा। चाहे श्रीमन चैतन्य महाप्रभु कहते हैं अरे दुर्भाग्य देखो, ये नाम ने अवतार लिया कली में मेरे उद्धार के लिए, और इसको जपने के लिए ना समय की पाबंदी है, ना स्थान की पाबंदी है, ना कोई विधि निषेध है। ये नाम में ही सब शक्ति है, भगवान ने सभी शक्तियों को समावेश किया है, परंतु एक ही चीज की कमी है, इस नाम को आदर भाव से प्रतिदिन जपने की भूख मुझमें नहीं है। देखो कितना नीच व्यक्ति, महाप्रभु चैतन्य महाप्रभु तो दैन्य भाव से कह रहे हैं, हमारे, हमारे लिए कह रहे हैं, हम तो नहीं कहेंगे, हम घमंडी व्यक्ति, गर्विष्ठ व्यक्ति, हम नहीं कहेंगे, परंतु श्रीमन महाप्रभु ने हमारे स्थान को, ये, ये हमारे दर्जा को लोगों के सामने रखने के लिए अपने आप को निमित्त बनाकर कहा कि एतादृशी तव कृपा भगवन ममापि दुर्दैवम ईदृशम इह जनिनानुराग न अनुराग। दुर्दैव इस बात की है, इस नाम को जपने के लिए मेरे पास अनुराग नहीं है।
कली काले नाम रूपे कृष्ण अवतार। कली युग में नाम के रूप में अवतार लिया है भगवान ने। भगवान अलग अलग रूप में अवतार लेते हैं। केशव धृता मीन शरीर, केशव धृता कूर्म शरीर, केशव धृता सुकर रूप, केशव धृता नरहरि रूप, केशव धृता वामन रूप, केशव धृता भृगुपति रूप, केशव धृता राम शरीर, केशव धृता हलधर रूप, केशव धृता बुद्ध शरीर, केशव धृता कल्कि शरीर, केशव धृता दशविध रूप। द्रौपदी ने पुकारा तो कौन सा रूप था? केशव धृता वस्त्र शरीर। <laughs> वस्त्र के रूप में भगवान ने अवतार लिया। और वही भगवान जो ग्रंथों के समाज में भागवत के रूप में अवतार लेते हैं, स्थान के समाज में वृंदावन धाम के रूप में अवतार लेते हैं, पत्थर के समाज में गिरिराज गोवर्धन के रूप में अवतार लेते हैं, जल के समाज में राधा कुंड श्याम कुंड यमुना गंगा के रूप में अवतार लेते हैं, वही भगवान जो नर समाज में गुरु के रूप में अवतार लेते हैं, विग्रह के रूप में अवतार लेते हैं, वही भगवान ने शब्द के समाज में पवित्र नाम के रूप में अवतार लिया। सर्व मंत्र सार नाम यही शास्त्र मर्म। हम्म? सभी मंत्रों का सार है नाम। तो रूप गोस्वामी कहते हैं आचंडालम मूक लोक सुलभो वश्य च मुक्ति श्रेय, वश्य च मुक्ति श्रेय। यदि कोई नाम उच्चारण करे तो क्या होता है? मुक्ति वश में आ जाती है। मुक्ति। <laughs> रूप गोस्वामी तो कहते हैं पद्यावली में, जब किसी ने, जब भी कोई हरि नाम का किसी ने अगर हा भी कह लिया तो क्या होता है? तो ब्रह्मा जी आरती बनाने के लिए पूरे जो वस्तु है, जो सामग्री है, इसको एकत्रित करते हैं, साथ लाते हैं। क्यों? जाते हैं कि अभी ये ह का अगर री कर दे, हरि नाम कर दे तो ये मुक्त हो जाएगा, ब्रह्मलोक से तरकर वैकुंठ जाएगा, और इस वैकुंठ गमन के समय मैं ब्रह्मा जी इसको आरती दिखाऊं। <laughs> तो ब्रह्मा जी आरती प्लेट तैयार करते हैं जब कोई व्यक्ति हरि नाम का ह भी उच्चारण करे तो। चित्रगुप्त जो अब तक इतना कार्यरत थे, मग्न थे हमारे पापों को लिखने में, कितने पता नहीं कितने पुस्तक लिखे हैं हमारे पापों पर। जब किसी ने हरि कह दिया, अब चित्रगुप्त ने हाथ धर लिया, बोले अब ये सब किताब मुझे फाड़ना होगा क्योंकि सब पाप नष्ट हो गए। तो चित्रगुप्त अपने ही बनाई बनाई किताबों को फाड़ने लगते हैं। ब्रह्मा जी आरती प्लेट तैयार करते हैं जो व्यक्ति हरि नाम उच्चारण करता है। मुक्ति च वश्य श्रेय, मुक्ति वश में आ जाती है। और इस नाम को जपने के लिए नो दीक्षा न च सत्क्रिया न च पुरश्चर्या मनागीक्षते। आपको विग्रह सेवा करने के लिए आचमन तो करना पड़ता है, इस नाम उच्चारण के लिए आपको तो आचमन की भी आवश्यकता नहीं। झूठे मुंह से हम लेते प्रसाद ग्रहण करते करते हरे कृष्ण हरे कृष्ण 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 हरे हरे, हरे राम हरे राम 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 हरे हरे, पलंग में लेटे लेटे हरे कृष्ण हरे कृष्ण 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 हरे हरे, हरे राम हरे राम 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 हरे हरे। आप तो दांत भी साफ करते करते आप मन में कर सकते हैं हरे कृष्ण हरे कृष्ण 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 हरे हरे, हरे राम हरे राम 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 हरे कृष्ण कृष्ण।
कृष्ण कृष्ण। तो दुनिया के काम करते करते, देह के काम करते करते सतत नाम सतत नाम सतत नाम, इतना नाम उच्चारण कि प्रभु सोचे कि कौन है ये व्यक्ति, इतने बार मुझे पुकार रहा है। कोई अगर ज़ोर ज़ोर से मुझे कहे, ए अमरेंद्र ए अमरेंद्र, तो हम देखेंगे, बोले कौन बुला रहा है, क्या हुआ? दो तीन बार अगर नहीं सुनाई दिया, फिर भी ज़ोर से कोई अगर कहे तो फट से हम देखेंगे, बोले प्रभु जी आपने पुकारा। जब हम जैसे नीच कलिकाल के बद्ध जीव नाम उच्चारण पर पीछे देखते हैं तो क्या दयालु कृपालु दीन दयालु दीन बंधु जगत पिता प्रभु जगन्नाथ भगवान नाम उच्चारण से पीछे नहीं मुड़कर देखेंगे? और व्यक्ति अगर सतत नाम उच्चारण करे तो प्रभु आकर बोलते, बोलो मैं क्या करूँ तुम्हारे लिए, बस हो गए, भक्त के वशीभूत हो गए भगवान। <laughs> ना हम वसामि वैकुंठे योगी नाम हृदयेषु वा यत्र गायन्ति मद्भक्ताः तत्र तिष्ठामि नारद। मेरा दर्शन करने के लिए नारद तुम, तुम्हें वैकुंठ आने की आवश्यकता नहीं। प्रभु फिर मैं आपको कहाँ देखूँ, कहाँ दर्शन करूँ आपका? बस ऐसे एक नाम निष्ठ नाम रसिक वैष्णव को ढूंढो जो मेरे नाम का उच्चारण करता है, वो जहाँ नाम को पुकारता है मैं वहीं अवतार लेकर प्रकट होता हूँ। तो बस यही है सार, यही सार है। नामैव कारणम जंतोर नामैव प्रभुरेव च नामैव परमाराध्यो नामैव परमागति न नाम सदृशम ज्ञानम न नाम सदृशम व्रतम। शास्त्र ने आदि पुराण ने तो बस ठोक ठोक कर इस बात को कील ठोका वैसे ठोका है कि नाम के समान कोई साधन नहीं, नाम ही सब कुछ है, नाम ही सब कुछ है। कोई व्यक्ति आकर कहे कि नाम मत करो, छोड़ दो उसका संग, ये कुसंग है, ये कली का प्रहार है, ये माया का आक्रमण है। और कोई व्यक्ति आकर कहे कि नाम करो, आहा उसको छाती से लगा लो, यही तुम्हारा प्रिय बंधु है, यही तुम्हारे पिता है, यही तुम्हारी माता है, यही तुम्हारे गुरु है, यही तुम्हारे सखा है। स पिता स माता चापी, सा, स पिता स गुरोरपि, वही व्यक्ति पिता है, वही माता है, वही गुरु है, वही सखा है। कौन? शिक्षये चेत सदा स्मर्तुम, जो व्यक्ति नाम का सदा स्मरण करने की शिक्षा देता है, स गुरु स पिता चापी सा माता बांधवोपि सा, वही गुरु हैं, वही हमारे सखा है, वही हमारे माता है, वही हमारे पिता है, जो हमें नाम का स्मरण कराए, बस नाम। और अंत में कहते कहते मैं यही विश्राम कर, विश्राम दूँगा कथा के, ये कहते कहते ये नाम, ये शब्द का अर्थ क्या है? संस्कृत के धातु अनुसार ये मूल धातु नम धातु से आता है। नम का अर्थ है नमन करना, नमन हम कहते हैं ना भगवान के सामने झुकना, इसको नमन कहते हैं। परंतु नम धातु को खींचे तो नाम होता है। क्यों? इसका अर्थ क्या? नम का अर्थ है तुम झुको, और नाम का अर्थ है उसको झुकाओ। <laughs> तो यदि कोई कहे कि हरि के सामने नमन करो, ये अर्थ क्या हुआ? भक्त नमन हो रहा, नमन कर रहा है अपने आप को, नतमस्तक हो रहा है भगवान के सामने। और यदि कोई कहा हरि नाम करो तो ऐसा पुकारो कि प्रभु झुक जाए भक्त के सामने। <laughs> तो मनमना भव मद्भक्त मध्याजीमा नमस्कुरु। भगवान कहते हैं वहाँ झुक कर नमन करो। पर नाम उच्चारण करने से व्यक्ति झुके ना झुके प्रभु उसके सामने झुक जाते हैं। <laughs> तो बस प्रभु को प्रेम भाव से भक्त के सामने झुकना होता है। जिस प्रकार इस जगत के उदाहरण में हम देखते हैं, पिता छह फुट का होंगे या छह फुट के होंगे और बच्चा इतना छोटा होगा और बस डैडी, बस इतना ही कर रहा है। आँख में बस वो आँख के आश्रु सत्य भी नहीं होते, साथ में एक बलून दे दो तो वो चुप हो जाता है, बस कपटी होता है, नौटंकी ड्रामेबाज होता है। फिर भी जब आँसू, दो आँसू के बूंदे क्या दिख गए और डैडी क्या बोल दिया, छह फुट का व्यक्ति अब झुक जाता है, नीचे झुक कर बोलता है, बोलो क्या हुआ, क्या, क्या चाहिए तुझे? अरे तुम तो दफ्तर में सीईओ हो, एमडी हो, सब तुम्हारे सामने झुकते हैं, तुम बड़े ऑफिसर हो, तुम पीएचडी हो, अब छोटे बच्चे के सामने तुम भी बच्चे की तरह खेल रहे हो, क्या करे, संबंध है ना। हाथ उठाकर आश्रु दिखाकर डैडी बोल दिया, बस हो गया। छह फुट का व्यक्ति भी नीचे आ गया। छोटा बच्चा पिता के कंधे पे नहीं चढ़ सकता अपने बल पर, पर ऐसे पुकारे तो पिता झुक जाए और बच्चे को अपने कंधे में उठा ले। बस यही भक्ति का सार है। बच्चा बने, भगवान बहुत ऊँचे हैं, उनको वशीभूत हम नहीं कर सकते, पर नाम कर सकता है, नाम उनको नमा सकता है, नीचे झुका सकता है। बस आश्रु हो, थोड़े बूंद हो, आर्त भाव हो, दैन्य भाव हो, प्रभु इस नाम के अलावा मेरा कोई है नहीं, आश्रयदाता है नहीं, प्रभु कृपा करके आप मेरे इस बात को सुने, मेरी प्रार्थना को सुने। बस छह फुट के भगवान, छड़ ऐश्वर्य पूर्ण भगवान पिता, हम्म, सर्वयोनिषु कौन्तेय मूर्तय संभवन्त्यः तासां ब्रह्म महत् योनिम अहम बीज प्रद पिता, पिता अहम अस्य जगतो माता दाता पितामहः, गति भर्ता प्रभु साक्षी निवास शरणम सुरित प्रभव प्रलय स्थानम निधानम बीजम अव्ययम। प्रभु ने कहा ना कि मैं पिता हूं, चलो हम पुत्र बनते हैं, फिर हम भी हाथ उठाएँगे और प्रभु को पुकारेंगे नाम लेकर, और प्रभु आएँगे, झुककर गोद में ले जाएँगे। यही भक्ति का सार है। प्रभु को प्रेम भाव से, प्रभु के सामने प्रेम भाव से झुकना और प्रभु का भक्त के सामने झुकना, परस्पर प्रेम आदान प्रदान करना, यही भक्ति है, यही भक्ति का सार है। तो जिसने नाम को पकड़ा जीवन में वही भक्त है, और जिसने नाम को छोड़ दिया, नाम के प्राधान्य को भूल गया, वो कैसे भगवान को वशीभूत कर सकता है, कैसे भगवान को अपने जीवन में धर सकता है। इसी, इसी बात को कहकर, इसी, अ, इसी तात्पर्य से हम हम आज की कथा को अल्प विराम देंगे और भक्तों से यही विनती करेंगे, भीख मांग मांग कर रो रो कर यही विनती करेंगे कि कृपया करके हरि नाम को हमारे जीवन में प्राधान्य दे। हमारा ये मूवमेंट, ये जो अंतर्राष्ट्रीय कृष्ण भावनामृत संघ है, ये कृष्ण भावनामृत संघ है, ये हरे कृष्णा आंदोलन है। इसमें यदि अगर हरे कृष्णा को हमने प्राधान्य नहीं दिया, कृष्ण भावना को प्राधान्य नहीं दिया, तो हम तिलक कंठी होकर भी इस संघ के सदस्य नहीं है। और यदि हमने दहाड़ कर हरे कृष्णा नाम का उच्चारण किया, स्वयं आचरण किया और प्रचार किया, तो हम वास्तविक हरे कृष्ण सदस्य हैं, वास्तविक इस संघ के हम एक बहुत सुंदर हिस्सा या अंग बनकर सेवा कर सकते हैं। तो अब मैं हमारे संकर्षण प्रिय प्रभु को अवसर दूंगा कि कृपया करके आप इसको आगे बढ़ाएं और यदि भक्त कुछ पूछना चाहें या कोई मेरे त्रुटि को आप कृपया करके प्रकाश लाए और जाए ताकि मैं उसको आगे न दोहरा सकूं।
বলতে পারবে আনসার দেবে।
अगर आप कुछ कहना चाहें चाहते हैं कृपया करके।
তো আনমিউট করে দিয়েছে, বলবে তো বলো।
हरे हरे कृष्णा प्रभु जी, बहुत अच्छा प्रभु जी। जैसे मेरे को एक श्लोक याद आया, युगायतम निमेषेणम, तो आपने जो कथा किया वो बहुत जल्दी निकल गया, मतलब ऐसा लग रहा है कि शायद और ज्यादा समय होना चाहिए था। और एक एक नया स्फूर्ति लग रहा है कि भगवान का नाम लेने में एक मुझे भी बहुत, मतलब सच्ची में हृदय, मेरे पास शब्द नहीं है, मुझे एक मोटिवेशन मिला है कि मैं और ध्यानपूर्वक जप करूं, पर ऐसे लगता है कि समय थोड़ा कम था, तो मे बी नेक्स्ट टाइम आप कृपा करेंगे और मे बी ज्यादा समय मिल पाएगा तो आप और तो बाकी जो अभी भक्तों का, मैं भक्तों को अनम्यूट कर रहा हूँ, तो सभी भक्तों से रिक्वेस्ट है कि जिनके बैकग्राउंड से वॉइस आ रहा है वो म्यूटेड ही रखें, जिनको प्रश्न पूछना है वही केवल अनम्यूट करें, है ना, ताकि डिस्टर्बेंस ना हो। हरे कृष्णा।
हरे कृष्णा प्रभु जी।
हरे कृष्णा।
Hare Krishna. Amarendra Prabhu, Dandvat Pranam. Venugovind Das this side. Hare Krishna. Hare Krishna, Amarendra Prabhu. I think Hare Krishna.
Hare Hare Krishna Prabhu ji. Your just okay, just a minute Prabhu ji, just a minute.
Hare Krishna Prabhu ji. Now
Yes, Sankarshan Prabhu, my request is if people can write their questions on the chat or they can raise their hand on the on the participation list, like when you have the the, the participation list, devotees can raise their hand.
yes Prabhu ji. Okay Prabhu ji. Yes Prabhu ji.
And then you can prioritize and you can ask the devotees, because if multiple devotees unmute, then it may not be very appropriate.
Okay Prabhu ji. Okay Prabhu ji.
सब सुन नहीं पाएंगे ठीक से, तो सबके प्रश्नों का हम आदर करते करते अगर हाथ उठाएं वो वो चैट पार्टिसिपेशन लिस्ट में या अपने क्वेश्चन को इस ग्रुप चैट में आप लिखें तो एक एक करके हम ले सकते हैं। ऐसा ऐसा मुझे लगता है, ताकि सबके प्रश्नों को आदर हो, सबके समय का भी आदर कर सके।
Okay Prabhu ji. Okay. <clears throat> तो एक्चुअली मैं देख नहीं पाया पहले किन्होंने हाथ उठाया, लेकिन I still जो मैं सीक्वेंस से, जैसे नित्या नित्यानंद राम प्रभु हैं, उनका प्रश्न है, मैं उनको अनम्यूट कर रहा हूँ। यस प्रभु जी, नित्यानंद राम प्रभु जी, आप अपना प्रश्न पूछ सकते हैं। जस्ट हाँ यस।
हरे कृष्णा प्रभु जी। हरे कृष्णा, धन्यवाद, प्रणाम अमरेंद्र प्रभु।
हरे कृष्णा।
बहुत सुंदर, बहुत अच्छा क्लास था, बहुत ही मोटिवेशनल। और अभी लास्ट टाइम आपने हमारे ISKCON नजफगढ़ सेंटर के लिए जो गुरुवाष्टकम के दो दिन दिए थे, वो अभी भी हमारे दिमाग में चल रहा है, अभी भी हम उसको मनन कर रहे हैं एक एक शब्द के ऊपर। बहुत ही अच्छा था, बहुत बहुत धन्यवाद। प्रभु जी, मेरा प्रश्न ये है कि हम लोग हरिनाम की इतना महिमा सुनते हैं, इतना महिमा आपने भी अभी गाया, तो हमारा जो, जो सेकंड इनिशिएशन है उसका क्या इम्पोर्टेंस है? वो हरिनाम के सामने कितना, आ, अगर हरिनाम और सेकंड इनिशिएशन को कंपैरिजन करें तो कितना इम्पोर्टेंस उनको देना है, क्या हम वेटेज कितना देंगे?
ये काफी गहरा प्रश्न है प्रभु, क्योंकि इसमें इसके कई अंग हैं, पर समय के अनुसार अगर इसको कहना हो तो मैं यही कहूंगा जो मेरे परम आराध्य गुरुदेव श्रीला राधा गोविंद महाराज ने कहा। श्रीला गुरु महाराज को जब ये प्रश्न पूछा गया, एक व्यक्ति आए और पूछे, मेरे गुरु भाई आकर पूछे श्रीला गुरु महाराज से कि हरिनाम और ब्राह्मण दीक्षा में महाराज महाराज जी आप कृपया करके इसमें कोई प्रकाश डालें, हमें बताएं। तो श्रीला गुरु महाराज ने कहा कि हरिनाम हमें गोलोक देता है, राधा कृष्ण की निजी सेवा देता है, और दूसरा इनिशिएशन जो है ये हमें ब्राह्मणत्व प्रदान करता है। जब मंदिर के हिसाब से देखा जाए, जब हमें विग्रह सेवा करनी होती है, अभी हरिनाम का अधिकारी तो सब है, सब जीव हरिनाम जप सकते हैं, पर सब जीव ब्राह्मणत्व के स्तर पर नहीं उठ पाते। शम दम तितिक्षा आर्जवम जो भगवत गीता में देखें, बहुत सुंदर भगवान ब्राह्मणत्व के गुण देते हैं। तो ये जीव का कर्तव्य है कि इस ब्राह्मणत्व के स्तर पर उठे। जब मेरे गुरु भाई ने पूछा कि मुझे ब्राह्मण दीक्षा चाहिए, तो गुरु महाराज ने पूछा उन्हें कि तुम में ये सब गुण है, शम दम तितिक्षा आर्जवम ज्ञानम विज्ञानम हम्म, आस्तिक्यम ब्रह्म कर्म स्वभावजम, ये सब है आप में? तो भक्त ने कहा मुझमें नहीं है। तो गुरु महाराज ने कहा हरिनाम इतना जपो कि ये गुण प्रकाशित हो, प्रकट हो, और जब ये गुण प्रकट हो तब जब दीक्षा मंत्र दिया जाएगा तब वो फलीभूत होगा। अगर ब्राह्मणत्व के गुण अब तक प्रकाशित ना हो हृदय में और दीक्षा मंत्र दे गए, हम जप तो सकते हैं उसको, पर ये ऐसा होगा जैसे एक बंदर के सामने हमने हीरा रख दिया, बंदर को आदर बुद्धि नहीं है। तो हरिनाम जपते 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 जब अंतःकरण का शुद्धिकरण होता है और यस्यास्ति भक्ति भगवती अकिंचन सर्वै गुणैस्तत्र समासते सुरा, जब उठकर शूद्र बुद्धि से उठकर जब हम या पशु बुद्धि से उठकर जब हम ब्राह्मणत्व तक आते हैं, तब जब दीक्षा मंत्र हम जपने लगते हैं, गायत्री मंत्र जपने लगते हैं, गोपाल गायत्री जपते हैं, गोपाल मंत्र और काम गायत्री जपते हैं, तब, तब वो फलीभूत होने लगता है। ये एक बात। दूसरी बात, <clears throat> हमारे संस्था में ये नियम है कि जो मंदिर में विग्रह सेवा करते हैं वो ब्राह्मण रहे। तो कई बार ऐसे होता है कि जो कई मंदिर होते हैं जहां ज्यादा भक्त नहीं होते, तो गुरु कभी-कभी ब्राह्मण, ब्राह्मण दीक्षा और हरिनाम दीक्षा साथ में देते हैं व्यक्ति को। तभी ये प्रश्न उठा जा सकता है कि व्यक्ति अब तक हरिनाम में निष्ठ हुआ नहीं, तो गुरु ने कैसे ब्राह्मण दीक्षा दे दिया? ये ऐसा एक पोस्ट डेटेड चेक दिया है आगे का दिनांक डालकर कि साथ में दे दिया, क्योंकि इस समाज में, इस कांग्रेगेशन में ज्यादा भक्त नहीं है ठाकुर की सेवा करने के लिए, और नियम है कि ब्राह्मणी सेवा कर सकते हैं, तो कृपा करके आप दोनों धरें, ये एक उत्तरदायित्व जैसे ले, अपने कंधे पर ले। अभी आप शायद योग्य नहीं है, परंतु संभाले इसको, गुरु का भेंट समझे। और हरिनाम जपते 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 जपते, ब्राह्मण के गायत्री जपते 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 एक समय ऐसे आएगा कि जब आप एक, एक, एक सिद्ध स्थान पर, ब्राह्मण के एक, एक स्तर पर स्थित होकर प्रभु की सेवा कर सकते। तो उसमें कभी दोष बुद्धि नहीं करना चाहिए उस गुरु पर जिन्होंने हरिनाम और ब्राह्मण साथ में दिया, कि कैसे इन्होंने साथ में दिया। हाँ, उस कथा में तो हम सुन रहे थे कि हरिनाम करके शुद्धिकरण होकर ही ब्राह्मण दीक्षा देना चाहिए, गुरु ने कैसे दिया। तो मैं ये बात इसलिए कह रहा हूं ताकि हम ऐसे महानुभाव गुरु के प्रति दोष बुद्धि ना करें।
शास्त्र में कहा गया है कि जो सात गायत्री दिए जाते हैं गौड़ीय परंपरा में, तो उसमें जो गोपाल गायत्री, गोपाल मंत्र है और काम गायत्री जो है, ये दोनों संबंध स्थित कराते हैं हमारा। जैसे हरिनाम हमें गोलोक तो दे सकता है और ये भाव में हमें स्थित करा सकता है कि मैं जीवेर स्वरूप है कृष्णेर नित्य दास। सामान्य संबंध ज्ञान कहते हैं इसको, सामान्य संबंध ज्ञान। तो ये हरिनाम दे देगा, पर एक चीज है जिसको कहते हैं विशेष संबंध ज्ञान, अर्थात कौन से रस में मैं स्थित हूं, मेरा नाम क्या है, मैं नित्य स्वरूप में मैं सखा हूँ कि सखी हूँ, कौन है युथेश्वरी, क्या है मेरा नित्य सेवा, नित्य लीला में मैं कौन से समय पे कहाँ जाकर राधा कृष्ण की सेवा करूँ, इसको विशेष संबंध ज्ञान कहते हैं। और ये गोपाल मंत्र और काम गायत्री प्रकाशित करता है। तो हरिनाम हमें इस गोलोक तक दे देगा। ऐसा नहीं कि हरिनाम हमें कुछ नीचा है और ये ऊँचा है, नहीं, हरिनाम हमें गोलोक दे देगा, हमें सामान्य संबंध ज्ञान भी दे देगा कि मैं प्रभु का हूँ, प्रभु मेरे हैं, तुम ही तो आमार आमी तो तोमार, जैसे भक्ति विनोद ठाकुर कहते हैं। पर गोपाल मंत्र और काम गायत्री अगर ऐसे सदपुरुष से सुने जो उसको जप कर सिद्धि प्राप्त कर चुके हैं, ऐसे व्यक्ति के श्री मुख से जब हम इन मंत्रों का श्रवण करें और उसको बारंबार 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 रटन पटन करें रोज, तो फिर वो विशेष संबंध ज्ञान जागृत होने लगता है। तो इसलिए कहते हैं गुरु शिष्य को बताते हैं कि उनका निजी स्वरूप क्या है गोलोक में। ऐसा नहीं कि कान में कान फूक कर मंत्र फूक कर कहते हैं कि तुम राधा कुंड में तुम कोई पंछी हो, या प्रेम सरोवर में तुम वृक्ष हो, या तुम <laughs> नंदग्राम में कोई सखा हो, ऐसा नहीं। मंत्र दे देकर अब कहते हैं इस मंत्र को तुम अभ्यास करो, इस जगत के भोग सामग्री से विरक्त रहो, गुरु उपदेश के अंतर्गत लक्ष्मण रेखा में स्थित रहो और इस मंत्र का सतत उच्चारण करते रहो, मंत्र उच्चारण करते रहो। जिस प्रकार दो पत्थर को घिसने पर अंदर रहने वाले अग्नि बाहर प्रकाशित होती है, उसी प्रकार जिह्वा, होठ और ये मंत्र जो गुरु प्रदत्त है, जो विशेष काम गायत्री मंत्र, गोपाल मंत्र है, गौर गायत्री इत्यादि है, इसको जब उच्चारण करते रहते हैं, उच्चारण करते रहते हैं, उच्चारण करते रहते हैं, तो अंदर की जो प्रेम विरह अग्नि है ये प्रकट होती है। अंदर है, सिद्ध है जी, नित्य सिद्ध कृष्ण भक्त साध्य का गुण है। श्रवण आदि शुद्ध चित्ते करो उदय। तो श्रवण आदि शुद्ध चित्ते का यह भी अर्थ हुआ कि गुरु से वो मंत्र श्रवण करके आदि उसका पठन करना, फिर वो प्रकाशित होता है। तो हरि नाम सामान्य संबंध ज्ञान देगा और ये मंत्र जब उच्चारण करे तो विशेष संबंध ज्ञान होता है। तो ये बहुत संक्षिप्त में मैं बात बता रहा हूँ, पर बहुत विस्तार में इसका वर्णन है।
ब्राह्मणा एंड वैष्णव, ये एक एक शीर्षक है कि हरिनाम जपने वाला वैष्णव बड़ा या गायत्री जपने वाला ब्राह्मण बड़ा। परंतु हम एक को लेकर दूसरे को छोड़ नहीं रहे, हम ये कह रहे हैं कि जब दोनों मिल जाए, विशेष करके हमारे संप्रदाय में तो दोनों ग्रहण कर सकते हैं, तो ये दोनों भेंट को जब हम ग्रहण करते हैं तो सामान्य और विशेष संबंध ज्ञान दोनों प्रकाशित होने लगता है। तो इसी भाव से, इसी आदर बुद्धि से गुरु मुझे मुझे अपनी निजी सेवा, मुझे निजी स्वरूप, मेरा विशेष भगवान से क्या संबंध है, ये दे रहे हैं ये मंत्र से। अब इसको कैसे प्रकाशित करना है, कैसे प्रकट करना है, ये मेरा उत्तरदायित्व है, ये मेरा कर्तव्य है। ऐसे आदर बुद्धि से रोज जपना चाहिए।
हरे कृष्णा प्रभु जी। अ, अगला प्रश्न है वेणु गोविंद प्रभु जी के द्वारा।
हरे कृष्णा अमरेंद्र प्रभु, दंडवत प्रणाम।
हरे कृष्णा। हम आपको देख नहीं पा रहे हैं प्रभु जी।
Hope you are ओह सॉरी, एक्चुअली मैं अंधेरे में हूँ, इस वजह से आप मेरे को देख नहीं पा रहे।
अच्छा,
I am really sorry.
Hare Krishna,
Nice to see you, very nice explanation of Harinaam Ka Ashraya, और बहुत संक्षिप्त में आपने इतना अच्छा बताया, थैंक यू वेरी मच। मेरा कोई प्रश्न है बट मैं पूछूँगा नहीं क्योंकि मुझे दिख रहा है कि बहुत लंबी लाइन आ चुकी है क्वेश्चन, क्वेश्चंस की। I have just a comment. बहुत सुंदर से आपने एक्सप्लेन करा हरिनाम के आश्रय के ऊपर, बहुत ब्यूटीफुली आपने बताया कि कैसे हमें हरिनाम का आश्रय लेना है। अ, आपका लेक्चर सुनते सुनते, अ, मुझे गुरु महाराज की कथा का स्मरण आया। कुछ साल पहले, अ, हम वृंदावन में थे, गुरु महाराज की कथा सुन रहे थे। अ, the same example Guru Maharaj ने दिया था स्वरूप नखा वाला और अहिल्या वाला, कि कैसे हरिनाम का आश्रय लिया अहिल्या ने।
जय हो, जय हो, जय हो।
तो very very nice and so many times you, you say me this line कि, कि प्रभु मेरा कुछ नहीं है, मैं as it is Guru Maharaj को प्रेजेंट कर रहा हूँ। So today I find this thing in your lecture, um, very beautiful explanation and devotees are very much happy. Uh, and even the same thing, uh, आपके लेक्चर चलते चलते में मेरे पास डिवोटीज के messages again and again start coming on WhatsApp की नेक्स्ट टाइम प्रभु जी आप हमारे लिए प्रभु जी का लेक्चर अरेंज कराइए, नेक्स्ट टाइम अरेंज कराइए। तो <laughs> like I, like I tell you every time on WhatsApp also.
Hare Krishna, Hare Krishna,
तो इसलिए तो दे, अ, तो मैं यही कहना चाहूँगा, आपने बहुत अच्छे से और बहुत संक्षिप्त तरीके में बताया और एज it is जैसे गुरु महाराज प्रेजेंट करते हैं उसको प्रेजेंट करा। तो thank you very much for explanation Prabhu. Hare Krishna.
Hare Krishna. अगर कुत्ते को देखकर स्वामी का स्मरण होता है तो कुत्ते का जीवन सफल है।
<laughs>
रास्ते के कुत्ते और पालतू कुत्ते में यही फर्क है। रास्ते का कुत्ता यहाँ वहाँ भौंकता है और खाने पीने के लिए कचरे में छलांग लगाता है, और पालतू कुत्ता जो है उसके गले में स्वामी का निशान है, और स्वामी उनको घर में रखते हैं, अच्छे से खान पान देते हैं। वो है भी कुत्ता, पर पालतू कुत्ता है। तो उस कुत्ते को देखकर अगर वो कुत्ता आ गया तो बोलते हैं ना, अरे ये तो बाजू वाले का कुत्ता है, यहाँ आया है। बस कुत्ते को देखकर अगर स्वामी का स्मरण हो जाए, कुत्ते का जीवन सफल है, सार्थक है। तो
You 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 are you are a parrot of Guru Maharaj, repeating what, what Guru Maharaj is saying.
Hare Krishna.
<laughs> Thank you, Prabhu.
क्योंकि मुझे कुछ आता नहीं प्रभु जी, मैं कोई मतलब मुझे कुछ भी दूसरा आता नहीं।
Thank you.
जो जो मैं सुनता हूँ उसी को लिखता हूँ और उसी को बोलता हूँ बस। तो आप लोगों को जो भी अच्छी लग रही है ये ये गुरुर गुरुर कृपा, ये गुरु की है, प्रभु प्रभुपादेर कृपा। योग्यता विचारे किचु नहीं पाए तुम्हार करुणा सार, करुणा ना होइले कांदिया कांदिया प्राण ना राखिबो आर. तो ये गुरु की।
Yes. In, in the last में I want to say one thing more कि डिवोटीज की रिक्वेस्ट है कि कभी भी इंडिया के लेक्चर, इंडिया में आप लेक्चर दे रहे हो, जैसे आज अरेंज हो पाया, तो आप प्लीज इन्फॉर्म करिए कि डिवोटीज सुनना चाहते हैं, और if possible try to post it on your Facebook Prabhu.
Hare Krishna
Thank you.
Hare Krishna Hare Krishna.
Hare Krishna Prabhu.
Krishna Prabhu ji. आ, आ, अगला प्रश्न प्रभु जी हिमांशु प्रभु जी के द्वारा। एक्चुअली क्या है प्रभु जी, कम से कम पंद्रह प्रश्न तो हैं, तो <laughs> हम तो चाहते हैं, लेकिन फिर आपकी कन्वीनियंस के हिसाब से आपके लिए जो उपयुक्त रहे, क्योंकि टेन टेन twelve question.
हम ले लेंगे, सब पंद्रह ले लेंगे। चलिए,
Thank you, thank you very much Prabhu ji, are very merciful. अगला प्रश्न हिमांशु सरवा प्रभु जी के द्वारा है प्रभु जी।
अ, हरे कृष्णा अमेंद्र प्रभु, दंडवत प्रणाम। प्रभु जी मेरा एक प्रश्न यह है हरिनाम के बारे में। प्रभु जी हम काफी समय से जैसे हरिनाम का जप कर रहे हैं, लेकिन प्रभु जी जैसे हमारे जीवन के अंदर विकट परिस्थिति आती है या हम मतलब फॉल डाउन ऐसी कंडीशंस आती हैं, तो प्रभु जी उस समय कैसे हम हरिनाम का आश्रय ले सकते हैं? क्योंकि प्रभु जी उस समय हमारे हरिनाम के प्रति जो रुचि है वो धीरे-धीरे घटती चली जाती है। तो उस समय हम किस प्रकार हरिनाम के ऊपर ज्यादा आश्रित हो सकते हैं और किस प्रकार हरिनाम की जो गुणवत्ता है उसको हम बढ़ा सकते हैं?
हमें ड्यूटी सोचकर करना है। मन लगे ना लगे कोई बात नहीं, आनंद आए ना आए कोई बात नहीं, रुचि लगे ना लगे कोई बात नहीं, काम और क्रोध विकार हमें भस्म करे कोई बात नहीं, कोई हमें गाली गरोचे, तिरस्कृत करे, निंदित करे कोई बात नहीं, प्रतिकूल परिस्थिति आए कोई बात नहीं, हम कहीं कहीं निष्फल रहे या असफल रहे या धन खो बैठे या शारीरिक शारीरिक पीड़ा है, मानसिक स्थिति में पीड़ा है, कोई बात नहीं, ड्यूटी करके चलना है। कैसे भी क्यों ना हो, हमारा ये दृढ़ निश्चय होना चाहिए, बाहर से जाए परिस्थिति जैसे क्यों ना हो, जिस प्रकार मैं श्वास लेना नहीं भूलता, पानी पीना नहीं भूलता, शौच करना नहीं भूलता, सोना नहीं भूलता, खाना नहीं भूलता, तो नाम क्यों भूलूं? नाम क्यों भूलूं? अगर ऐसे हो कि जब रुचि आए तब मैं करूँ, रुचि ना आए तो ना करूँ, अनुकूल है तो करूँ, प्रतिकूल है तो ना करूँ, सुखी है तो करूँ, दुखी है तो ना करूँ, फिर शरणागति कहाँ है? फिर तो मैं बस मेरे मन के अनुसार चल रहा हूँ। और ये मन बहुत बहुत बड़ा दुष्ट दानव है। क्यों? एक बार आपको चौसठ माला कराएगा और दूसरे चार दिन आपको माला उठाने नहीं करेगा, बोलेगा कि मत उठाओ। तो एक दिन आपको जेंटलमैन बनाता है तो दूसरा दिन आपको मेंटल मैन बना देता है। ये मन यहाँ से वहाँ, वहाँ से आप बंदर है। हमें ये निश्चय करना है, काम उत्तेजित हो, क्रोध उत्तेजित हो, किसी के प्रति ईर्षा भाव हो, लोभ हो, बहुत नींद आए, बहुत भूख लगे, कोई गाली दे, कोई तमाचा मारे, कोई आहा हा हा करके ताली बजाकर हमें प्रशंसनीय बनाए, चाहे बाहर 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 जो लहरें उठे कोई बात नहीं, अंदर का नाम चलते रहे, बस ये छोड़ना नहीं है। जो हमें नाम के विपरीत ले जा रहा है वो कुसंग, वो कुसंस्कार में हमें भाग भाग नहीं लेना है। ऐसा कोई कार्य ना हो हमसे, अकेले में ऐसे कोई कार्य ना हो जिससे नाम में रुचि घट जाए, कोई परस्त्री संग ना हो, कोई ऐसे काम उत्तेजित दृश्य ना देखे, ऐसे कोई बात ना करे, ऐसे कोई आ, आ, ऐसे कोई कार्य ना करे, ऐसे कोई आ, प्रयास ना करे जिससे नाम के प्रति आदर भाव, नाम के प्रति श्रद्धा घट जाए। उसको ऐसे वेग को सहे, ऐसे वेग को सहे। कई बार ऐसे होता है कि काम या क्रोध की वेग इतनी प्रभावशाली, इतना प्रबल ऐसे ऐसे आता है कि अब मानो बस फूट जाए, बस उसको धर के बैठो, बस उसको ऐसे जलो, जलते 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 प्रभु का चिंतन, प्रभु का नाम, नाम बस जो अच्छा है उसको छोड़ना नहीं और जो बुरा है उसको कभी पकड़ना नहीं। यही है अनुकूल्य से संकल्प, प्रतिकूल्य से वर्जन। अब चाहे प्रभु जो चाहे वो करे, मन लगाए ना लगाए, रुचि दे ना दे, निष्ठा दे ना दे, आस्था दे ना दे, बस ड्यूटी करके चलना है। हमारे मेरे बहुत वरिष्ठ गुरु भाई जो अब भगवान के नित्य लीलाओं में प्रविष्ट प्रविष्ट हैं, श्रीपाद गौर कृष्णदास गोस्वामी महाराज, बहुत सुंदर बात कहते थे इस विषय में। कहते थे कि जो चौकीदारी का काम करता है चौकीदार, उसको हम पैसा इसलिए देते हैं ताकि वो केवल काटी चलाकर कहते रहे, जागते रहो, बस वो मन चाहे जहाँ चले, वो दो जागते रहो के बीच में कहीं फोन करके अपनी बीवी से बात करे तो भी ठीक है, हम उसको जगने के लिए पैसा देते हैं, ना कि उसका मन लगाकर जगने के लिए, है ना? मन चाहे उसका जहाँ भी क्यों ना हो, जगह है बेचारा काम कर रहा है तो उसको पूरी तनख्वाह दे देते हैं, वेतन हो जाता है, दे देते हैं। उसी प्रकार जिह्वा और ओठ उलाने के लिए प्रभु हमें भक्ति दे देते हैं। अब उसमें मन लगे ना लगे वो सब बात की बात है। <laughs> करते रहो करते रहो। सबसे महत्वपूर्ण चीज़ यह है कि निरंतरता बनी रहे, निरंतरता, छूटना नहीं चाहिए नाम। ऐसा नहीं कि चलो हो गया मेरा, अब साइड में रखो, अब बाकी काम करो, नहीं। ये मल्टीटास्किंग का जमाना है। जो भी करते रहो करते रहो, अंदर जीवा हिलाते रहो। चलो अपने होठ को बंद करो और अंदर जीवा को एक, जिस प्रकार घंटी नहीं बजती, बाहर से देखो तो घंटी केवल बाहर के इधर से देखो तो सिर्फ़ आवाज़ सुनाई पड़ती है, उसको अंदर जाकर देखो तो पता चलता है कि अरे यहाँ का एक हिस्सा हिल रहा है। तो उसी प्रकार बाहर से देखो तो ऐसा लगता है कि कुछ हो नहीं रहा है, होठ बंद है, पर अंदर ही अंदर जिह्वा घंटी रूप में हिल रही है। तो टाइपिंग भी कर रहे हैं, बाहर से लगता है कि कुछ हो नहीं रहा है, पर अंदर नाम चलते रहे, पानी भी पी रहे हैं नाम लेते लेते, अन्न भी ग्रहण कर रहे हैं नाम लेते लेते, कुछ पढ़ रहे हैं अंदर नाम चल रहा है। और ऐसी एक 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 ऐसी एक लट लगा जाए कि सुबह उठते उठते नाम चल रहा है, सोते सोते नाम चल रहा है। जैसे प्रभुपाद जी का वो मशीन नहीं होता है, हरे कृष्णा हरे कृष्णा, ऐसा होना चाहिए कि वैसा चैंटिंग अंदर चलती रहे। कई बार होता है ना कि हम देखते हैं कई भक्त जो पहले भक्ति से पहले काफी गाने गाते थे या वहाँ कर्मी म्यूजिक में थे, वो कहते हैं कि एक कोई गाना निकल जाता है तो फिर उसी गाने को हम गाते रहते हैं, गुनगुना रहते रहते हैं, फिर नहाते समय भी पता नहीं कैसे निकलता रहता है और वही चलता रहता है अंदर। अब वो यहाँ वहां के किशोर कुमार और मोहम्मद रफी साहब के अगर गाने यहाँ चल सकते हैं तो श्रीमन महाप्रभु के शिक्षाष्टक और हरिनाम महामंत्र क्यों ना चले। तो जहां ऊंचे कंठ में बोल सके वहां कीर्तन करना चाहिए नृत्य के साथ, और जहां जप रहे हैं तो आराम से सिर्फ हम सुनते सुनते हरे कृष्ण हरे कृष्ण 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 हरे हरे। और कई परिस्थिति ऐसी होती है जहां ऊंचे भी नहीं बोल सकते और पास भी नहीं बोल सकते क्योंकि आसपास लोग हैं, तब सिर्फ होठ हिलाएं, और जब वो भी संभव नहीं तो होठ बंद करके जिह्वा हिलाए। जिह्वा हिलाने कौन आकर मुंह खोलकर देखने वाला जिह्वा क्या कर रही है, और ये नोट करने के लिए प्रभु अंदर बैठे हैं साक्षी लिखने के लिए, चलो जिह्वा तो हिल रही है कम से कम। ये व्यक्ति इतने सिंसियर हैं कि काम करते करते सोच रहे हैं कि नाम न छूटे, बस नाम की धारा को पकड़ी रखे, पता नहीं कब प्राण छूट जाए। और प्राण छूटते समय कैसे पता कि हमारे में इतनी क्षमता हो कि हम हरे कृष्णा कंठ से बोल सके, होठ से बोल सके, पर मुंह भी बंद हो, अगर जिह्वा से हो रहा है तो बस यस्य स्मरण मात्रेण जन्म संसार बंधनात् विमुच्यते नमस्तस्मै विष्णवे प्रभु विष्णु। तो बस यही प्रभु, हतोत्साहित नहीं होना है, हताश नहीं होना है, जीवन में जो आए बस बस ये बात रखना है कि कोई गलत आचरण ना हो हमसे, बस यही। क्योंकि उससे क्या होता है, नाम करने की निष्ठा भी छूट जाती है। पिछले भूत में जो कार्य किए हैं, भूत, पिछले जन्मों में जो कार्य कुसंस्कार हैं, चलो उसके कारण जो आ रहा है बस उसको सहो सहो, पर नए कार्य ना करे, नए ऐसे कोई सुसंस्कार हम जागृत ना करे, कोई कुसंग के कारण ऐसा कोई गलत आचरण ना करे जिसके कारण भक्ति नष्ट हो जाए, बस बस इस इस इस, इसी लक्ष्मण रेखा के अंतर्गत रहकर नाम चलाते रहे, नाम चलाते रहे, सतत नाम चलती रहे चलती रहे, बस इतने इतने हम उन्मत्त हो जाए कि बस कहीं भी ट्रैफिक में भी क्यों ना फंसे हो, नाम चल रहा है। कई बार होता है ना कि अरे देखो कितना हॉर्न मार रहा है ये व्यक्ति, अब तो लॉकडाउन की वजह से लोग जानते भी नहीं कि हॉर्न का अर्थ क्या है। <laughs> पर कई बार होता है ना अरे कितना हॉर्न मार रहा है, पर व्यक्ति वही है कि युक्ति से मुक्ति पाए। हॉर्न भी बजा रहे तो उसके स्वर से हम नाम उच्चारण करें, टा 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 हॉर्न बजा रहे हरे कृष्णा हरे कृष्णा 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 हरे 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 राम हरे राम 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 हरे हरे, तो अब बोरिंग नहीं लगता, ऐसा लगता है कि चलो वाद्य यंत्र बज रहे नाम उच्चारण के लिए। हर परिस्थिति में, हर परिस्थिति में नाम उच्चारण होते रहे, बस ये नहीं छूटना चाहिए। ठीक, दो चीज, कुसंग और गलत आचरण से बचे और नाम की निरंतरता बनाई रहे हर बात पे, ऐसे नाम विस्मृति ना हो, बस नाम उच्चारण चलते रहे चलते रहे। और कभी भूल जाए तो बोले नहीं अरे नाम छूट गया, वापस चलाओ, नाम चलाओ, जिह्वा से नाम चलाओ, ऐसे लोभी बन जाए कि नाम छूट गया, कैसे मुझसे नाम छूटा, बस नाम, नाम के पीछे भागे।
बहुत सुंदर एक्सप्लेन किया प्रभु जी आपने, धन्यवाद। अगला प्रश्न जो है प्रभु जी नेहा माता जी हैं, उनके द्वारा है। हरे कृष्ण माता जी, आप अपना प्रश्न पूछ सकते हैं।
Hare Krishna Prabhu ji, thank you so much Prabhu ji, बहुत अच्छा आपने एक्सप्लेन किया हरि नाम के ऊपर। प्रभु जी मेरा ये क्वेश्चन है कि अगर हम हरि नाम मतलब हरे कृष्ण महामंत्र का जप तो कर रहे हैं, लेकिन हमारी रुचि राम नाम में है, तो क्या इसमें कोई डिफरेंस है? और मतलब क्या करना चाहिए ऐसी स्थिति में कि हम सोलह माला तो हरे कृष्ण महामंत्र की कर रहे हैं, लेकिन अटैचमेंट राम जी के नाम से है, तो क्या करना चाहिए?
तो आप ही के राम ही हरे कृष्ण बनकर आए हैं, अलग नहीं है। क्यों? क्योंकि हरे का अर्थ है हरि, हरि कौन है? जो हरता है। आपके राम ही तो आपका चित्त हर रहे हैं। और कृष्ण का अर्थ है सबको आकर्षण प्रदान करने वाले, आकृष्ट करने वाले। कौन पूरे जगत को कौन आकृष्ट किया है? श्री राम जय राम जय जय राम, श्री राम जय राम जय जय राम। प्रभु रामचंद्र, श्री राम राम रघुनंदन राम राम, श्री राम राम भरताग्रज राम राम, श्री राम राम रणकर्कश राम राम, श्री राम राम शरणम भव राम राम, श्री रामचंद्र चरणौ मनसा स्मरामि, श्री रामचंद्र चरणौ वचसा गृह्णामि, श्री रामचंद्र चरणौ शिरसा नमामि, श्री रामचंद्र चरणौ शरणम प्रपद्ये। वही राम ही तो कृष्ण का अर्थ क्या है? जो सबको आकृष्ट करे।
तो हमारे, आपके हरे कृष्ण महामंत्र में आप बोल तो रहे हरे कृष्ण हरे कृष्ण कृष्ण कृष्ण, हरे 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 राम हरे राम राम राम, हरे हरे, और आप पुकार रहे हैं सीता और राम को ही। आप ही के सीता सीता देवी हरे बनकर आई है, लादिनी शक्ति बनकर आई है, और आपके प्रभु राम ही राम शब्द में है और कृष्ण शब्द में भी राम ही है। जो सबको आकृष्ट करे वो कृष्ण, जो कृष्ण भक्त है वो राम नाम को देखकर कहेगा मेरा ही कृष्ण राम बनकर आया है, और जो राम भक्त है वो कहेंगे मेरे ही राम कृष्ण बनकर आए हैं। तो मंत्र तो एक ही जप रहे हैं, पर समाधि लगी है सीता राम की।
हरे कृष्णा प्रभु जी। अ, अगला प्रश्न जो है वर्षाना ईशानी देवी माता जी के द्वारा है। यस माता जी।
हरे कृष्ण, धन्यवाद प्रणाम प्रभु जी।
हरे कृष्ण।
प्रभु जी मेरा प्रश्न है कि हम वैसे तो दो प्रश्न है लेकिन एक ही पूछूँगी। तो जैसे कि बहुत सारे बहुत सालों से मैं आपको देख रही हूँ कि आप किस तरह से भागवतम को रिप्रेजेंट करते हैं, बताते हैं, और तो मैं ये पूछना चाहती हूँ कि आपने क्या ये प्रैक्टिस किया है और ये सब कैसे आया आपको? एक्चुअली हमारे भी छोटे बच्चे हैं तो उनको क्या कर सकते हैं उनके लिए कि वो एटलीस्ट थोड़ा सा भक्ति भी वो कर सके, क्योंकि ये जो माहौल है जॉइंट फैमिली में रहते हैं तो सब बच्चे एक जैसे नहीं है, तो उनके लिए हमें क्या एफर्ट लगाना पड़ेगा, क्या कर सकते हैं कि वो थोड़ा सा भी इसे गेन करे।
इस्कॉन द्वारका में ये प्रश्न पूछा गया मुझे, और वहाँ पंद्रह मिनट पर, पंद्रह मिनट के लिए शायद इस पर मैंने थोड़े बात कहे कि माता पिता क्या क्या कर सकते हैं बच्चों के लिए, और उदाहरण के साथ कह रहा था कि ऐसे करने पर ऐसे होता है, ऐसे करने पर ऐसे। तो अब या, वहाँ, या उसी को यहाँ दोहराना अब पुनरुक्ति होगी, तो अगर वो मिल जाए तो बस उसी को।
हरे कृष्णा प्रभु जी। अ, अगला प्रश्न प्रभु जी जो है धीरज प्रभु के द्वारा है, मैं उनको अनम्यूट कर रहा हूँ। यस धीरज प्रभु जी, आप प्रश्न पूछ सकते हैं।
हरे कृष्णा प्रभु जी, धन्यवाद प्रणाम।
हरे कृष्ण।
प्रभु जी आ, मेरा सवाल है एक्चुअली मैं आ, मैं आपको आ, बहुत दिनों से देख रहा हूँ। एक्चुअली मैं जब इस्कॉन में आया था तो आ, मैं परम पूज्य राधा गोविंद महाराज जी, स्वामी महाराज जी का मैं लेक्चर सुन रहा था। उसके बाद फिर मैं आपका ही हमेशा सुनता रहा। और उस जो आपने अभी बताया कि इस्कॉन द्वारका का लेक्चर, मुझे वो बहुत ही हार्ट टचिंग लेक्चर रहा मेरे लिए। और मैं इतना सुनता हूँ उसको बार बार जब भी आ, मेरी इच्छा होती है। और मैं आ, मैं इवन आपके लेक्चर से इतना ज़्यादा इंस्पायर्ड हूँ और मैं आ, इतना मतलब आपके आपके ऊपर रिसर्च भी किया, मैंने आपके बारे में जानने की कोशिश की कि इतने सारे आप मंत्र जितने श्लोकास हैं आप कैसे याद कर रख पाते हैं। प्रभु जी मेरा सवाल ये है कि आप इतना अच्छा एक्चुअली लेक्चर देते हैं और इतना अच्छा बताते हैं, तो मेरा सवाल प्रभु जी है कि एक अच्छे भक्त बनने के लिए और जैसे कि माला जो चैंटिंग होती है उसे अच्छा से करने के लिए, क्योंकि कभी-कभी क्या होता है कि अ, मेरा माला छूट जाता है, जिसके कारण ऊपर से जैसे आपने आज बताया कि दिमाग जो है इतना ज़्यादा एक बंदर की तरह है, हमेशा मन जो है चित्त घूमता रहता है, तो इसको कंट्रोल करके हम कैसे एक अच्छे भक्त बने और साथ में एक जैसे हरिनाम का जो आश्रय लेना है उसको हम अच्छे से कैसे कर पाए। प्रभु जी थोड़ा सा इस पर प्रकाश डालें।
अच्छा भक्त वही है जो अच्छा शिष्य हो।
जी प्रभु।
गुरु गुरु के शरणागत पूर्ण रूप से शरणागति होनी चाहिए। गुरु के कथाएँ, श्रील प्रभुपाद जी के किताब, श्रील प्रभुपाद जी के कथाएँ और हमारे गुरु महाराज के कथाएँ को, कथाओं को बारंबार सुने। ऐसा एक घंटा ना जाए जीवन में, एक दिन में जहाँ गुरु की कथा ना हो। ऐसे विफल हो जाए, विवश हो जाए कि कहाँ मतलब क्यों नहीं सुन रहा हूँ मैं, क्यों समय जा रहा है मेरा। सुबह उठते उठते we should wake up with the voice of our guru, our diksha guru and Srila Prabhupada. किताबों को पढ़ना है, उनके कथाओं को सुनना है, ध्यान पूर्वक सुनना है, ऐसे सुनना है जैसे कि बस यही मतलब भगवान कृष्ण माइक में बैठकर बोल रहे हैं मेरे लिए। तो आपका नाम है धीरज कुमार प्रभु जी, करेक्ट?
जी प्रभु जी, जी।
तो आपके लिए तो गुरु शरणागत होना अर्थात ऐसे सोचना चाहिए कि प्रभुपाद जी के वाक्य, प्रभुपाद जी की किताबें और मेरे गुरु महाराज की कथाएँ, ये कृष्ण माइक पर बैठ के मेरे लिए बोल रहे हैं। If God has some message for me that is coming through the lips of my Gurudev, और बस उसको बस <clears throat> जीवन में उतारना है।
जी।
अब मुझे अच्छा लगे ना लगे, मुझे लगता है ऐसा है, पर मेरे कुल में तो ऐसे कहते हैं। कई बार मैं सुना हूँ लोग कहते हैं महाराज जी तो ऐसे कहते हैं, पर हमारे परिवार में तो। आपको अब ये निश्चय करना है कि आपका परिवार बड़ा कि आपके परमाराध्य गुरुदेव बड़े।
जी।
पूरी तरह से बेच दो अपने आप को। मैं कुछ भी नहीं जानता, मैं एक खाली स्लेट हूँ, आप लिखिए जो लिखना है मुझ पर। और ऐसे होना चाहिए कि हर विषय में, हर संदर्भ में कोई कुछ पूछे तो पहली वाणी जो निकले ये होनी चाहिए कि अरे इस संदर्भ में मेरे गुरु महाराज ये कहते हैं। इस विषय को जब मेरे गुरु महाराज के पास पूछा गया तो उन्होंने ये कहा।
जी।
बस बस फिर तो फिर बेड़ा पार है। व्यक्ति अपने हाथों से हाथ पैर मारे करोड़ों जन्म, उससे बेहतर है कि दस साल एक जन्म के गुरु शरणागत हो जाए। बस सब कुछ, नाम रुचि, वैष्णव सेवा, भागवत में निष्ठा, योग और क्षेम जो हमारे पास है उसकी उसकी रक्षा ठाकुर करते हैं, जो हमारे में कमी है उसका भरण पोषण ठाकुर करते हैं। प्रभु हमें मिले ना मिले, बस गुरु महाराज की वाणी चलते रहे हृदय में। सदा हृदय कंदरे स्फुरतु वह सच्ची नंदन विलसतु हृदय नित्यम भक्ति सिद्धांत वाणी। श्रील प्रभुपाद जी के एक गुरु भाई ने लिखा है कि मेरे जीवन में एकमात्र इच्छा ऐसी है कि मेरे हृदय के प्रांगण में भक्ति सिद्धांत सरस्वती ठाकुर की वाणी सदैव नृत्य करती रहे।
हमेशा ये स्मरण होना चाहिए और सभी भक्तों को विशेष करके कहना चाहिए कि हाँ मैं ये कथा सुन रहा था और प्रभुपाद जी ये कह रहे थे। प्रभुपाद जी की किताब में प्रभुपाद जी ने ये कहा। आज सुबह ये कथा मैं सुन रहा था तो प्रभुपाद जी इस संदर्भ में ये कह रहे थे, इस श्लोक पर टीका करते करते प्रभुपाद जी ने ये लिखा है, मेरे गुरु महाराज ये विषय में ये कहे हैं। फिर कोई साधु गुरु, आपके दीक्षा गुरु मेरे लिए साधु है, मेरे दीक्षा गुरु आपके लिए साधु है, तो गुरु साधु और शास्त्र तीनों। फिर कहना चाहिए ये महाराज जी का मैं कथा सुन रहा था, ये सुबह इतना सुंदर बात कह रहे थे कि ये कह रहे थे, अरे अरे आपके गुरु महाराज की कथा मैं सुन रहा था, इन्होंने ये कहा। बस वाणी बस इसी में इतनी व्यस्त रहे, फिर कहाँ समय है कि ये प्रभुपाद, ये प्रभु जी को मैंने हरे कृष्णा बोला, वो प्रभु जी देखे तक नहीं, मुड़े तक नहीं, अब बहुत घमंडी हो गए हैं। ये, बस ये यहाँ वहां के अंधकार तामसिक बातें हम अनर्थ भरी बातें इसलिए करते हैं क्योंकि वास्तविक सूर्य प्रकाश, सूर्य उदय हुआ नहीं हमारे जीवन में। तो बस कैसे नाम में रुचि पाए, नाम निष्ठ भक्त जिस, जिसको नाम में रुचि है इनका संग करो, और कैसे अच्छे भक्त बने, शुद्ध वैष्णव साधु गुरु के शरणागत हो जाओ। बस उनकी कथाओं को सुनते रहो। ऐसी इच्छा हो कि बस इनकी कथा सुनते रहो, सुनते रहो, सुनते रहो, सुनते रहो, जब तक कंठस्थ ना हो। ऐसे होना चाहिए, चलो प्रभु ये विषय पर बोलो, और बस दहाड़ते रहे, बोलते रहे, बोलते रहे, बोलते रहे। कहां से ये सब बोल रहे हो? बस ये गुरु की वाणी है। ऐसे प्रवाहित होते रहे, रोम रोम में रक्त भर जाए हमारे शरीर में केवल गुरुवाणी से। कोई पूछे प्रभु शालिग्राम के विषय में आपका क्या कहना है? अच्छा इस विषय में ये कथा में गुरु महाराज ये कहते, मेरा क्या कहना, मैं कौन हूं कहने वाला? कलिकाल का बद्ध जीव अनर्थों से भरा, मैं कौन हूं कहने वाला? पर मेरे गुरु महाराज ने इस विषय में ऐसे कहा, प्रभुपाद जी ने ये पत्र में इस विषय में ऐसे कहा। बस ये कैसे जाने, इसके लिए हमें शरणागत होना है। बस अपने आप को बेचना है कि मैं कुछ नहीं जानता, मुझे कुछ नहीं मालूम, मैं अपने बल पे कुछ नहीं कर सकता, बस आप मुझे नचाओ। आनी आछो जदि प्रभु आमा के नचाते, नचाओ नचाओ प्रभु नचाओ से मते, काष्ठेर पुतली जथा नचाओ से मते, नचाओ नचाओ प्रभु नचाओ से मते। श्रील प्रभुपाद जी ने लिखा, हे प्रभु आपने मुझे यहाँ इस पाश्चात्य देश में आनी आचो जदि प्रभु, आपने मुझे यहाँ लाए हैं तो आपकी कोई योजना होगी। काष्ठेर पुतली जथा, मैं काष्ठ का एक पुतली हूँ, कठपुतली हूँ, आप मुझे नचाओ प्रभु, मैं आपके हिसाब से नाचूंगा, मैं नाचना नहीं जानता। और देखो क्या नृत्य किया प्रभुपाद जी ने, ऐसा नृत्य किया कि आजकल पचास साल हो गए, आज भी सब देश में सब व्यक्ति नृत्य कर रहे हैं। एक व्यक्ति के नृत्य की इतनी प्रभाव, इतना प्रभाव है। तो बस बेचना है अपने आप को। हम प्रॉब्लम ये है कि हम मुख से बेचते हैं पर मन से नहीं बेचते। मन से बस अभी भी मुझे ये पद चाहिए, मुझे लोगों से सम्मान चाहिए, मुझे ये सेवा ही चाहिए, जब मुझे, मुझे आदर प्रणाम मिले, मुझे ये मिले, मुझे बस हमें जो चाहिए, मुझे जो लगता है, मुझे जो करना है, ये हम प्राधान्य देते हैं जीवन में। और फिर जाकर गुरु को पूछते हैं, पूछते नहीं बताते हैं, और रुक बारंबार इतने बार पूछते हैं जब तक गुरु वो ना बोले जो मैं सुनना चाहता हूं।
जी।
हम पूछने नहीं जाते, हम बोलने जाते हैं। कहाँ है शरणागति? शरणागति का अर्थ है आप मुझे दाहिने बाएँ, आप यहाँ जाने, राइट जाने बोले, बाएँ दिशा दिखाए, दाएँ दिशा दिखाए, बस उस हिसाब से, उस हिसाब से मैं चलूँगा। मैं कुछ नहीं जानता, मैं आपका दास हूँ, गुरु दास ए मोरो परिचय। बस गुरु निष्ठा रील की हड्डी है, भक्ति शरीर है और गुरु निष्ठा रील की हड्डी।
जी।
ये अगर सीधी हो जाए तो शरीर स्वस्थ है, पर यही अगर टूटी है, हाथ पैर काम करे फिर भी प्रयोग को नहीं कुछ। तो बस इसी इसी को।
जी Prabhu ji thank you so much Prabhu ji. आज लेक्चर के स्टार्ट में प्रभु जी बता रहे थे कि मैं कुछ जनों कुछ जनों को यहाँ से मैं जूम से हटा रहा हूँ because of उनका लिमिटेशन था हंड्रेड का ही। तो मैं भगवान से प्रार्थना कर रहा था, इतने दिनों बाद आपका एसोसिएशन मिला है तो मुझे ना हटाए प्लीज़। तो मैं, मुझे आपके हमेशा सुनने की इच्छा रहती है। प्रभु जी एक चीज़ और मुझे पूछना था, एक्चुअली ये मैं जजमेंटल हो जाता हूँ कभी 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 चीज़ों को, भक्तों को भी लेके, तो इसमें मैं जजमेंटल होने का जो आ, मेरा जो नेचर है, हो चुका है, तो इसको मैं अपने आप को कैसे हटाऊँ ताकि मैं एक सब सभी को सुन सकूँ अच्छे से और भक्त का एसोसिएशन ले सकूँ।
हम्म कुछ दोष बुद्धि नहीं डालना है किसी में। जो दोष दिख रहा है वो हमारे अंदर का दोष है, अंदर का कचरा बाहर दिखता है बस। कुछ दोष कहीं नहीं है, सब बरोबर है, सब ठीक है, सब कुछ ठीक है, सब सब अच्छे हैं, सब भक्ति कर रहे हैं, सब साधन भजन में लगे हैं। केवल मैं ही मूर्ख व्यक्ति हूँ, अपना समय बाहर प्रवृत्ति बाहर बही ही बाहर करके मैं देख रहा हूँ। ये ऐसा है जैसे कोई बच्चा पिता के गोद में बैठा है, पिता बच्चे को ऐसे आलिंगन किया है, पर बच्चा पिता की ओर देखे बिना बाहर देख रहा है। जैसे कि आप समझ रहे हैं, पिता बच्चे को गोद में बिठाए हैं और बच्चा बाहर की ओर देख रहा है और बोल रहा है देखो देखो वहाँ गाड़ी है। अरे गाड़ी छोड़ो, गाड़ी तुमसे प्रेम नहीं कर सकता। तुम जिनके गोद में बैठे हो वो व्यक्ति तुमसे प्रेम करता है, पर तुम अलग दिशा में देख रहे हो। बस दिशा बदलना है। बस ये हमेशा बोलते रहना है कि चश्मे का फर्क है। लाल चश्मा लगा देते हैं लेंस तो सब लाल लाल दिखता है, अब दोष का चश्मा चढ़ गया तो सब दोष दिखता है। कहीं दोष कुछ नहीं है। दोष प्रभु अगर दिखा भी रहे हैं, ये दिखा रहे हैं कि तुम में ये दोष है, ये निकालो। व्यक्ति अगर डायबिटीज है और वो कोई पदार्थ नहीं स्पर्श करता, फिर देखता है कोई व्यक्ति वो भी स्पर्श नहीं कर रहा, तो फट से पकड़ लेता है क्या तुम्हारे पास तुम्हें डायबिटीज है। जो व्यक्ति को डायबिटीज नहीं है वो देखने पर भी पता नहीं कर पाता कि वो इसलिए नहीं ले रहा है क्योंकि उसको डायबिटीज है, क्योंकि खुद को तो डायबिटीज है नहीं। तो जो लोभी है, कामी है, क्रोधी है, ईर्ष्यालु है, बस वो देखता है क्योंकि उसमें भी वही दोष है। शुद्ध वैष्णव कहीं दोष नहीं देखते, बस बोलते रहना है कि प्रभु इस दोष दृष्टि से मुझे उठाए ऊपर, मैं पतित हूँ। भक्तों को भी देखता हूँ तो ये गंदे चश्मे से देख रहा हूँ, प्रभु मैं बहुत पतित हूँ, बहुत अपराधी हूँ, प्रभु कृपया करके आप मुझे सदमार्ग में चलाएं। बस प्रार्थना करें और भजन में लगते रहें।
Thank you so much Prabhu ji, आपने बहुत अच्छा।
अगला अगला प्रश्न प्रभु जी हेम रूपा माता जी हैं, मैं उनको अनम्यूट कर रहा हूँ।
हरे कृष्णा प्रभु जी, आपके चरणों में कोटि कोटि दंडवत प्रणाम। प्रभु जी, हम सूरत में एक छोटा सा कांग्रेगेशन चला रहे हैं और गुरु गौरांग की प्रसन्नता के लिए प्रचार करने का प्रयास कर रहे हैं। और हमारे कांग्रेगेशन के प्राय सभी डिवोटीज आपके जो प्रवचन है उनको नियमित सुनते हैं और बहुत आपकी मतलब आपके शरणों में है वो लोग। और आज बहुत प्रसन्न है कि आपको साक्षात सुन रहे हैं। और मैं भी अपने आप को बहुत भाग्यशाली समझ रही हूँ। मुझे लग रहा है जैसे मेरा सपना सच हो रहा है, मैं आपसे डायरेक्ट बात कर रही हूँ आज। मुझे मौका मिल रहा है कि मैं आपसे प्रश्न पूछूँ। बहुत बहुत बड़ा धन्यवाद आपको कि आपने हरिनाम के ऊपर इतना सुंदर अमृत हमको पिलाया। मेरा प्रश्न ये है कि जब हम भगवान की अर्चा विग्रह की सेवा करते हैं तो थोड़ी सी एकाग्रता आती है, तो फिर हरिनाम में क्यों एकाग्रता नहीं होती?
अलग अलग जीव की अलग अलग प्रवृत्ति होती है माता जी कईयों को अर्चा विग्रह की ओर भगवान खींचते हैं, कईयों को हरिनाम की ओर खींचते हैं, कईयों को शास्त्रानुसार खींचते हैं, कईयों को धाम में निष्ठा देते हैं। हाँ तो इसमें कोई कई कई ऐसे हैं जिनको वैष्णव सेवा में इतनी रुचि है कि प्रसाद बनाना, वो दिन में वो उष्णता के समय भी, ग्रीष्म ऋतु में भी, गर्मी के मौसम में भी कई माताएँ हैं, इतनी निष्ठा है उनमें, बाप रे बाप, वो वैष्णव सेवा में दोपहर में भी खड़े रहते हैं उस धूप में, पसीने से लथपथ हैं, फिर भी दस दस बारह बारह घंटे वो खाना पकाते हैं। बस उनको यही भाव रहता है कि वैष्णवों को स्वादिष्ट प्रसाद मिले, उनको संतुष्टि मिले और भगवान इसमें प्रसन्न हो। तो अलग अलग भक्त स्वाभाविक देखा जाए भगवान की कृपा मानिए या पूर्व जन्म से सुसंस्कार देखिए तो अलग अलग लोग अलग अलग भगवान के साधन में अलग अलग अंग में वो स्वाभाविक नैसर्गिक उनको आकर्षण होता है। तो तो उसमें उसमें भिन्नता तो देखी जाती है। पर ये बात बोलने इस यहाँ उचित होगा कि सभी अंग पूर्ण हो जाते हैं जब हरिनाम जपे, और अगर कोई अंग कर रहे हैं पर उसमें हरिनाम ना जपा जाए तो वो अपूर्ण रहता है। तो अगर विग्रह सेवा भी कर रहे हैं पर उसमें अगर हरिनाम का उच्चारण नहीं हो रहा है तो विग्रह इतने संतुष्ट नहीं है। हमारे पत्रम पुष्पम फलम तोयम खाने नहीं आए हैं ठाकुर। पत्रम पुष्पम फलम तोयम तो बहुत अच्छी तरह से उनको गोलोक में मिलता है, पर गोलोक में क्या नहीं मिलता? हमारा भाव। यशोदा मैया का भाव मिलता है, राधारानी का भाव मिलता है, श्रीराम सुदाम वसुदाम किंकणी स्तोक कृष्ण सभी सखाओं का भाव मिलता है, पर आपका भाव प्रभु यही चख सकते हैं, वहाँ नहीं चख सकते। तो भाव से सेवा तब हो सकता है जब नाम उच्चारण हो। तो नाम सबसे महत्वपूर्ण अंग है।
कॉलेजेस में तो हम एंट्री पा सकते हैं, पर आईआईटी में एंट्री पाना थोड़ा मुश्किल होता है। तो नाम में रुचि पाना ये ये बहुत बहुत मुश्किल का काम है। कई बार प्रचार करने में रुचि पा लेते हैं, क्योंकि वहाँ थोड़ा थोड़ा अपना स्वार्थ भी होता है। जैसे थोड़ा मान सम्मान मिल जाता है, किसी को कोई पद मिल जाता है, किसी को पता नहीं प्रसिद्धि हो जाती है, बस वो हमें उसमें भी इच्छा होती है, मिथ्या अहंकार भी मिल जाता है सेवा में, तो बस थोड़ी रुचि हो गई। कीर्तन में भी कई बार रुचि हो जाती है कि अरे सब देखेंगे मुझे, माइक पे सुनेंगे, शाम का समय है, सब भरे हैं, दोपहर में कीर्तन नहीं करना है, कोई नहीं होगा सुनने वाला, शाम को जब भरा होगा मंदिर तब मुझे स्लॉट चाहिए ताकि सब मुझे देखे और प्रभु का नाम भी हो जाए, तो उसमें भी थोड़ा मिश्रण हो सकता है। विग्रह सेवा में भी कभी-कभी भौतिक बद्ध अवस्था में मिश्रण हो सकता है कि अगर मैं अच्छे से मैं माला गूंथू, सैटरडे को करूँ ताकि संडे को अर्पण हो जाए प्रभु को, तो संडे फीस्ट के समय जब मंदिर में सब आएँगे पूछेंगे वाह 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 ये हार इतना सुंदर बना है, किसने बनाया। यही अगर संडे को बनाकर मंडे को अर्पण हो जाए तो कोई देखने वाला व्यक्ति नहीं, तो मैं सैटरडे को ही बनाऊँगा या बनाऊँगी ताकि संडे को लोग देखें। प्रभु के लिए है, पर कई बार ऐसे होता है इच्छा कि किसने पकोड़े बनाया, वाह वाह बहुत अच्छा बनाया, सब्जी किसने बनाई, ये सब्जी तो बहुत बहुत बढ़िया बनाया, किसने बनाया, बोले हाँ हाँ ये माता जी ने बनाया, नहीं नहीं बस प्रभु ने ही बनाया, बस मैंने तो कुछ नहीं किया, मन में तो कह रहे वाह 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 बहुत अच्छा लगा। तो कई बार ऐसे साधन होते हैं जहाँ हमारा मिथ्या अहंकार का लक्ष्य भी जुड़ जाता है साधना में, पर नाम जप तो बस अकेले में करो, ना उसमें कोई सुर है, ना ताल है, ना कोई प्रसिद्धि है, ना कोई मान सम्मान है, बस ये आप है और प्रभु है। और मिथ्या अहंकार के लिए ये बहुत बड़ा प्रहार है, वज्रपात है, तो इसलिए बहुत मुश्किल है। परंतु यदि नाम के कोई आश्रित हो जाए, करते रहे करते रहे, बच्चे कि, बच्चा कितने बार गिरता है जमीन पर, फिर भी उसी जमीन को पकड़कर उठता है और फिर चलने लगता है, फिर दौड़ने लगता है। फिर एक अवस्था ऐसी आती है कि भूल जाता है कि मैं एक समय पे बचपन में मैं घिर जाता था। उसी प्रकार नाम के इस जमीन पर कई बार हम घिर जाते हैं, पर उसी नाम को धर के उठना है। नाम में रुचि नहीं है उसका यह अर्थ नहीं कि छोड़ दें, उसका यह अर्थ है अधिक नाम करते रहे तब जब तक प्रभु विवश होकर नाम में रुचि प्रदान ना करे। सभी अंगों को नाम के साथ मिला मिलाकर करते रहे तो फिर वो सफल हो जाएगा।
बहुत बहुत धन्यवाद प्रभु जी।
हरे कृष्ण।
हाँ, हरे कृष्ण प्रभु। अगला प्रश्न प्रभु जी विजय सिंह राठौड़ प्रभु जी हैं, मैं उनको अनम्यूट कर रहा हूँ। हरे कृष्णा, आप पूछ प्रश्न पूछ सकते हैं माता जी।
हरे जी, मैं पद्माक्षी गौरांग देवीदासी जोधपुर से। प्रभु जी Harinaam Ka Ashraya तो ले रखा मन मन में शुद्धता नहीं आती है। मन ऐसे बहुत मलिन ऐसे लगता है बहुत मलिन है अंदर से पत्थर के जैसे कठोर।
हम्म।
मन में शुद्धता कैसे आएगी प्रभु जी?
बस हरिनाम ने तो अपना जादू दिखा दिया। पहले भी हमारा मन बहुत मलिन था, पर हमें तो लग रहा था मलिन नहीं है। हरिनाम करते करते तो हरिनाम ने अब दर्पण दिखा दिया कि देखो अंदर बाहर देखने के बजाय अब जीव जीव अंतर्मुख होने लगता है कि देखो कितनी गंदगी भरी है। इसका अर्थ यही है कि नाम ने अपना प्रभाव चालू कर दिया। और नाम जितना प्रभाव करता है उतना व्यक्ति को ये अनुभव होता है कि मुझसे पतित कोई है नहीं, बहुत मलिनता है। ये बहुत अच्छी बात है। तो दैन्य भाव नाम के उच्चारण से ही प्रारंभ होता है। पहले तो इतना कचरा कचरा भरा रहता है, हम बाहर देखते रहते हैं, ये व्यक्ति ने ऐसे किया, ये व्यक्ति ने ऐसे किया, पर नाम उच्चारण करने चालू हो जाओ तो लगता है देखो अब मेरा मन नहीं लग रहा है, नाम कर रहा हूँ पर देखो केवल कपटी जीवन जी रहा हूँ, लोगों को लग रहा है कि मैं बहुत महान हूँ पर इतना नीच हूँ मैं, अंदर काम क्रोध के वेग मुझे सता रहे हैं। ये सब भाषा कैसे उत्पन्न हो रहा है, ये कैसे, ये कहाँ से निकल रहे हैं ये सब वाणी, ये सोच विचार कहाँ से निकल रहा है, ये नाम की असीम कृपा है। तो बस करते रहना है, दैन्य भाव रखना है। कितना शुद्धिकरण कब कराना है, कितनी रुचि देनी है, ये सब ठाकुर के हाथ दे दें। माम अनुस्मर युद्ध च तस्मात् सर्वेषु कालेषु माम अनुस्मर युद्ध च। भगवान कृष्णचंद्र ने कहा अर्जुन से, तुम केवल मेरा स्मरण करते करते युद्ध करो, रथ चलाना और दूसरों को मार गिराने का काम मुझ पर छोड़ दो। तो हमारा काम है कि दुनिया के काम करते रहना है, भागना नहीं कहीं छोड़कर, और सतत प्रभु का चिंतन करते करते नाम उच्चारण करते रहना। अब उसमें भाव हो या कुभाव हो या आलस आए या गुस्सा आए या विकार सताए या संस्कार हमें कुसंस्कार सताए या मन ना लगे या जो भी क्यों ना हो, जो भी दिखे, बस इसको सहना है, प्रभु के ओर इसको अर्पण करते रहना है। प्रभु देखो ये वेग अंदर आ रहे हैं, प्रभु देखो ये वेग आ रहे हैं। इसके साथ साथ देखो प्रभु वो माता जी में इतना अच्छा गुण है, देखो वो प्रभु जी कितने सरल स्वभाव के हैं, देखो वो प्रभु जी कैसे नामनिष्ठ हैं, ये प्रभु जी देखिए कैसे इतना काम करते हैं, दो बच्चों को संभालते हैं, फिर भी कैसे मंगल आरती के लिए उठते हैं, आहो हो आहो भाग्य है इनका, अरे देखो ये धन्य है इनका जीवन। ऐसे दूसरों की स्तुति में और अंदर ही अंदर अपने मलिनता का एक, एक अर्प, ये अर्पण करते रहना है, प्रभु को अर्पित करते रहना है। ऐसा नहीं कि दूसरों को बोलते रहे कि मैं बहुत पापी हूं, मैं बहुत कनिष्ठ हूं। इस, ये एक मिथ्या अहंकार का एक, एक प्रदर्शन है। क्यों? जोर जोर से बाहर कहेंगे तो लोग कहेंगे नहीं नहीं प्रभु जी आप तो बहुत महान हो, बस ये सुनने के लिए हम कहेंगे नहीं नहीं मैं तो बहुत अधम हूं ना। इसको सोचना है, बोलना नहीं है। अंदर ही अंदर घुटना है और जलना है और बोलना, अंदर ही अंदर प्रभु के पास रखना है कि मैं बहुत पापी हूँ, और बाहर बोले तो दूसरों के सद्गुण देखे। अब ये कैसे शुद्ध होगा? बात ये है कि जितना शुद्ध हो रहा है उतना हमें लगेगा कि हम पापी हैं, तो कभी शुद्ध होंगे ही नहीं। <laughs> यही है पथ हमारा। प्रभु प्रभु हमारे अंतकरण को शुद्ध कराएँगे, हम प्रभु को नहीं छोड़ेंगे। प्रभु हमें मार गिराए, हमें लात मारे, तमाचा मारे, हमें भूल जाए, हम बस चरण, कीचड़ की तरह चरण में धरे रहे, उनको छोड़े नहीं। प्रभु हमें छोड़े सही, हम उन्हें छोड़े नहीं, उनके नाम को नहीं छोड़े। बस हमें ये सिर्फ़ ये ध्यान देना है। कुछ भी मन लगे ना लगे, बाहर अनुकूल प्रतिकूल, किसी का जन्म, किसी की मृत्यु, रविवार हो या शनिवार, बस नाम चल रहा है, नाम चल रहा है। प्रभु नाम चलने दो, नाम चलने दो। मम जन्मनि जन्मनि ईश्वरे भवतात् भक्ति रही तो की बाहर उठे लहर या घिरे, बाहर चाहे जो हो, सुख हो या दुख हो, प्रभु जन्म जन्मांतर आपका नाम मेरे अंतकरण में चलते रहे। बस यही प्रार्थना, इससे बढ़कर कोई सुख है ही नहीं।
धन्यवाद प्रभु।
हरे कृष्णा प्रभु जी, बहुत सुंदर एक्सप्लेनेशन दिया प्रभु जी। अगला प्रश्न जो है श्री श्रीनिवास प्रसाद प्रभु हैं उनकी तरफ से। यस प्रभु जी।
हरे कृष्णा, दंडवत प्रणाम प्रभु जी। मेरे पास I am falling short of words Prabhu ji for expressing my gratitude at your holy feet. I am so fond of hearing your all lectures. Yesterday also uh, till 1 uh, a.m. in the in night I was hearing your lecture on Gaur Kishore Das Babaji Maharaj. It was so heart touching. Actually, every lecture of yours touches my heart. I am not able to express my through my words, broken words. मेरा प्रभु जी जो क्वेश्चन है वो ये था कि मतलब हम अपने प्रयास से तो मुझे कोई संभावना नजर नहीं आती कि हम लोग नाम के प्रति हमारा प्रेम जागृत हो। तो जैसे आप बार बार बीच में लेक्चर में भी बता रहे थे, आंसर्स में भी बता रहे थे कि एक नामनिष्ठ वैष्णव का अगर मतलब शेल्टर मिल जाए तो ऐसे नामनिष्ठ वैष्णव का शेल्टर मतलब हमारे को अगर कैसे प्राप्त थोड़ा सा।
केवल नाम देगा। नाम करते करते रोना है कि प्रभु ऐसे कोई भक्त का संग दे दो जो आपके प्रति मेरे भाव को पुष्ट करे। प्रभु जो भी कुसंग है इसको आप मुझे उससे निकाल दो बाहर। प्रभु ऐसे भक्त, ऐसे शुद्ध वैष्णव का चरण मुझे दे दो, मैं अपने आप को देने को पूर्ण रूप से तैयार हूँ। आप अपने शुद्ध वैष्णव को मुझे दे दो, मैं अपराध नहीं करूँगा, उनके प्रति दोष बुद्धि नहीं दूँगा, उनके साथ मैं छल नहीं करूँगा, मजाक करके अति परिचय के कारण अवज्ञा नहीं करूँगा। प्रभु आप कृपया करके अपने ऐसे सेनापति भक्त को मेरे मेरे जीवन में आप स्थान दे, मैं पूर्ण रूप से मैं न्योछावर हो जाऊँगा उनके चरण में। प्रभु नाम आप कराए, आप कराए, ऐसे हम तो ढूंढ नहीं सकते। श्रीला गौर गोविंद महाराज कहते हैं कि सोया हुआ व्यक्ति जगे हुए व्यक्ति को कैसे पहचान सकता है, पर सोए हुए व्यक्ति को जगे हुए व्यक्ति पहचान सकते। देखो ये सोया है। तो नाम हम, हम नाम कभी हमें छल नहीं करेंगे। इस जगत में लोग हमारे साथ छल करेंगे। कई बार भक्त के कपड़े में भी हम देखते हैं छल हो सकता है। चौथे स्कंद भागवत में श्रीला प्रभुपाद जी कहते हैं पृथु महाराज की कथा में, ये अश्वजीत के के संदर्भ में प्रभुपाद कहते हैं कि कलयुग में कई बार ऐसे होते हैं कि दुष्ट दानव भी भक्त के रूप में आते हैं। जैसे कि हमने देखा पूतना मैया बनकर आई और रावण ऋषि बनकर आए। तो कई बार ऐसे हो सकता है कि हम फंस जाएँगे कहीं कोई संग में। हम्म, छल कलयुग का अर्थ है कि कपट। हम्म, वाद विवाद और कपट तो यहाँ प्रधान लक्षण है। तो केवल नाम नाम कभी छल नहीं करेगा, नाम कपटी नहीं है, नाम हमें कभी छलित नहीं करेगा। तो हरे कृष्ण नाम अधिक संख्या में करते रहे और प्रभुपाद जी की किताबों को पढ़ते पढ़ते भीख मांगते रहे, प्रभुपाद जी देंगे। एक भक्त, मैं एक भक्त की सत्य घटना मैं आपको बताता हूँ। मैं शहर का नाम नहीं लूँगा, फिर सब समझ जाएँगे कौन भक्त है। बहुत अच्छे भक्त, बहुत अच्छे भक्त, मतलब इतने सरल, सरलता ही वैष्णवता की प्रतिमा मूर्ति है। ये प्रभु जी आकर प्रभुपाद जी के हर मंदिर में जो प्रभुपाद जी के श्री विग्रह हैं, तो ये शहर के जो भी शहर का मैं कह रहा हूँ ये कथा, सत्य कथा, वो शहर के जो ISKCON मंदिर के प्रभुपाद जी के विग्रह के चरण में बैठकर रोते थे कि प्रभुपाद जी मैं बोलना भी नहीं जानता, पर आपने मेरे जीवन को आपने धन्य बनाया, आपके इस प्रचार आंदोलन में मैं भी कुछ करना चाहता हूँ, आप मुझे कुछ सेवा दीजिए, पर मैं कोई, मैं नहीं गा सकता हूँ, मैं कोई कीर्तनकार नहीं हूँ, मुझे पूजा की विधि नहीं आती, मैं कोई मंत्र वंत्र बोलने वाला पंडित नहीं हूँ, मुझे कोई श्लोक बोलने वाला मैं कोई, मैं प्रचारक नहीं हूँ, मुझे फंड रेजिंग नहीं आता, मैं कुछ भी नहीं जानता, मैं गृहस्थ हूँ, मेरे दो तीन बच्चे हैं, हाँ, मैं कैसे करूँ, मैं नहीं जानता। प्रभुपाद जी आप मेरी रक्षा करें, आप मुझे सेवा में लगाए। प्रभु आप विश्वास नहीं करेंगे, नौ महीने वो रोए, हर रविवार आकर प्रभुपाद जी के, और ऐसा नहीं कि ऐसे बस आँसू बाहर हैं और सब कपटी आँसू हैं, कोई भाव नहीं है, ऐसे बस नाटक कर रहे हैं, ऐसा नहीं। इतना भाव उबड़ रहा था उनके हृदय में, ऐसे विस्फोट हो रहा था अंदर से कि मैं कुछ सेवा नहीं कर पा रहा हूँ इस आंदोलन के लिए। प्रभुपाद जी ने तो मुझे नरक से उठाया बाहर, उनके लिए मैं कुछ कर नहीं पा रहा हूँ, मुझे आप मुझे बचाएँ प्रभुपाद जी, मुझे कोई सेवा दे, कोई सेवा दे, कोई सेवा दे। आप विश्वास नहीं करेंगे प्रभु, छह से नौ महीने के बाद ये प्रभु जी के जीवन में अकस्मात ऐसी सेवा निकली जो कोई भक्त ज्यादा करते नहीं। वो कौन से? जेल में जाकर प्रीचिंग करते हैं, वो कारागृह में जाकर प्रीचिंग करते हैं, जेल में जाकर प्रभुपाद जी की किताबों के आधार पर वो कथा बोलते हैं। और आप विश्वास नहीं करेंगे, कई कई भक्त उस जेल से निकलकर दीक्षा लिए हैं हमारे संस्था में। अभी सोचिए, किसने कहा इन व्यक्ति को जाकर जेल में प्रचार करे? हम सब कहते हैं कि ये जगत ही जेल है, पर इन व्यक्ति ने इस जेल के अंदर एक जेल पाया और उस जेल में जाकर सोचा, ये व्यक्ति क्यों गए जेल में? क्योंकि यदि इनको भक्ति के सूत्र पहले दिए होते तो शायद ये पाप नहीं करते। अब इनको यहाँ से बाहर करने के बजाय मैं इनको इस जगत के कारागृह से पार करने का प्रयास करता हूँ। उन्होंने वहाँ जाकर कीर्तन किया। कोई कथाकार या कीर्तनकार नहीं है ये, पर करताल उठाए और प्रभुपाद जी का नाम ले लेते कीर्तन किया। और वहाँ प्रचार करने वाला कोई व्यक्ति नहीं। और जेल की एक अच्छी बात यह है कि आपको कोई एडवर्टाइजमेंट करने की आवश्यकता नहीं, वहाँ एकत्रित होने वाले लोग अवश्य हैं क्योंकि सब वहीं रहते हैं और ना जेल छोड़कर भाग सकते हैं, तो उनको बैठकर सुनना ही पड़ेगा। सुन सुनकर सुन सुनकर सुन सुनकर कीर्तन सुनकर उनकी, उनके सरल भाव की कथा सुनकर, उनके प्रभुपाद जी के पुस्तक जो वितरण उन्होंने किया वो लेकर प्रसाद पाकर हर रविवार रुकते थे कि ये वैष्णव आएँगे, अब हमसे मिलने आएँगे, हमारे फिर कंठी धारण करे, तिलक धारण करे। इतने सद आचार, सद वैष्णव बन गए। वो वो जेलर कहने लगे कि इनको अंदर रखने से अब हमें बुरा लग रहा है कि सुबह उठकर चार बजे जपते हैं बेचारे, अपने परिवार से मिले नहीं, फिर भी इतने आनंद में हैं और अपने आप से पढ़ लेते हैं, एक दूसरे से बैठकर पुस्तक पढ़ते हैं, फिर चर्चा करते रहते हैं, कोई गीत गाते रहते हैं। हमें बुरा लगता है कि इनको अंदर फंसा के रखे हैं। वो लेटर लिखकर फ्री कर दिया उनको, बाहर आकर दीक्षा लिए ये भक्त। तो मैं यही कह रहा हूँ कि जहाँ सरलता हो और अंदर से दावग्नि लगी हो, भूख लगी हो, ऐसा व्यक्ति तो अन्न ढूंढ कर ही निकलता है। प्रॉब्लम ये है कि हमें भूख नहीं है, प्यास नहीं है। जो व्यक्ति को भूख लगी हो ना, उसको आप खिचड़ी भी क्यों ना दो, वो छप्पन भोग की तरह खिचड़ी को खाएगा, पाएगा, सेवन करेगा। और जिस व्यक्ति को भूख नहीं है, प्यास नहीं है, आप उसके सामने छप्पन भोग भी रखो तो उसको आप उस वो व्यक्ति उसको खिचड़ी की तरह खाकर निकल जाएगा। तो मेन बात है कि भगवान हमें देने के लिए तैयार हैं। क्या हमें इतनी भूख अंदर ऐसी आग लगी है कि मुझे चाहिए, इनके अलावा मैं नहीं जी सकता। पाषाणे कुठिबू माता अनले पशिबो, गौरांग गुणेर निधि कोथा गेले पाबो, शेषब संगीर संगे जे कोई विलास, प्रार्थना करो ये सदा नरोत्तम दास, से संग न पाइया कंदे नरोत्तम दास। नरोत्तम दास रो रहे हैं कि मुझे इन सब का संग नहीं मिला, श्रीमन महाप्रभु कैसे चले गए इतने जल्दी, रूप सनातन कैसे चले गए इतने जल्दी। शायद उनको पता चला होगा कि नरोत्तम जन्म ले रहा है, इसलिए सबने पहले ही लीला खत्म करके चले गए। मुझे कोई मेरा उद्धार करने के लिए कोई रुका नहीं इस भूतल पर, क्यों मैं इतना पापी हूँ? क्या आग में प्रवेश करने से महाप्रभु मिलेंगे या सिर फोड़ने पर महाप्रभु मिलेंगे? कैसे मिलेंगे महाप्रभु? इसका अर्थ नहीं कि आग में प्रवेश करना है भक्त को या सिर फोड़ना है, ये दूसरा विपरीत अर्थ होगा। पर अंदर एक जलन और प्रभु को पुकारे, नाम पुकारते रहे। विश्वास मानो कि एक ऐसे नामनिष्ठ भक्त आपके घर में आकर आपके दरवाजे को खटखटाएँगे, बोलेंगे प्रभु ने योजना बनाई कि आपके जीवन में मैं आ सकूँ। बस यही है, अंदर भूख जागृत करे। भगवान हमारा उद्धार करने के लिए जितनी भूख हमें नहीं है ना, उससे करोड़ों गुना अधिक भूख साधु संतों और भगवान में है कि कैसे इस जीव को मैं तरू, कैसे इस जीव को इस कचरे से उठाऊं। हम तो जानते नहीं कि हम कचरे में, हम कचरे में भी वहाँ कोई कुछ खाने का पदार्थ ढूंढ रहे हैं और प्रभु सोच रहे हैं तुम्हारे पिता यहाँ खरबपति हैं, तुम कचरे में क्या ढूंढ रहे हो, उठ जाओ उठ जाओ। हम तो ऊपर देखने के लिए समय हो तो तब ऊपर देखेंगे, हम तो कचरे में ही मग्न हैं। एक बार भूख लग जाए कि कोई मुझे सहायता करो, मुझे निकालो, बस हजार लोग आ जाएँगे उठाने। तो बस यही।
Thank you so much Prabhu ji. <clears throat> मुझे याद आ रहा है जब हम एक बार वृंदावन नर्तकी माता जी को ड्रॉप करने गए थे और हम लोग वापस जा रहे थे, तो फिर आपका वेट कर रहे थे हम, आप उस टाइम वृंदावन आ रहे थे और आपने कहा कि कोई बात नहीं, अगर आपके पास कोई वस्त्र नहीं है, कुछ नहीं है, तो आप इन्हीं वस्त्रों में सवेरे मंगल आरती अटेंड करके जाओ।
हम्म।
तो मुझे याद आ रहा है हम लोग इतना आपसे मतलब हमारे को प्रेम हो चुका है कि मैं बता नहीं सकता आपको। आपका जो व्यवहार है, आपका जो प्रीचिंग है, it is directly touching our hearts and we are we are मतलब in love with you. I can इतना आपसे प्रेम है।
आप कोई फैक्ट्री का पानी, गंदा पानी लेकर आप यमुना में फेंक दें, तो मैं यही कहूँगा उदाहरण से, गंदा पानी जो होता है, कचरे का पानी जो होता है, उसका कोई आचमन नहीं करता, पर उसी गंदा पानी अगर गलती से मिल जाए यमुना में, वो उस वो यमुना हो जाता है और वहीं से लोग आचमन करते हैं। तो उस प्रकार हम सब कचरे हैं, हम में कोई योग्यता नहीं है, पर हमारे गुरुजन यमुना है, उनसे संपर्क जुड़ जाता है तो फिर लोग कहते हैं कि अच्छा लगा। ये कचरे का महत्व नहीं है, यमुना से जुड़ने का महत्व है। Hare Krishna,
Thank you so much Prabhu ji, thank you so much. I I I fall short of words again and again. Thank you so much.
Hare Krishna Prabhu ji. अगला प्रश्न जो है कृपा करुणा माता जी हैं उनके द्वारा। यस माता जी।
हरे कृष्णा प्रभु जी, दंडवत प्रणाम।
हरे कृष्ण।
प्रभु जी मेरा क्वेश्चन ये है कि जैसे हम चैंटिंग करते हैं, सोलह माला जप करते हैं, तो उसके बाद हमें लगता है कि हमारी माला हो गई, बस अब अब हमें घर का सब काम करना। तो ये नाम में जैसे हमारी रुचि अभी नहीं है, तो जैसे आपने बताया अपने लेक्चर में कि नाम में हमें चौबीस घंटे काम करते समय कैसे भी हमें नाम लेते रहना चाहिए, तो ये मैं मैं कैसे कर सकती हूँ, मतलब मुझमें ये कैसे गुण आएगा कि जो मैं खा रही हूँ, सो रही हूँ, कुछ भी कर रही हूँ तो वो है।
नियम बनाना है कि समय व्यर्थ ना जाए, कोई पद चलता रहे, अर्थात कोई वैष्णव गीत चलते रहे, कोई हरि नाम का मेलोडी चलता रहे, कोई कथा सुनते रहे, कोई भगवत गीता का उच्चारण हो रहा है, कोई भक्तों का संग हो रहा है, ऐसे एक क्षण ना हो कि प्रभु की विस्मृति हो जाए। तो पहला स्तर है कि हर क्षण कैसे भी करके मैं कृष्ण भावना भावित हूँ। चाहे वो कथा चलती रहे या कोई कथा ग्रंथ पढ़ते रहे, भक्तों का संग करते रहे, विग्रह की सेवा करते रहे, धाम का कोई विचार करते रहे, क्या कोई कीर्तन चलते रहे, क्या कोई वैष्णव गीत चलते रहे, बस तुलसी की सेवा चलती रहे, एकादशी का महत्व जो भी हो, हर क्षण ऐसे हो कि प्रति क्षण नाम ठीक है अवश्य है, पर कुछ भी कैसे भी करके जो भी अंग पकड़कर अगर हम भगवत स्मृति हो सके तो उसको धरना चाहिए और विस्मृति ना हो। ये पहला कदम। और फिर जब वो रंग चढ़ता है, वो वो एक एक अंग, वो भक्तों के संग से जब वो रंग चढ़ने लगा तो अंग अंग से केवल नाम स्फुरित होने लगता। बस नाम, हर समय नाम, कि विग्रह सेवा करते समय भी अंदर नाम चले, फिर ठाकुर की सेवा करते समय, तुलसी की सेवा करते करते नाम चले। माला हाथ उठाना है, ये ऐसे, ये नहीं कह रहा हूँ मैं। आप उठा सकते हैं तो बहुत अच्छी बात है। सोलह माला तो मिनिमम करना है हमें। हर दीक्षा में हम ये नहीं कहते कि हम सोलह माला करेंगे, हम कहते हैं कम से कम सोलह माला करेंगे। मुझे याद है कि एक दीक्षा समारोह में मीरा रोड मंदिर में परम पूज्य पाठशाला गोपाल कृष्ण गोस्वामी महाराज दीक्षा दे रहे थे और एक, एक, एक व्यक्ति ने कहा, महाराज जी मैं सोलह माला रोज करूँगा। महाराज जी बोले बस? <laughs> बोले नहीं, कम से कम सोलह बोलो। तो उन्होंने कहा कम से कम सोलह। फिर महाराज जी ने अनाउंस किया कि सबको यही कहने का, कम से कम सोलह, ये प्रभुपाद जी का स्टैंडर्ड है। तो बस यही कि एक कई बार हमें काम ज्यादा होता है तो माला उठा नहीं सकते, पर वो ओट से या जिह्वा से चलती रहे। कौन रोक सकता है? यहाँ की घंटी बजाने से कौन रोक सकता है? या कभी कभी हम कहीं बस में बैठे हैं, माला नहीं है तो हाथ में देखिए हिस्सा बना दिए हैं भगवान, विभाजन करके रख दिए हैं, तो यही गिनती कर ले। जैसे चाहो, बस जो करना है करो, जो भी सीढ़ी चढ़ना है चढ़ो, पर नाम चलते रहे। और जब माला उठा सकते तो अच्छी बात है, ना उठा सके तो जीभा चलती रहे, वो भी कठिन है तो लोग हैं आसपास बहुत, होठ भी हिला नहीं सकते तो अंदर जीभा हिलाते रहे, वो भी कठिन है। किसी से बात करना हो, लोग आकर बात कर रहे हैं तो और एक साधन है। कोई अगर बहुत आकर बात कर रहा है आपसे और आपको चिढ़ मच रही है, आप सोच रहे हैं कि कब बंद करेंगे ताकि नाम चलते रहे, तो बहुत अच्छी बात है। उन, वो बोलते रहेंगे बोलते रहेंगे तो आप उनके मुख पर नाम लिखते रहे आँखों से। आप देख रहे हैं उनको, आप उनको देख रहे हैं, वो बोलते रहे और आप उनके मुख में आँखों से अक्षर लिखें, जैसे राम नाम लिखा हो, र आ म। ऐसा नहीं कि आप पेंसिल ले और उनके मुख में लिखे, ऐसा नहीं कह रहा हूँ मैं, पर आँखों से, आँखों से वो देख रहे हैं, अच्छा अच्छा वो बोल रहे हैं और आप बीच में सिर्फ हाँ ठीक बहुत सुंदर ऐसे कर रहे हैं, और फिर वो बड़ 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 कर रहे हैं, आप बस उनके नेत्रों में राम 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 लिख रहे हैं, उनके मतलब मुख में आप देखते देखते उनके मुख को आपने ब्लैक बोर्ड बना दिया, व्हाइट बोर्ड बना दिया और आप नाम लिख रहे हैं उसमें, तो वो बोल रहे हैं आपसे और आपका नाम स्मरण चल रहा है यहाँ। तो बस नाम नहीं छोड़ना है बस।
Thank you so much Prabhu ji, आपका धन्यवाद।
हरे कृष्णा प्रभु जी।
हरे
आ, अगला अगला आ, प्रश्न है प्रभु जी राकेश प्रभु जी के द्वारा जो हैदराबाद से हैं प्रभु जी। जस्ट अ मिनट प्रभु जी मैं अनम्यूट कर रहा हूँ। हाँ राकेश प्रभु जी पूछिए।
हरे कृष्णा प्रभु जी दंडवत प्रणाम आपके चरणों में कोटि कोटि प्रणाम प्रभु जी।
हरे कृष्ण।
Prabhu ji first of all आपका जो संस्कृत है ना प्रभु जी इतना हार्ट को टच करता बहुत अच्छा लगता प्रभु जी। और मेरा जो प्रश्न है प्रभु जी अभी हम लोग इतना सुनते प्रभु जी भक्ति दीक्षा क्लासेस अटेंड करते सब करते संडे तक सब अच्छा। फिर मंडे ट्यूसडे जैसा जैसा होते रहता बैटरी डिस्चार्ज होते रहता। फिर भौतिक दो उसमें चले आते फिर सब चला पूरा नेगेटिव हो जाता। फिर से फिर संडे आता फिर संडे आता फिर पॉजिटिव आता। इस जैसा कि मेरे गुरु महाराज है his Gopal Krishna Goswami Maharaj ji उनका उत्साह इतना देख के हमको वो प्रेरित हमारे अंदर क्यों नहीं आता? जैसा दुनिया के कौन से भी कोने में रहने दो सुबह मंगल आरती को गुरु महाराज जी अटेंड होते। वो अंदर हमारे अंदर वो प्रेरणा क्यों नहीं आती? क्यों गुरु महाराज के हमको ऐसा क्यों ना हम मंगल आरती अटेंड करते फिर दस दिन करते प्रभु जी फिर एक ना एक दिन मिस दो तीन चार दिन मिस हो जाता। तो कृपा करके प्लीज़ बताइए प्रभु जी वो हमारे अंदर वो चेतना कब आएँगी?
बस जब ये प्रश्न पूछ लेंगे तब आने चालू हो गया कि क्यों नहीं आ रहा।
अरे यस।
बस ये भूख लगे। पहले ये लोभ लग जाए कि क्यों नहीं आ रहा है, मुझमें ये क्यों नहीं आ रहा है। बस ये पहला कदम है, ये प्रभु की कृपा है। कई बार होता है कि ये हम में होती है ये प्रवृत्ति, पर हम देख नहीं पाते हैं कि हम, हमें निष्ठा नहीं है। पर प्रभु की कृपा होती है तो देख पाते, देखो गुरुजन कैसे हैं, भजन में शील हैं, क्यों मुझमें ये गुण नहीं आता। तो ये एक प्रारंभिक दशा है, ये प्रभु की कृपा है कि हम देख पा रहे हैं। और सद और सिद्ध और बद्ध में यही फ़र्क है। सिद्ध प्रभु को कभी भूलते नहीं और बद्ध बहुत प्रयास करने पर भी प्रभु को भूल लेते हैं। तो पहली बात तो ये। दूसरी बात, जो गुरुजन जिस महानुभाव के हम पद आश्रित हैं, उनके सदवचनों को सुनते रहें ताकि वो धारा हमारे हृदय में बहे। क्यों रविवार तक रुके हम बैटरी चार्ज करने के लिए? क्यों ना प्रतिदिन रविवार बनाए? रविवार के बाद का जो सोमवार आता है उसको भी रविवार बनाए, फिर उसके बाद का मंगलवार को भी रविवार बनाए, उसके बाद का बुधवार भी रविवार बनाए। क्यों हम एकादशी तक रुके जब रोज एकादशी हो सके? क्यों हर दिन, क्यों नहीं, क्यों हम कार्तिक मास तक रुके जब हर मास कार्तिक हो सके? तो बस हमें ऐसा नहीं कि बस रविवार के लिए रुकना है या एकादशी के लिए रुकना है या कार्तिक मास के लिए रुकना है। प्रतिक्षण हमारे लिए एकादशी है, प्रतिक्षण हमारे लिए उत्सव है, प्रतिक्षण हमारे लिए जन्माष्टमी है। तो उसी उत्साह से रोज चलते रहे। नाम जप गुरु की वाणी, एकादशी का व्रत, तुलसी की सेवा और वैष्णव अपराध से दूर। ये पाँच चीज़ पालन करेंगे भागवत श्रवण के साथ साथ तो सब फलीभूत होता है, पर समय लगता है। इसलिए उत्साहात निश्चयात धैर्य, थोड़ा धैर्य रखें, समय के साथ फल भी फलीभूत होने के लिए समय लगता है। प्रभुपाद जी कहते हैं बच्चा भी, सुंदर बच्चा भी इस जगत में जन्म लेने के लिए कम से कम नौ महीने माँ के गर्भ में रहता है। तो सबके लिए हमें हम हमें हताश नहीं होना चाहिए, प्रयत्नशील रहना चाहिए, पर धैर्य भी रखना चाहिए। तो ये पाँच चीज़, ये पंचांग पकड़ के रखे कि तुलसी की सेवा हो, एकादशी की निष्ठा बनी रहे, सतत नाम उच्चारण हो, गुरु की वाणी चलती रहे, वैष्णव की सेवा चलती रहे, बिना दोष बुद्धि, बिना अपराध के, और भागवत का श्रवण पठन चलता रहे, हो जाएगा।
Thank you, धन्यवाद Prabhu ji, thank you.
Hare Krishna Hare Krishna
Hare Krishna.
Hare Krishna Prabhu ji. अ, अगला प्रश्न प्रभु जी स्वाति माता जी के द्वारा है, मैं उनको अनम्यूट कर रहा हूँ। यस माता जी, आप पूछ सकते हैं।
Hare Krishna Prabhu ji, please accept my humble obeisance. आपको कोटि कोटि नमन।
Hare Krishna.
अ, प्रभु जी सच में ये कृष्णा की मर्सी है और मैं बहुत फॉर्चुनेट महसूस कर रही हूँ कि मैं ISKCON से जुड़ी हुई हूँ और ISKCON में इतने सीनियर डिवोटीज हैं, एडवांस डिवोटी हैं, उनका एसोसिएशन मुझे मिल रहा है। पर फिर भी मैं अपने आप को इतना तुच्छ समझती हूँ या मेरी बुद्धि इतनी कुटिल है, इतना अच्छा एसोसिएशन मिलके भी कुछ उससे सीख नहीं रही है, उसका एसोसिएशन नहीं ले पा रही है। प्रभु जी मेरे दो क्वेश्चन हैं जो मेरी तुच्छ बुद्धि में उठे हैं, बाकी आपने बहुत अच्छा समझाया है, उसके बाद भी मेरे को कुछ समझ नहीं आया तो मुझे लगा पूछना चाहिए। प्रभु जी पहला क्वेश्चन तो मेरा यही है, जैसे आपने हरि नाम की ग्लोरीज करी है तो आपने आ, कई बार ऐसा बोला कि हरि नाम जो है हरि से भी बढ़कर है, क्योंकि उसके लिए हमें ज्यादा प्रयास नहीं करना पड़ता। हरि नाम जब हम लेते हैं तो हरि खुद आ जाते हैं। तो फिर प्रभु जी हमारा जब हम हरि नाम लेते हैं तो हमारा उद्देश्य ये क्यों होता है कि हमें गोलोक वृंदावन धाम जाना है? क्यों नहीं हम उस हरि नाम में ही इतना टेस्ट पाते हैं कि हम यहाँ पे हैं तो यहीं पे हमें ऐसा लगे कि यही गोलोक वृंदावन धाम है। मतलब या तो हरि नाम की महिमा हरि से बढ़कर है, मतलब इसको हम कैसे लें, हमारा हरि नाम जपते टाइम उद्देश्य क्या होना चाहिए? सेकंड क्वेश्चन प्रभु जी मेरा ये है, जैसे आपने बताया कि हमारे जीवा जैसे घंटी होती है हर टाइम बजती रहती है, नीचे से हिलती रहती है, ऐसे हमारी जीवा हर टाइम हरि नाम लेती रहे चाहे हम किसी भी कार्य में लगे हों। तो क्या अगर ये हरि नाम लेते टाइम हमारे मन में गिल्ट आता रहता है हर टाइम कि मेरी चैंटिंग अच्छे से नहीं हो रही, मेरी साधना अच्छे से नहीं हो रही, मैं कितनी फंसी पड़ी हूँ, मैं नहीं कर पा रही, तो क्या ये हरि नाम लेना है? मेरे ये दो क्वेश्चन है Prabhu ji. Thank you so much.
अब एक एक करके लेंगे इसको, क्योंकि मेरे कली मथी में मैं सब कुछ ठीक से पकड़ नहीं पाया या पकड़ नहीं पा पाऊँगा। तो आपका दूसरा प्रश्न तो मुझे आ, मैं बाद में लूँगा। पहला प्रश्न ये आपका था कि आ, <clears throat> हम चैंटिंग करते समय ये क्यों सोचें कि गोलोक जाना है? क्यों ना यहीं हमें गोलोक का आनंद मिले, क्योंकि नाम से बढ़कर नाम नामी से बढ़कर नाम है। तो नाम रटने रटते यहाँ क्यों हमें मधुर आस्वादन, रस आस्वादन नहीं हो पा रहा? हम गोलोक ये साध्य क्यों रखें? वैसे हमारा स्तर बहुत नीचा है अब। जब ऊँचा स्वर, जब ऊँचा स्तर हो जाता है तो अपने आप निस्वार्थ भाव आ जाता। जैसे बच्चा हो, बच्चे को पढ़ने में इच्छा नहीं होती। माँ बोलती है, तू बच्चा, तू पढ़ाई करेगा तो फिर मैं, तू तू अव्वल नंबर लाएगा तो मैं तुझे एक नई बैट ले दूँगी, मैं तुझे एक बॉल खरीद के दूँगी, या तुझे एक नई गेम पक्का मैं, मम्मा तुम खरीद के दोगी? हाँ हाँ बच्चा, मैं तुम्हें, मैं शपथ देती हूँ कि तुम अव्वल नंबर ले आओ, फ़र्स्ट आ जाओ तो मैं तुम्हें ये भेंट दूँगी। आप सोचिए, पढ़ने लिखने में व्यक्ति आगे जाकर मान सम्मान पाता है, समाज में अस्तित्व पाता है, धन अर्जन होता है, घर बार बांधता है, उसके भी, उसके संबंध में ये बैट और बॉल कहाँ से आया? पर बच्चा इतना उसका मानस मानसिक स्तर इतना वर्धन हुआ नहीं कि वो समझ पाए कि वास्तविक अभ्यास हम क्यों करते हैं, वास्तविक हम पढ़ाई लिखाई क्यों करते हैं। तो उसको छोटी छोटी भेंट देनी पड़ती है कि तुम अच्छा थोड़ी बॉल से खेलना, तुम बैट के साथ खेलना, पढ़ाई नहीं करोगे तो तुम्हें देखो तुम्हें मैं दंड दूँगी, या तुम पढ़ाई करोगे तुम अव्वल लाओगे तो देखो अव्वल लाएगी या लाएँगे या बच्चा बच्ची जो भी हो <laughs> तो तुम्हें मैं ये भेंट दूँगी। तो अभी भेंट का इसलिए माँ ऐसे एक लोभ रखती है ताकि बच्चा पढ़े। उसी प्रकार प्रारंभिक दशा में, प्राथमिक दशा में हमें ये बोलना पड़ता है कि नाम करने से देखो तुम सुखी हो जाओगे, नाम करने से देखो तुम्हें गोलोक मिल सकता है, नाम करने से देखो तुम्हारे भौतिक इच्छाओं की पूर्ति होगी, नाम करने से देखो तुम मुक्त हो जाओगे, नाम करने से देखो तुम्हारे जन्म मृत्यु जरा व्याधि के चक्कर, पुनर्जन्म के चक्कर, पुनर्गर्म प्रवेश चक्कर, ये भस्म हो जाएगा, ये भंजित हो जाएगा, कट जाएगा। या नाम करने से अंतःकरण का शुद्धिकरण होगा, नाम करने से सब सद्गुणों से तुम संपन्न रहोगे। और ये सब अलग-अलग बात है प्रारंभिक दशा में। पर बढ़ बढ़कर बढ़ बढ़कर बात यह है कि नाम क्यों उच्चारण करें, क्योंकि प्रभु प्रभु को बहुत आनंद आता है।
भक्त का जब स्तर बढ़ने लगता है तो भक्त ये सोचता है कि क्यों प्रभु से मैं मांगू? प्रभु का नाम लेकर मैं भीख मांगकर अपने इस जगत के सुख का क्यों मैं वर्धन करूँ? जो कर्म अनुसार, पूर्व जन्म अनुसार, कुसंस्कार, सुसंस्कार अनुसार सुख दुख मेरे जीवन में निर्माता, विधाता ने जो लिखा है, वो आने दो। पर मैं नाम इसलिए जपूं ताकि मेरे कृष्ण बलराम सुखी रहे। जब मैं कृष्ण, हरे कृष्ण हरे कृष्ण कृष्ण कृष्ण, हरे हरे कहूँ तो कृष्ण को पुकार रहा हूँ या पुकार रही हूँ। हरे राम हरे राम राम राम, हरे हरे तो मेरे बलराम को मैं पुकार रहा हूँ या पुकार रही हूँ। और कृष्ण बलराम को पुकारने से उनको अच्छा लगता है कि कोई बैठे उनको प्रेम से पुकारे। कोई बोले, बच्चे भी आप देखेंगे, माँ जब उनके नाम लेती है, छोटे बच्चे होते हैं आप you know उनका फिर घर का नाम आप चिंटू बना देते हैं, फिर वो चिंटू का आप कुछ और बोलते हैं तो बच्चों को बुला बुला कर चिंटू ऐसे प्रेम से बोलते तो छोटे छोटे बच्चे भी मन मन मुस्कुराते हैं। क्यों? क्योंकि ये स्वाभाविक है कि कोई हमारा नाम पुकारे तो हमें अच्छा लगता है। ये कहाँ से आता है? उद्गम स्थान, इसका स्रोत कहाँ है? प्रभु से। प्रभु को अच्छा लगता है कि कोई बैठकर उनके पास उनके नाम का उच्चारण करे। तो प्रभु को आनंद देने के लिए, प्रभु के संतोष के लिए मैं प्रभु का नाम उच्चारण करूँ, बस उनसे कुछ ना मांगो। तो प्रारंभिक दशा में हम बोलते हैं कि गोलोक जाना है, ये मुक्त, मुक्ति चाहिए एक्सेट्रा इत्यादि। पर जब हम प्रभु से प्रेम करने लगते हैं, स्नेह भाव होने लगता है तो प्रभु से नहीं मांगना है, प्रभु को ही मांगना है। प्रभु मांगे, बोले कि तुम्हें क्या चाहिए, क्यों नाम पुकार रहे हैं? प्रभु आपसे कुछ नहीं चाहिए, मैं आपको बांधना चाहता हूँ मेरे हृदय में, आप मुझे अपने से दूर ना रखें। तो ऊँचे स्तर और नीचे के स्तर में सोच विचार में थोड़ा मतभेद ऐसे दिख सकता है, पर है नहीं, कोई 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 अंतर नहीं। तो प्रारंभिक दशा में बच्चे को टॉफी देते हैं, बोलते हैं कि पढ़ाई करो। आगे जाकर वही बच्चा पीएचडी करता है, माँ बोलती है अरे बस करो, अब जॉब करो और शादी कर लो। बच्चा बोलता है नहीं मुझे रिसर्च करना है, मुझे पीएचडी करना है। अब रुचि हो गई है, देखो आगे जाकर इतनी रुचि हो गई, उसको कह देना कि बंद करो पढ़ाई, फिर भी चार चार घंटे एक्स्ट्रा लगा है, लैब में बैठा है, प्रोफेसर बन गया है, रिसर्चर बन गया है, क्यों रुचि लग गई? और प्रारंभिक दशा में रुचि नहीं थी, इसलिए उसको लोभ देना पड़ता है कैंडी का, टॉफी का और भेंट का। तो आ, अभी हमारी दशा नहीं है, इसलिए बोलना पड़ता है कि नाम जपने पर हमें ये सब पदार्थ मिलेंगे, जो मिलेगा अवश्य, ये कोई असत्य बात नहीं है। पर जैसे जैसे नाम रटेंगे तो इतना भाव आता है, प्रभु वैसे भी मुझे दे रहे हैं, मैं अन्न का भीख मांगे बिना प्रभु मुझे चार रोटी एक्स्ट्रा दे रहे हैं, घर की भीख मांगने बिना प्रभु मुझे घर में रखे हैं, रास्ते पे नहीं रखे। तो वो प्रभु से क्यों मैं मांगू? वो प्रभु जानते हैं मेरे लिए अच्छा क्या है, बुरा क्या है। प्रभु केवल आपको संतुष्टि देना, आपको संतोष प्रदान करना, आपको आनंदित रखना, बस यही मेरा कर्तव्य है प्रभु, इसलिए मैं नाम जप रहा हूँ। ये पहला प्रश्न। अब दूसरा प्रश्न आपने पूछा था कि क्या था मैया, पुनः देखिए मैं अब कह रहा था मैं भूल जाता हूँ, क्या था आपका दूसरा प्रश्न?
हाँ। हरे कृष्णा प्रभु जी, मैं यस प्रभु, यस माता जी।
हरे
हाँ।
हाँ जी प्रभु जी, मेरा दूसरा प्रश्न ये था कि जब हम मतलब आपने बोला कि हर टाइम हमारी जीवा से हरे कृष्णा निकलते रहना चाहिए, हमारे मन में नाम नाम निकलना चाहिए, बल्कि आपने भी बताया कि हमें कभी किसी को जबरदस्ती सुनना पड़ता है तो हम अपनी आंखों से ही राम राम या कृष्ण कृष्ण बनाएं, मतलब हमारे अंदर जो भाव है चित्त में हमेशा कृष्ण और राम रहने चाहिए।
हम्म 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 हम्म।
तो, अ, वो भाव कैसा होना चाहिए? क्योंकि कई बार मेरे साथ क्या होता है कि मेरी चैंटिंग जब अच्छे से नहीं होती है या मुझे सेटिस्फेक्शन नहीं लगती है तो मेरा पूरा दिन मुझे ऐसा लगता है मैंने अच्छे से नहीं किया और अभी भी मैं समय नहीं निकाल पा रही, भगवान का नाम नहीं ले पा रही अच्छे से, मेरी, मेरा इंटरेस्ट नहीं बन रहा, मेरी रुचि नहीं बन रही और मैं अपने आप को कोसती रहती हूँ दिन भर और मुझे पता है कि मैं नहीं कर पा रही हूँ।
हमारा हमारा बात यह है, हमारी हमारी बात यह स्पष्ट है कि हम हमारे बारे में, अपने बारे में इतना चिंतन ना करें कि प्रभु की विस्मृति हो जाए।
तो उसमें।
हम अच्छे हैं, सब कुछ मुझमें अच्छा है, या हम बहुत बुरे हैं, मुझमें कुछ भी अच्छा नहीं, ये दोनों मिथ्या अहंकार का प्रतीक है। जब हम ये सोचते हैं कि मुझमें कुछ भी अच्छा नहीं है इसलिए मुझे सतत प्रभु का स्मरण करना चाहिए, हाँ ये दैन्य भाव है। परंतु जब को हम अपने आप को इतना गाली देते हैं, बस ये है ये है, और प्रभु की विस्मृति हो गई, 90% हम अपने बारे में विचार करते हैं कि मैं अधम हूँ, पापी हूँ, और 10% प्रभु का विचार करते हैं, ये मिथ्या अहंकार है, ये तमस का गुण है। और जब 5% हम सोच रहे हैं मैं इतना पापी हूँ इसीलिए मुझे आगे के जो नब्बे परसेंट हो, जो भी हो, प्रभु का स्मरण करना, ये दैन्य भाव है। तो ये याद रखना है कि हाँ, हमसे बात नहीं बनेगी पर प्रभु से बन जाएगी, इसलिए हमारे बारे में कम सोचे और प्रभु के बारे में अधिक सोचे। प्रश्न क्या है या ये समस्या क्या है? हमारा पतित परिस्थिति, और समस्या का निवारण क्या है, ये सॉल्यूशन, समाधान क्या है? प्रभु का स्मरण, प्रभु का नाम उच्चारण, प्रभु का श्रवण कीर्तन। तो बस अधिक समय हम सॉल्यूशन में समय दें, ना कि प्रॉब्लम सोचने में। प्रॉब्लम समझकर पांच सेकंड में बच्चा जब परीक्षा लेता लिखता है तो पांच सेकंड दस सेकंड में प्रश्न पढ़कर फिर बीस मिनट वो उत्तर देता है, है ना? ना कि ऐसा नहीं कि बीस मिनट वो प्रश्न पढ़े और पांच सेकंड में उत्तर दे, तो ये ठीक नहीं, फिर फेल हो जाएगा। तो प्रश्न तो ऐसा ही होना चाहिए कि हमारे बारे में सोचें, पर जैसे हम कभी प्रहार करते हैं तो खींचते हैं पीछे, और खींचते हैं ताकि आगे जाए, बाण आगे जाए। ऐसा नहीं कि बाण को पीछे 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 खींचे पीछे पीछे खींचे और आगे ना छोड़े। तो अपने बारे में इतना सोचे, इतना सोचे, इतना सोचे, इतना सोचे कि प्रभु का स्मरण ना हो। बस थोड़ा सोचे कि हाँ मैं पतित हूं इसलिए छोड़ दे, अब फिर प्रभु का स्मरण। तो वहां ध्यान होना चाहिए।
और अब संकर्षण संकर्षण क्या था? संकर्षण प्रिय प्रभु, करेक्ट? संकर्षण प्रिय प्रभु से मेरी ये विनती है कि ये आखिरी प्रश्न हो जाए, क्योंकि मैंने प्रसाद नहीं लिया है तो अंदर
Yes Prabhu ji. I am sorry sorry Prabhu ji.
हम हृदय की भूख की बात कर रहे थे, पर बद्ध अवस्था में पेट की भूख भी बहुत प्रज्वलित है। तो भक्तों से यही विनती है कि ये आखिरी प्रश्न ले, इसके बाद मैं थोड़ा प्रसाद ग्रहण करना चाहता हूँ।
हाँ हरे कृष्णा प्रभु जी। तो ये जो प्रश्न है सुंदर वामन प्रभु हैं प्रभु जी उनके द्वारा।
हरे कृष्णा प्रभु जी, आपके चरणों में कोटि कोटि आनंद दंडवत प्रणाम। तो प्रभु जी आपके गुणगान में तो पूरी रात निकल सकती है, बट जस्ट that I would, आप आपको भूख भी लगी है तो जल्दी से अपने प्रश्न की तरफ आऊंगा, पर उसके पहले ये बोलना चाहूंगा कि आपके लेक्चर्स सुनते सुनते नोट्स बनाते बनाते मेरे दो डायरीज भर चुकी है ऑलरेडी और तीसरी शुरू हो चुकी है। तो आप इसी तरह प्लीज कृष्ण कथा करते रहिए ताकि हम जैसे पतित जीवों को बहुत कुछ सीखने मिले। तो मुझे छोटा सा क्वेश्चन ये है प्रभु जी कि जैसे आपने समझाया ऑफकोर्स कि सतत निरंतर कीर्तन करते रहना चाहिए हमें, एंड जब भी सुबह शाम उठते बैठते शौच में ड्राइविंग करते वक्त वगैरह, तो ये वही चीज प्रभु जी हम बहुत बार जब लोगों से बात करते बताते हैं जप करना चाहिए, माला करनी चाहिए, तब बहुत भक्त ऐसा बताते हैं कि हाँ तो हम करते तो हैं, खाना बनाते वक्त, ड्राइव करते वक्त, सब माला में ही क्यों जरूरी करें, पूरा दिन हम तो नाम लेते रहते हैं भगवान का, उसमें ऐसा जरूरी थोड़ी है कि कुछ जप की तरह ही करना चाहिए या जप माला में ही करना चाहिए। आप इस तरह हमको बांधिए मत, हम तो हमेशा चौबीस घंटे नाम लेते रहते हैं। तो इस पे प्लीज मुझे कुछ टिप्पणी करें ताकि आगे जाके किसी को जवाब देने में आसानी हो। प्रभु जी।
जो व्यक्ति कहता है 24 घंटे मैं नाम जप कर रहा हूं, ये बात सत्य है कि वो व्यक्ति झूठ बोल रहा है। <laughs> क्योंकि जो व्यक्ति 24 घंटे नाम लेता है, इतना दैन्य भाव भर जाता है, व्यक्ति सोचता है कि नहीं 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 नहीं, छूट गया, नाम छूट गया, नाम छूट गया। देखिए, एक बार मैंने अपने गुरु महाराज को ये प्रश्न पूछा, बहुत सुंदर उत्तर दिया महाराज जी ने। श्रील गुरु महाराज को मैंने प्रश्न पूछा, आप कोई भी संत को देखिए, कोई भी संत, हमारे कृष्णदास कविराज गोस्वामी देख लीजिए चैतन्य चरितामृत में, या अन्य संत आप उत्तर भारत में भी देखें तो कई संत हैं जिन्होंने अपने गीत में, अपने पद में, अपने टिप्पणी में, अपने टीकाओं में, अपने शास्त्रों में लिखा है कि मेरे से अधम कोई है नहीं, मो सम कौन कुटिल कल कामी, मेरे सम कौन है खल, कौन है कामी, कौन है कुटिल। मैंने महाराज जी से पूछा, कृष्णदास कविराज गोस्वामी कहते हैं कि जे मोर नाम सुने तार पुण्य क्षय, जो मेरे नाम सुनते हैं उनका पुण्य क्षय हो जाता है, जो नाम बोलते हैं वो नरक चले जाते हैं। मैं जगाई मदाई से भी अधिक गिरा हुआ पापी अधम पतित व्यक्ति हूं। तो मैंने गुरु महाराज से पूछा, नाम तो उनका है कृष्णदास कविराज गोस्वामी, बोलते हैं जो मेरा नाम लेता है वो नरक जाता है। तो शास्त्र कहता है जो कृष्ण का नाम लेता है वो तर जाता है। ये कहते हैं जो कृष्णदास कविराज गोस्वामी नाम लेते हैं वो नीचे हो जाते हैं, अधोगति होती है। तो ये या शास्त्र झूठ बोलता है जो कृष्ण नाम लेते हैं वो उनकी उन्नति होती है, या शास्त्र झूठ बोल रहा है या कृष्णदास कविराज गोस्वामी झूठ बोल रहे हैं। दोनों सत्य बोल नहीं सकते क्योंकि विपरीत बात हो रही है। क्योंकि शास्त्र कहता है कृष्ण नाम उच्चारण से उन्नति होती है और कविराज गोस्वामी कहते हैं कृष्णदास है मेरा नाम, नाम लेने से आप अधोगति होती है, अवनति होती है। तो मैंने कहा महाराज जी कैसे इसका समन्वय कैसे किया जाए? तो महाराज जी ने बहुत सुंदर उत्तर दिया। महाराज जी कहते हैं हमारा दृष्टिकोण और आचार्यों का दृष्टिकोण, उनका स्तर और हमारा स्तर बहुत फर्क है। हम 24 घंटे में एक घंटे प्रभु का नाम लेते हैं तो सोचते हैं वाह मैं तो उत्तम हो गया, देखो कहता इतना सीनियर हो गया मैं, अब मेरा तो नाम ऊपर है, तो ये तो कुछ भी नहीं करते, 10 मिनट में उठ रहे हैं, मैं तो एक एक घंटे दो दो घंटे नाम जपता हूँ। ये हमारा स्तर हुआ। एक दो घंटे नाम जप लिए तो बोले तो वो ठीक है, बहुत महान, कली काल में दो घंटे जपना भी बहुत बड़ी बात है। और महाराज जी कहे ये संत 24 घंटे नाम जपते उसमें एक सेकंड कभी बस विस्मृति हो गई, अपने आप को मारते हैं, देखो कैसा बाबा जी बन गया मैं, कैसे आचार्य स्वरूप में बैठा हूँ। यहाँ जो सब बैठे हैं तीन तीन लाख नाम जपते हैं और चौबीसों घंटे में चौबीसों घंटे प्रभु का स्मरण हो रहा है, रो रहे हैं, रेंग रहे हैं और प्रभु आकर इनकी कृपा, इन पर कृपा कर रहे हैं, और मैं उनके समाज में बैठकर दो दो तीन तीन सेकंड विस्मृति हो गई, मुझसे पतित कोई नहीं। तो ये महाराज जी का उत्तर था कि दृष्टिकोण और स्तर में फर्क है। जो एक दो घंटे नाम जपता है बोलता है कि कनिष्ठ होकर बोलता है मैं उत्तम हूं, और जो सतत स्मरण करता है वो अपने आप को कनिष्ठ मानता है। तो यदि कोई कहता है कि चौबीसों घंटे मैं प्रभु का स्मरण कर रहा हूं, आपनारो भजनेर कथा न कहो जथा तथा। नरोत्तम दास ठाकुर कहते हैं अपने भजन का ढिंडोरा यहां वहां मत पीटो। <laughs> तो जो व्यक्ति अधिक नाम जपता है और सतत प्रभु का स्मरण करता है वो यहाँ वहां बाहर सबके सामने कहता नहीं कि मैं इतना भजन करता। वास्तविक भजनानंदी हमेशा कहता है कि भजन नहीं हो रहा, मुझसे नहीं होता। वृंदावन में हमारे हमारी निम्बार्क संप्रदाय के एक बहुत प्रसिद्ध साधु हैं, आप विश्वास नहीं करेंगे वो क्या करते हैं, शाम, शाम के एक आठ बजे, सात आठ बजे वो गिरिराज परिक्रमा प्रारंभ करते हैं शाम के, और सतत तीन गिरिराज परिक्रमा एक के बाद एक के बाद एक लगाते हैं। चार घंटे में एक गिरिराज की परिक्रमा होती है उनकी, वो बारह घंटे परिक्रमा लगाते हैं, शाम के छह सात बजे से लेकर सुबह के सात बजे तक, और आकर फिर सो जाते हैं। सात बजे सोए हैं, आठ नौ दस बजे तक लोग आते हैं, गाली देते हैं, कैसा बाबा जी है, देखो नौ बज गए, वो अभी तक सोया है ये व्यक्ति। तभी जाकर बोलते नहीं कि मैंने बारह घंटे में गिरिराज लगाया हूं, चुप रहते हैं, बोलते हैं हाँ देखो कुछ नहीं हो रहा मुझसे, भजन नहीं हो रहा, आप कृपा करो, आप मुझे और डांटो। लोग आकर बोलते हैं देखो बाबा जी बना है, ये ऐसे आलसी व्यक्ति है, सोने के लिए बाबा जी बना है, सोने के लिए आचार्य बना है।
और फिर आठ नौ बजे उठते हैं, फिर लोग गाली वाली देते हैं, बोले कैसे बाबा जी उठो, स्नान करो, जाके स्नान करते हैं, कोई आदर सम्मान नहीं करता। फिर कई सालों बाद ये पता चला, अरे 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 ये बाबा तो देखो इनके पीछे पीछे चलो तो तीन तीन गिरिराज लगाए हैं, बीस साल से लगाए, किसी को पता नहीं। तीन परिक्रमा गिरिराज की प्रत्येक रात, और ये तीन बीस साल से लगा रहे हैं, किसी को पता नहीं। फिर जब वो फिर हाहाकार मच गया, देखो ये इतने रसिक साधु हैं और सबसे गाली खा रहे हैं, चुप बैठे हैं। ये है स्तर, बहुत ऊँचा पद है। भक्त बनना ये कोई कायर का काम नहीं है, ये शूरवीर का कार्य है। तो जो 24 घंटे नाम जपते हैं, पहली बात ये कभी नहीं कहते कि वो नाम जपते हैं, नम्र रहते हैं। दूसरी बात, हमें माला की क्या आवश्यकता? वैसे हम हमारे मन के हिसाब से चले तो एक दिन 16 माला करेंगे, दूसरे दिन छब्बीस छब्बीस माला करेंगे, तीसरे दिन दो तीन लाख कर लेंगे, फिर एक हफ्ते अगले एकादशी तक माला उठाने का फिर हम ना, नाम नहीं जपेंगे। ये मन के हिसाब से चला। पर अगर माला में संख्या लगा दे, 16 माला, 20 माला, 25 माला, जो भी क्यों ना हो, तो अब मन लगे तो 25 से अधिक हो जाएगा, और मन ना लगे तो कम से कम 20-25 करना ही है। तो इससे क्या होता है, एक संख्या बनी रहती है, एक निरंतरता बनी रहती है। हमारे मन के अनुसार ऊपर नीचे नहीं करते हम, एक एक दृढ़ता बनी रहती है। भगवान कहते हैं सततम कीर्तयंतो माम यतंतश्च दृढ़ व्रत, दृढ़ व्रत के साथ यत्न प्रयत्नशील रहो। तो बस ये संख्या रखने के लिए, और सभी आचार्यगण ने ये बताई, संख्या पूर्वक नाम गान नति भी कालावसानी कृतौ। षड गोस्वामी पाद तीन चीज संख्या से करते थे। क्या? संख्या पूर्वक नाम, गान और नति भी, अर्थात प्रभु का गान, इतने गीत गाऊँगा रोज, इतने अष्टक गाऊँगा रोज, जैसे प्रभुपाद जी ने नियम बनाया मॉर्निंग इवनिंग प्रोग्राम, ये रोज करना है। दूसरी बात, इतने दंडवत मैं प्रभु के नाम दूँगा, ग्यारह दंडवत, सात दंडवत, अठारह दंड, जो भी हो, संख्या पूर्वक मैं थोड़ा शरीर का भी कसरत हो जाता है और मन मना भव मत भक्तो मध्याजी माम नमस्कुरु भी हो जाता है। ये दो। और तीसरी नाम संख्या में हो, रोज होते रहे, तो कभी मन भी ना लगे फिर भी सोलह माला तो करना ही है। घर में मृत्यु भी क्यों ना हो जाए, हमारे कोई निजी प्रिय जन की भी मृत्यु हो जाए, हम रो रहे हैं, फिर भी माला संख्या तो मन के हिसाब से चले तो हम बोलेंगे अरे अरे आज मृत्यु हो गई और तुम कह रहे प्रभु का नाम ले, उस प्रभु का जिसने इनको मुझसे दूर कर दिया। अब मन के गति से चले तो एक दिन हरि बोल है और दूसरा दिन हॉरिबल है। <laughs> एक दिन H A R I B O L और दूसरा दिन H O R R I B L E, horrible. पर एक एक मध्य स्तर पकड़े। हमारे कृष्णचंद्र भगवान तो अष्टमी तिथि पर जन्म लिए, न अमावस्या न पूर्णिमा, बीच का पथ, बीच से मध्य स्थान से चले, एक संख्या बनाकर चले, ताकि ऊपर नीचे हो तो फिर भी बस एक संख्या बनी रहे। तो ये इसके लिए हम नियम बनाए। माला के और भी कई सारे फायदा हैं, पर समय अनुसार मैं यही।
Hare Krishna Prabhu ji thank you very much और क्षमा चाहते हैं प्रभु जी, आप बहुत मर्सीफुल हैं क्योंकि आपने एट टू टेन थर्टी समय दिया। तो वैष्णव को, वैष्णव इतने दयालु होते हैं कि बिना बोले ही इच्छा पूरी कर देते हैं। पर आपको कष्ट भी हुआ, हम सब भक्तों के कारण आपने प्रसाद नहीं ग्रहण किया है, तो हम क्षमा भी चाहते हैं उसके लिए। तो एक बार सभी डिवोटीज हरे कृष्ण महामंत्र का उच्चारण करेंगे। बहुत सुंदर प्रभु जी ने प्रवचन किया और प्रश्न उत्तर के लिए समय दिया। हरे कृष्णा हरे कृष्णा कृष्णा कृष्णा, हरे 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 राम हरे राम राम राम, हरे
हरे राम हरे राम राम राम।
हरे हरे।
हरे।
जाते जाते मैं ये जाते जाते इस कथा को अल्पविराम देते देते मैं दो ही बात कहूँगा। आप सबसे मैं भीख माँगता हूँ, चरण धर कर मैं भीख माँगता हूँ, कृपया करके आप नाम बढ़ाएँ। इस कथा, इस समय को आप व्यर्थ में ना गवाएँ, आप इसको जीवन में उतारें, अधिक नाम करें, समय बर्बाद ना हो। ऐसे हो सकता है कि कल का सूर्योदय हम देख ना पाए, ऐसे हो सकता है कि ये आखिरी दिन हो इस मानव शरीर में। अंदर से एक आग लग जाए कि रोज नाम, सतत नाम, कितना हो सके उतना नाम करते रहे। उसका ये अर्थ नहीं कि हम बाकी सेवा छोड़ दें, बाकी हमारे कर्तव्य छोड़ दें और एक जगह बैठकर नाम करें। ना, सेवा करते करते नाम उच्चारण जीवा से करते रहे, ये दोनों को साथ में करना है। अर्जुन तो युद्ध लड़ते लड़ते नाम ले रहे थे, तो वैसे ही ये भीख माँगता हूँ मैं, आप कृपया करके इस बात को ले। मेरे, मैं तो नहीं कह रहा हूँ, ये शास्त्र का सार है। महाप्रभु चैतन्य महाप्रभु ने कहा, कीर्तनीय सदा हरि, हाँ, नित्यम भागवत सेवया अनन्याश्चिंतयंतो माम सततम कीर्तयंतो माम। तो इसमें सदा, नित्यम, अनन्य, सततम का अर्थ है निरंतरता। ये पहली बात। और दूसरी बात, आप सबसे भीख माँगता हूँ, आप कृपया करके मेरे लिए प्रार्थना करें। यहाँ बैठकर बड़बड़ करना बहुत आसान है, पर जीवन में उतारना बहुत कठिन। मैं देखता हूँ कि मेरे आचार और मेरे प्रचार में कोई तालमेल ही नहीं है। प्रचार कुछ और बोलता है, आचार कुछ और है, आचरण कुछ और है, विचारधारा कुछ और, आचार कुछ और और प्रचार कुछ और। तो इसमें एक समन्वय हो जाए, एक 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 निष्ठा आ जाए। आप मेरे लिए प्रार्थना करें कि जो उपदेश मैं मुख से बोल रहा हूँ उसको जीवन में उतारने का भी, उतारने की भी कोई योग्यता है, क्षमता है, क्योंकि मैं मैं नहीं कर पा रहा हूँ वो, और वो बहुत दुख है मेरे जीवन में। तो आप मेरे लिए प्रार्थना करें कि हरि कथा और हरि कीर्तन और वैष्णव संघ में सेवा करने का प्रभु मुझे, मुझे अवसर देते रहें। वैष्णव की सेवा करेंगे, उनको संतोष प्रदान हो, वो मन से आशीर्वाद देंगे, प्रार्थना करेंगे, तो कुछ रुचि हो सकती है, कुछ प्रगति हो सकती है। हमारे बल से तो नहीं होगा। तो आप मेरे से छल ना करें, दैन्य भाव का छल करके हम आपके लिए प्रार्थना कैसे करें, ऐसे ना बोले। आप कृपया करके मुझे दास मानकर आप स्वामी होकर कृपा करें, या आप अपने आप को दास मान रहे तो मैं भी दास ही हूँ, हम सहोदर भाई बन गए, आप आदान प्रदान कर रहे हैं। तो कृपया करके अगर आपको कथा आपको लगा कि इसमें आपको कुछ योग्य बात लगी तो आप कृपया करके आप उस, उसी के आदान प्रदान में आप मेरे लिए प्रार्थना करें, प्रभु से भीख मांगकर, जैसे आप अपने बच्चों के लिए प्रार्थना करते हैं वैसे आप इस बच्चे के लिए आप प्रार्थना करें ताकि भक्ति में कुछ रुचि आ सके। जय श्रील प्रभुपाद। हरे कृष्ण।
His grace Amarendra Prabhu ji की, श्रील प्रभुपाद की, निताई गौर प्रेमानंदे हरि हरि बोल।
हरे हरे कृष्ण।
Thank you very much Prabhu ji, thank you. Hare.